Hello everyone, welcome again. आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं November current affairs 2022। Okay, सो जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं ड्यूरिंग नवंबर, उसको आज हम पढ़ेंगे। मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस को हम ट्रिक से रिलेट करके याद करने की कोशिश करेंगे। सो अब स्टार्ट करते हैं फटाफट से। सो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, recently in which state the world largest manuscript library is being built. तो हाल ही में किस राज्य में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि पुस्तकालय बनाया जा रहा है? अब यहाँ पर बात हो रही है सबसे बड़ा पूरे विश्व का पांडुलिपि पुस्तकालय, यानी कि लार्जेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट लाइब्रेरी, ठीक है, कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो ऑप्शन बी गुजरात में। ओके, तो देखिए in Shur Tirth Oriental Vidyapeeth of Shankheshwar in Gujarat. तो किस जगह पे बनाया जा रहा है? तो शुरू तीर्था ओरिएंटल विद्यापीठ ऑफ शंकरेश्वर। ओके, तो देखिए कैसे हम याद रखेंगे। तो देखिए जितनी भी पांडुलिपि वगैरह होती हैं तो उसमें क्या स्टोर किया जाता है? तो हिस्ट्री के इवेंट्स को रखा जाता है, हिस्ट्री के इवेंट्स लिखे होते हैं उसमें, ठीक है। तो हिस्ट्री के जो इवेंट्स होते हैं ना वो कैसे होते हैं? जो गुजर चुके होते हैं। तो गुजर से ही आपको ध्यान रखना है, गुजर गुजरात। ओके, तो क्या हो जाएगा? गुजरात हो जाएगा। सो वर्ल्ड का लार्जेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट लाइब्रेरी जो है कहाँ पे बन रहा है? गुजरात में। तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब बात हो रही है गुजरात की, तो जितने भी रिसेंट गुजरात से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उससे हम देख लेते हैं। ओके, तो देखिए रिसेंटली अभी 36 नेशनल गेम्स हुआ था गुजरात में। वर्ल्ड का फर्स्ट सीएनजी टर्मिनल बनाया गया है गुजरात में। श्रेष्ठा गुजरात का एक प्रोजेक्ट है। Gujarat government withdraw central control bill, तो एक गुजरात का एक कैटल कंट्रोल बिल था, इसको गुजरात ने वापस ले लिया था। हमने प्रीवियस करंट अफेयर में इसको पढ़ा था। पीएम ने इनॉग्रेट किया है iconic Atal bridge in Ahmedabad. Nomination of Garba dance to UNESCO heritage list, state science and terminology minister conference, okay, and 36 national games जो हैं वो गुजरात में हुए थे, अभी हमने इसको पढ़ा था। Okay, and recently national maritime heritage complex भी बिल्ड किया गया है गुजरात में। सिनेमैटिक टूरिज्म जो पॉलिसी है ये भी गुजरात ने शुरू की है। And mission school of excellence ये भी लॉन्च किया गया है पीएम मोदी के द्वारा गुजरात में। ओके, बात हो रही है गुजरात की, तो देखिए गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर एंड गुजरात के चीफ मिनिस्टर भूपेंद्र पटेल हैं। तो अभी रिसेंटली गुजरात में इलेक्शन हुए हैं, तो फिर से भूपेंद्र पटेल को ही बनाने की बात की गई है, कोई चेंजेस नहीं हुआ है, ठीक है। तो गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन? Bhupendra Patel. Okay, next question is who had recently launch the world most powerful rocket. हाल ही में किसने दुनिया का सबसे शक्तिशाली रॉकेट लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर है नासा। ओके, तो देखिए नासा का रॉकेट है जिसका नाम है आर्टेमिस 1, ये वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल रॉकेट बन चुका है। ये किस तरफ लॉन्च किया गया है? तो ये एक मून का मिशन है और मून के साथ एक ओरियन कैप्सूल जा रहा है जो क्या है, एक एयरक्राफ्ट है। ओके, तो ये जो मून है इसका फोटो क्लिक करेगा। ओके, कौन से लॉन्च पैड से इसको लॉन्च किया गया है? तो 39 बी स्पेस लॉन्च सिस्टम। कहाँ से? तो कैनेडी स्पेस सेंटर से। और ये जो रॉकेट है ना, ये भी कहा जा रहा है कि ये टॉलर है स्टैचू ऑफ लिबर्टी से भी, ठीक है। सो वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल रॉकेट कौन सा बन गया है? नासा बन गया है, याद रखना है आपको। ओके, अब देखिए रिसेंटली इसरो एंड नासा का एक ज्वाइंट मिशन है, क्या नाम है जिसका? निसार नाम है। फुल फॉर्म क्या है इसकी? तो NASA ISRO synthetic aperture radar satellite. Okay, aim क्या है इसका? तो at making global measurement of land surface changes using advance radar imaging to be launch in early 2023। तो 2023 में इसको लॉन्च करने की बात की गई है। बात हो रही है नासा की, तो नासा की एडमिनिस्ट्रेशन कौन है, एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? तो बिल नेल्सन है। हेडक्वार्टर कहाँ पे है नासा का? तो वॉशिंगटन डीसी यूनाइटेड स्टेट्स में। नासा कब फाउंड हुआ था? तो 1 अक्टूबर 1958। ओके, सो आजकल बहुत सारे फाउंडेशन डेट पूछ ली जा रही है एग्जाम्स में, तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है, राइट।
अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखिए थर्ड क्वेश्चन है, recently America and which country have organise vigilant storm military exercise. तो हाल ही में अमेरिका और किस देश ने विजिलेंट स्टॉर्म सैन्य अभ्यास का आयोजन किया है? करेक्ट आंसर है साउथ कोरिया। ओके, तो देखिए विजिलेंट स्टॉर्म एक मिलिट्री एक्सरसाइज हुई है between America and South Korea. कैसे याद रखेंगे? देखिए यहाँ पे विजिलेंट लिखा है ना, तो विजिलेंट से क्या रिलेट हो रहा है? तो देखिए विजी यानी कि बिजी। ओके, तो देखिए बिजी ना दो तरीके के लोग बहुत होते हैं। एक तो वो जो बहुत ज़्यादा काम करते हैं अमीर बनने के लिए, है ना, तो अमीर लोग कैसे बनते हैं? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, ज़्यादा काम करते हैं, ठीक है। और दूसरा बिजी वो रहता है ना जो कोई कुछ काम नहीं करता, बिल्कुल काम नहीं करता, जो बिल्कुल कोरा रहता है। तो बस आपको ध्यान रखना है कोरा यानी कि साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया के साथ तो होगा नहीं, ओके। और जो अमीर बनने की जिद में लगा रहता है तो वो भी बिजी रहता है, तो अमीर यानी कि America, right. So America and South Korea के बीच में हुआ है विजिलेंट स्टॉर्म मिलिट्री एक्सरसाइज। तो इस तरीके से रिलेट करके आप इसको भी याद कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए between the US and South Korea कहाँ पे हुआ है? तो एशिया पैसिफिक एरिया में हुआ है। एक फोर डे का ट्रेनिंग एक्सरसाइज है between October thirty first and November four. दो हज़ार सत्रह के बाद ये पहली बार एक परमाणु परीक्षण की तैयारी कर रहे उत्तर कोरिया और अमेरिका का एक मिशन है, ठीक है। तो इस तरीके का मिशन दो हज़ार सत्रह के बाद ये हो रहा है, ठीक है। अब बात हो रही है देखिए यहाँ पे मिलिट्री एक्सरसाइजेस की, तो जो अदर मिलिट्री एक्सरसाइज है इसे हम देख लेते हैं। तो देखिए मालाबार एक्सरसाइज दो हज़ार बाईस ये स्टार्ट हुआ था रिसेंटली जापान एंड इंडिया के बीच में, ओके, कहाँ पे? तो जापान की सी है वहां पे, okay. And seventh edition of India France joint air exercise हुआ है रिसेंटली कहाँ पर? जोधपुर में, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, recently who will host the track Asia cup two thousand twenty two। हाल ही में ट्रैक एशिया कप दो हज़ार बाईस की मेजबानी कौन करेगा? तो कौन करने वाला है? केरला करने वाला है, ओके। तो देखिए one of the biggest cycling event है ये, एंड कहाँ पे ये हुआ है? तो L N C P E outdoor velodrome from twenty fifth November two thousand twenty two to twenty eight November तक इसको किया गया है। अराउंड टू हंड्रेड साइकिलिस्ट जो है वो इसको पार्टिसिपेट किया है इन्होंने, okay. Over twenty five countries in Asia, the event is being conducted outside Delhi for the first time. तो पहली बार ऐसा हुआ है कि दिल्ली के बाहर इसको कराया गया है, कहाँ पे? केरला में, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है कि ट्रैक एशिया कप two thousand twenty two, okay, कहाँ पर हुआ है? केरला में। तो देखिए आजकल बस ऐसे ही नहीं है कि जो फेमस स्पोर्ट्स हैं सिर्फ वहां से ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कई सारे ऐसे स्पोर्ट्स हैं जो नेशनली भी होते रहते हैं, ओके, स्टेट वाइज भी होते रहते हैं, तो वहां से भी क्वेश्चन आजकल बहुत पूछा जा रहा है। तो आपको याद रखना है ट्रैक एशिया कप दो हज़ार बाईस केरला में हुआ है। तो देखिए कैसे याद रखेंगे, यहाँ पे क्या लिखा है, ट्रैक एशिया कप दो हज़ार बाईस लिखा है, और ट्रैक पे क्या चलता है, रेल चलती है, तो रेल केरल, सो केरला हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आपको याद रखना है। अब बात हो रही है यहाँ पर देखिए केरला की, ओके। तो देखिए women friendly tourism project start किया है केरला ने, okay. Public affair index दो हज़ार बाईस में केरला रहा है थर्ड पे। इंडियन नेवी सेलिंग कॉम्पिटिशन भी किसने कराया था होस्ट? तो केरला नहीं कराया था, इसे हमने प्रीवियस करंट अफेयर में पढ़ा था, ओके। HDFC bank ने ओपन किया है एक ब्रांच जिसको सिर्फ वुमेन ऑपरेट कर रही है, कहाँ पे? केरला में। एग एंड मिल्क स्कीम किसकी है? आंगनबाड़ी चिल्ड्रंस के लिए, ओके। और ये अभी एसएससी सीजीएल एग्जाम में भी पूछा गया था। इंडिया का largest floating solar project by Tata Power कहाँ पे लॉन्च किया गया है? केरला में। ओनम दो हज़ार कहाँ का फेस्टिवल है? केरला का। केरला में इसको सेलिब्रेट किया गया है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, recently in which paramilitary force two women officers have been promoted to the rank of IG for the first time. तो हाल ही में किस पैरामिलिट्री फोर्स में दो महिला अधिकारियों को पहली बार आईजी के पद पर पदोन्नत किया है? तो देखिए सीआरपीएफ ने किया है। ओके, तो देखिए सीमा ढूंढिया एंड एनी अब्राहम जो है ये टू वुमेन ऑफिसर्स हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की, have been promoted to the rank of inspector general for the first time after their induction into the force in 1987। तो जब से ये आई है 1987 के बाद से, उसके बाद से पहली बार ऐसा हुआ है कि इनको आईजी की पोस्ट मिली है। तो कौन दो लोग हैं? तो सीमा धून्डिया एंड एनी अब्राहम। तो देखिए कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर बात हो रही है आईजी की। ओके, तो आईजी की पोस्ट के लिए उसको ही अपॉइंट किया जाएगा ना, यानी कि उसको ही प्रमोट किया जाएगा जो कोई भी काम, अगर उसे कोई भी टास्क या कोई भी एनी काम दिया जाए ना, तो जो उसके पावर्स की सीमा है उसमें रह के बढ़िया काम करे। तो एनी यानी कि एनी अब्राहम, तो सीमा यानी कि सीमा ढूंढिया। ओके, तो सीमा ढूंढिया एंड एनी अब्राहम जो है इनको प्रमोट किया गया है आईजी की पोस्ट के लिए फॉर द फर्स्ट टाइम। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। बात हो रही है यहाँ पे सीआरपीएफ की, तो देखिए सुजॉय लाल थाउसेन जो है ये प्रेजेंट में डीजी है किसके? सीआरपीएफ के। ओके, और कौन से ये स्टेट को बिलोंग करते हैं? तो आसाम को बिलोंग करते हैं, थर्टी सेवेंथ नंबर के हैं, राइट। अब देखिए बात हो रही है यहाँ पर सीआरपीएफ की, तो सीआरपीएफ जो है एग्जिस्टेंस में आया था as crown representative police on twenty seventh July 1939, okay, and become the central reserve police force of CRPF act on twenty eighth December 1949। तो देखिए सीआरपीएफ एक्ट के थ्रू ये सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स बना ट्वेंटी एट दिसंबर 1949 को। ओके, एंड ट्वेंटी सेवन्थ जुलाई 1939 में इसको बनाया गया था as a crown representative police. Okay, तो इस तरीके से आपको ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ना बहुत अच्छे से याद रखना है। सिक्स क्वेश्चन देखिए, which state chief minister has recently launch the citizen engagement and communication programme. हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया है? तो देखिए चीफ मिनिस्टर जो है कॉनराड के संगमा मेघालय के, उन्होंने इसको लॉन्च किया है at Tura West Garo Hills district in Meghalaya. Aim क्या है इसका? तो at grass root penetration of all scheme so that governance is improved in all aspect. तो देखिए जितनी भी मेघालय गवर्नमेंट की स्कीम है, ओके, तो उन सारे स्कीम जो हैं वो सही से वर्क कर पाए, ओके, और लोगों तक पहुंच पाए। तो इसी चीज़ में सुधार करने के लिए citizen engagement and communication programme को लॉन्च किया है किसने? चीफ मिनिस्टर ऑफ मेघालय। कौन है? चीफ मिनिस्टर कॉनराड संगमा। ठीक है, तो देखिए सिटीजन्स को अगर एंगेज करना है और उनके साथ अगर कम्युनिकेट करना है ना, तो किसी ना किसी जगह पे ही करना पड़ेगा। तो देखिए जब कोई जगह होती है ना तो उसको क्या बोला जाता है? आले बोला जाता है। जैसे कि पाठशाला है ना, विद्यालय, तो विद्यालय में क्या है, बच्चे वहाँ पे रह के पढ़ाई करते हैं। ओके, तो कोई भी जगह जहाँ पे लोग रहते हैं उसको एक साथ ना आले जोड़ दिया जाता है। तो बस आपको ऐसे ही याद रखना है कि सिटीजन्स का एंगेजमेंट और उनके साथ अगर कम्युनिकेट करना है सीएम को, ओके, तो क्या करना पड़ेगा, उन सारे जो सिटीजन्स हैं उनको एक आले में बुलाना पड़ेगा, एक जगह पे बुलाना पड़ेगा। तो आलय यानी कि मेघालय, ओके, तो मेघालय आलय, ओके, तो रिलेट कर रहे हैं ना, तो मेघालय में यानी कि मेघालय के जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने लॉन्च किया है citizens engagement and communication programme. Okay, तो ये बात आपको याद रखनी है बहुत अच्छे से। ओके, अब देखिए बात हो रही है मेघालय की, तो अदर इंपॉर्टेंट जो Current Affairs है मेघालय का जो हमने प्रीवियस पढ़े थे, तो देखिए मेघालय गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था first ever mental and social care policy को। ओके, ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा जो है has been given the additional charge of governor of Meghalaya. Okay, तो बी डी मिश्रा जो है अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर है, इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है मेघालय के गवर्नर का। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है बहुत अच्छे से, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has recently been appointed as the chief of southern command of Indian army. हाल ही में भारतीय सेना की दक्षिणी कमान के प्रमुख के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? करेक्ट आंसर है अजय सिंह। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो lieutenant general Ajay Kumar Singh assume charge of the Pune headquarter southern command of Indian army. किसको अपॉइंट किया गया है? अजय सिंह को। बात हो रही है यहाँ पर देखिए आर्मी से रिलेटेड, तो देखिए आर्मी चीफ कौन है? जनरल मनोज पांडे है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ कौन है? तो एडमायरल आर हरि कुमार है। एंड एयर चीफ मार्शल कौन है? वी आर चौधरी है। ठीक है, तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है। Okay, and chief of southern command of Indian army किसको अपॉइंट किया गया? अजय सिंह को अपॉइंट किया गया है। Okay, eighth question is which country has received India's first responsible steel certification recently. हाल ही में किस कंपनी को भारत का पहला रिस्पॉन्सिबल स्टील सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है? तो देखिए क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है स्टील की, और सबसे बेस्ट स्टील किसका है? टाटा स्टील का, तो टाटा स्टील हो जाएगा। ओके, तो Tata steel has received responsible steel certification for their of its production facilities in Jamshedpur Jharkhand में। ओके, तो जमशेदपुर झारखंड में जो उनकी प्रोडक्शन फैसिलिटीज हैं उसको अच्छे से काम करने के लिए ये अवार्ड दिया गया है। ओके, बात हो रही है यहाँ पे टाटा स्टील की, तो सीईओ कौन है? तो टीवी नरेंद्रन है। टाटा स्टील का फाउंड हुआ था तो ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त 1907 जमशेदपुर में। Okay, next is who has recently hosted the Civil Air Navigation Services Organisation Asia Pacific Conference. हाल ही में civil air navigation services organisation Asia Pacific conference की मेजबानी किसने की है? करेक्ट आंसर है गोवा। ओके, अब देखिए यहाँ पर बात हो रही है civil air navigation services organisation यानी कि C A N S O. Okay, किसने इसको ऑर्गेनाइज किया है? तो गोवा ने ऑर्गेनाइज किया है। क्या है? एशिया पैसिफिक कॉन्फ्रेंस। ठीक है, तो देखिए एयर नेविगेशन, एयर नेविगेशन की जरूरत कब पड़ेगी आपकी? जब आप कहीं पर जाओगे, कहीं पे गो होगे जाओगे, तो गो यानी कि गो फॉर गोवा हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए सी ए एन एस ओ जो है इसका एम क्या है? To turn the complete air traffic system global council vision of the skies of 2045 into a reality. Okay, तो इन्होंने बोला ना एयर में जो ट्रैफिक हो जाता है, कभी-कभी कुछ प्रॉब्लम आ जाती है। ओके, जब प्लेन वगैरह उड़ते हैं ना तो प्रॉब्लम्स आ जाती है कई बार सिग्नल में, और एरोप्लेन उड़ाने में जो पायलट्स होते हैं उनको बहुत प्रॉब्लम होती है। तो पूरी तरीके से इसको बढ़िया बनाने के लिए 2045 तक इसको रियलिटी कर देना है बिल्कुल, कि एयर में ना आराम से लोग आ जा सके, कोई प्रॉब्लम ना हो। ओके, ड्यूरिंग फ्लाइट वगैरह। ठीक है, तो मेनली इसका यही कंक्लूजन है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, कि इस चीज़ के लिए जो एशिया पैसिफिक कॉन्फ्रेंस हुआ है सिविल एयर नेविगेशन सर्विसेज ने इसको होस्ट किया है, कहाँ पर? गोवा में। ओके, अब देखिए बात हो रही है गोवा की, तो गोवा में थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स होने वाले हैं 2023 अक्टूबर में। ओके, होस्ट किया था गोवा ने ninth world Ayurveda congress and Arogya expo recently, ठीक है। तो देखिए ये जो एशिया पैसिफिक कॉन्फ्रेंस है ना, रिलेटेड है हवाई यात्रा में सुधार करने से, ठीक है। तो इससे आपने बहुत न्यूज़ में पढ़ा होगा कि फ्लाइट में ये प्रॉब्लम हो गई है ना, तो इस तरीके की चीज़ों को कम करने के लिए ये टारगेट रखा गया है, इसी का कॉन्फ्रेंस हुआ है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been elected as the new president of FICCI recently? हाल ही में FICCI के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है शुभ्रकांत पांडा, ठीक है। अब यहाँ पर कभी-कभी FICCI को फीकी भी बोला जाता है। ओके, तो देखिए फीकी तो कोई चीज़ फीकी है, आपने कोई चीज़ मीठी बनवाई और वो फीकी निकल गई, तो बस फीका कब हो जाता है? जब कोई चीज़ सही से नहीं बनी हो, कोई मीठा सही से नहीं बना हो, है ना। तो शुभ काम के लिए आपने फीका बनवाया तो आप क्या बोल रहे हो, लो यार शुभ काम में ना कांटा लग गया। तो शुभ काम में कांटा यानी कि शुभ्रकांत, शुभ काम में कांटा शुभ्रकांत, क्यों? क्योंकि जो चीज़ चढ़ानी थी मीठी वो फीकी बन गई। तो शुभ्रकांत पांडा जो है इनको FICCI का न्यू प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। बात हो रही है यहाँ पर FICCI की। ओके, तो देखिए FICCI फाउंड हुआ था 1927 में, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। अदर Appointments देखिए जो नवंबर में हुई है बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए new MD and chairman of BPCL किसको अपॉइंट किया गया है? वी आर कृष्ण गुप्ता को। New CEO of EESL Vishal Kumar, independent director of RIL for 5 years KV Kamath, the president of Sri Lanka India society of the year 2022-23 Kishore Reddy, chairman of the National Monument Authority Kishore Kumar Vasa, CEO of company of Adidas Bjorn Gulden, CEO of Prasar Bharati recently Gaurav Dwivedi, Meta company appointed as the country head in India Sandhya Devanathan, next chief of ONGC recently Arun Kumar Singh, okay, and president of All India Rubber Industry Association is Ramesh Kejriwal, okay. तो ये सारे Appointments हम अदर अलग से भी पढ़ेंगे, ओके, ट्रिक से जब हम नवंबर के सारे Appointments पढ़ने वाले हैं। तो अभी आप ये याद रखिए कि ये सारे Appointments हुई हैं नवंबर में। Okay, eleventh question is where has the Baji Rout national football tournament been inaugurated recently? हाल ही में बाजी राउत अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है? ओके, नेशनल फुटबॉल टूर्नामेंट है। ओके, तो ये किया गया है उड़ीसा में। तो देखिए बाजी राउत नेशनल फुटबॉल की बात हो रही है, ठीक है। तो देखिए फुटबॉल में बाजी कौन मार पाएगा? जो फुटबॉल को उड़ा उड़ा के मारेगा, तो उड़ा यानी कि उड़ीसा, तो उड़ीसा ने इसको होस्ट किया है। ओके, तो देखिए then कनाल इन उड़ीसा में इसको होस्ट किया गया है, इनॉग्रेट किया है यूनियन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने। Under this the government of India in association with the FIFA and All India Football Federation has started the football for school initiative. Okay, तो FIFA and All India Football Federation ने मिलके फुटबॉल फॉर सोशल इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। अब देखिए इस टाइम बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं ना, तो उनको प्रमोट किया जा रहा है, स्पोर्ट्स को प्रमोट किया जा रहा है कंट्री में, ठीक है। तो फुटबॉल फॉर स्कूल इनिशिएटिव भी निकल के आया है, किसके through? Baji Raut national football tournament के थ्रू, जो कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया? उड़ीसा में, ठीक है। विनर कौन रहा? तो देखिए राजस्थान यूनाइटेड इस फुटबॉल टूर्नामेंट में विनर रही है, ठीक है। देखिए बात हो रही है यहाँ पर किसकी? फुटबॉल टूर्नामेंट्स की, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट स्पोर्ट्स की। ओके, तो देखिए अपकमिंग स्पोर्ट्स इवेंट्स जो है इसको हम देख लेते हैं। तो 2023 का FIBA men's basketball world cup होने वाला है इंडोनेशिया, जापान एंड फिलीपींस में। ओके, 2022 का FIBA women's basketball world cup हुआ है सिडनी ऑस्ट्रेलिया में। ओके, 2023 का BWF world badminton championship Copenhagen Denmark में होगा। ओके, एंड नेक्स्ट है which country will host the ICC men's cricket world cup 2023? तो कौन होस्ट करने वाला है? इंडिया होस्ट करने वाला है। ओके, सो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हैं आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, राइट। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखिए, who has become the new prime minister of Israel recently? तो हाल ही में इसराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो देखिए नए प्रधानमंत्री बने हैं बेंजामिन नेतन्याहू। ओके, तो देखिए यहाँ पे क्योंकि बात हो रही है इसराइल की, तो इसराइल यानी कि रेल, और रेल किस पे चलती है? तो भाई रेल इजी वे में किस पे चलेगी? जमीन पे ही चलेगी, हवा में तो चलती नहीं है। तो बेंजामिन जमीन, तो बेंजामिन नेतन्याहू जो है ये फिर से अपॉइंट हो गए हैं इसराइल के प्राइम मिनिस्टर। ओके, अब बात हो रही है देखिए यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर एंड प्रेसिडेंट्स की, तो रिसेंटली जो November में अपॉइंट किए गए हैं इसे हम पढ़ लेते हैं। तो देखिए फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट अपॉइंट हुई है स्लोवेनिया की नताशा पर्क मोसर। ओके, कैसे याद रखेंगे? देखिए स्लोवेनिया की बात हो रही है तो स्लोवेनिया यानी कि स्लो। ओके, और जो भी इंसान ना बहुत ज़्यादा नशा करता है तो उसका माइंड पूरा हो जाता है स्लो। ओके, तो स्लो हो जाता है नशा करने वाले लोगों का, तो नशा यानी कि नताशा पर्क मोसर। ओके, तो इस तरीके से आपको ये याद रखना है। नेक्स्ट है कसीम जोमार्ट टोकेयेव प्रेसिडेंट, और इसको अपॉइंट किया गया है कजाकिस्तान का प्रेसिडेंट। ठीक है, क्या नाम है? कजाकिस्तान। तो देखिए कजाकिस्तान, तो कजा यानी कि काजी है ना, तो काजी और देखिए कासिम एक जैसा लग रहा है, काजी कासिम। ठीक है, तो कासिम जोमरात टोकियेव जो है इनको अपॉइंट किया गया है प्रेसिडेंट ऑफ कजाकिस्तान। नेक्स्ट है new prime minister of Nepal, तो शेर बहादुर ड्यूबा। तो देखिए नेपाल से आपको ऐसे याद रखना है, अगर कोई भी आपको एनिमल पालना है ना, अगर वो भी शेर पालना चाहते हो तो बहुत ज़्यादा आपको खुद बहादुर होना पड़ेगा शेर की जगह, है ना। तो कोई भी चीज़ पाल रहे हो एनिमल वगैरह तो शेर की तरह बहादुर होना जरूरी है। तो शेर बहादुर ड्यूबा, ओके, नेपाल के न्यू प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट है tenth prime minister of Malaysia, okay, किसको अपॉइंट किया गया है? तो अनवर इब्राहिम को। तो मलेशिया लिखा ना, तो देखिए कभी कभी मलेशिया माल एशिया का, तो कोई माल आ रहा है एशिया से, है ना, तो कभी कभी क्या होता है ना कि माल की वजह से अनबन हो जाती है, कुछ गड़बड़ निकल जाता है, तो, तो अनवर अनवर, ओके, तो अनबन अनवर, तो अनवर इब्राहिम जो है इनको अपॉइंट किया गया है टेंथ प्राइम मिनिस्टर मलेशिया का। Okay, prime minister of Peru appoint किया गया है। देखिए बैटसी चावेस, कैसे याद रखना है? पेरू यानी कि पेरू, तो पैर जो है ना आपका दर्द हो रहा है तो आप ना चैन से फिर बैठ नहीं पा रहे हो, तो चैन से बैठ नहीं तो बैठ बैठ ऐसी, ओके, सो बैटसी चावेस जो है इनको अपॉइंट किया गया है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पेरू, याद रखना है आपको। ओके, थर्टीन क्वेश्चन देखिए, who has chair the first national mission on natural agriculture meeting recently? हाल ही में प्राकृतिक कृषि पर राष्ट्रीय मिशन की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की है? करेक्ट आंसर है नरेंद्र सिंह तोमर। ठीक है, यहाँ पर किसकी बात हो रही है? National mission on agriculture. Okay, तो देखिए एग्रीकल्चर की बात हो रही है तो ऑब्वियसली कौन करेगा? जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है, तो कौन? Narendra Singh Tomar. Okay, so Shri Narendra Singh Tomar agriculture minister launch the NMNF portal. तो इन्होंने ना एक एनएमएनएफ पोर्टल जो है इसको लॉन्च किया है। ओके, इनेबल जो करेगा market linkage so that farmers can easily sell their products, coordinate with state government and central departments. तो देखिए ये जो पोर्टल है ना, तो ये हेल्प करेगा फार्मर्स को ताकि वो अपना मार्केट लिंकेज को बढ़ा सके। ओके, और इसकी मदद से ना ये एक तरीके का कोऑर्डिनेशन है with state government and central department के साथ, ठीक है। तो याद रखना है आपको ये पॉइंट, राइट। बात हो रही है देखिए यहाँ पर क्योंकि मीटिंग वगैरह की, कॉन्फ्रेंस वगैरह की, तो देखिए अदर इनिशिएटिव या जो अदर कॉन्फ्रेंस वगैरह है इसे हम देख लेते हैं। तो वंदे मातरम इनिशिएटिव जो है कहाँ का है? महाराष्ट्र का। ओके, इसने इसको शुरू किया है। Anti dust campaign to control air pollution किसने स्टार्ट किया था? दिल्ली ने। State government has recently launched a new scheme called Himcat. तो हिमकैट किसकी scheme है? हिमाचल प्रदेश की, ठीक है। तो हिमकैट से समझ में आ रहा है किसका है? हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, recently Adani new industry has install India का largest wind turbine in which state. हाल ही में अडानी न्यू इंडस्ट्रीज ने किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया है? तो देखिए पवन टरबाइन की बात हो रही है, ओके, कहाँ पे? गुजरात में स्थापित किया है। तो देखिए लार्जेस्ट विंड टरबाइन है, तो ऑब्वियसली जो विंड है ना, ओके, तो विंड के थ्रू ही टरबाइन चल रही है, तो जो विंड है वो रात भर चलेगी, है ना, तभी तो टरबाइन वर्क करेगा। तो रात गुजरात, क्योंकि ये लार्जेस्ट है तो ऑब्वियसली रात भर विंड चलना पड़ेगा ना, विंड को चलना पड़ेगा, तो रात गुजरात, ठीक है। तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हो। तो देखिए installation of the largest wind turbine generator W T G कहाँ पर? तो मुंद्रा गुजरात में। एम क्या है इसका? तो growth plan for renewable energy. तो रेन्यूएबल एनर्जी का इसमें ग्रोथ प्लान को लेके ये काम हो रहा है। The wind turbine which is 200 metre tall and can power over 4000 household with 5.2 megawatt of electricity. Okay, can generate और renewable energy that is taller than the Statue of Unity. अभी हमने पीछे रॉकेट पढ़ा था और ये क्या है कि ये इतना बड़ा है कि स्टैचू ऑफ यूनिटी से भी ये ज़्यादा बड़ा है। And has blades that are broader than the wing span of jumbo jet. और इसके ब्लेड्स भी ना बिल्कुल जंबो जेट जैसे बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े हैं। तो आप सोचिए कितना ज़्यादा ये बड़ा प्रोजेक्ट है। ओके, बात हो रही है यहाँ पर देखिए गुजरात की, तो गुजरात के सीएम फिर से कौन बन गए? भूपेंद्र पटेल, अभी हमने इनको पढ़ा था। ओके, एम डब्ल्यू एल के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर कौन है? तो मिलिंद कुलकर्णी है, ठीक है। तो ये बातें आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है सारे पॉइंट्स। फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए, who has recently become the first player to take a hattrick in the ICC T twenty world cup history. तो हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के इतिहास में हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो पहले खिलाड़ी बने हैं विराट कोहली, ठीक है। आईसीसी टी ट्वेंटी की बात हो रही है, याद रखना है आपको। तो देखिए Virat Kohli becomes first player to register a hattrick in the history and recently also become the first player to score four thousand run in T twenty. तो ये दोनों ही पॉइंट आपको ध्यान रखना है recently related to Virat Kohli. Okay, कि ये पहले फर्स्ट प्लेयर बन गए हैं to register a hattrick in the history. Okay, and recently also become the first player to score four thousand run in T twenty. Okay, ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है। अब ये देखिए इन्होंने इनका जो विनिंग नॉक था क्या था? तो playing a match winning knock of 82 not out against Pakistan, he amazed and unbeaten 62 against the Netherland. Okay, तो इसके थ्रू इन्होंने ये रिकॉर्ड्स बनाए हैं, याद रखना है आपको। बात हो रही है यहाँ पर देखिए आईसीसी की तरफ से, तो आईसीसी फाउंड हुआ था फिफ्टींथ जून 1909 में। आईसीसी के चेयरमैन कौन है? तो ग्रेग बार्कले है। आईसीसी के सीईओ कौन है? तो जॉब एलार्डिस। एंड आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में, ठीक है। सो ये पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। ओके, Sixteen question is, in which state has the country first voter Shyam Sharan Negi voted recently? हाल ही में देश के पहले मतदाता श्याम शरण नेगी ने किस राज्य में मतदान किया है? तो देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, देखिए कंट्री का फर्स्ट वोटर, तो फर्स्ट वोटर कौन है कंट्री के? श्याम शरण नेगी है, 106 वर्ष के ये हैं। ओके, तो देखिए 106 वर्ष के ये थे, रिसेंटली अभी इनकी डेथ भी हो गई है। ओके, तो यही बने हैं पहले वोटर श्यामा शरण नेगी, जिन्होंने वोट दिया था हिमाचल प्रदेश का जो अभी वोटिंग चल रही थी उसमें। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो जो 34वीं विधानसभा चुनाव चल रहा है इसमें इन्होंने वोट दिया, कहाँ को बिलोंग करते हैं? देखिए हिमाचल प्रदेश के श्याम शरण नेगी। ठीक है, तो देखिए माँ के आंचल में हमेशा इंसान शरण लेना चाहता है ना, तो माँ का आंचल यानी कि हिमाचल, तो आपको याद रखना है कि श्याम शरण नेगी। तो इस तरह से लेट करके ध्यान रखना है कि माँ के आंचल में शरण बढ़िया लगती है ना, तो माँ हमेशा अपने आंचल में शरण देती है अपने बच्चों को। तो श्याम शरण नेगी कहाँ को बिलोंग करते हैं? हिमाचल प्रदेश को। ओके, एंड एक कंट्री के फर्स्ट वोटर भी हैं। ओके, ध्यान रखना है आपको। ओके, अब देखिए बात हो रही है हिमाचल प्रदेश की, तो Himcat to provide irrigation facilities to farmer, तो ये हिमाचल प्रदेश की योजना है। पीएम मोदी ने also inaugurated the fourth Vande Bharat express train of India. Okay, जो फोर्थ भारत एक्सप्रेस ट्रेन है इंडिया की, वो भी हिमाचल प्रदेश से लॉन्च की गई है। Satyanishtha app by Kangra police to help investigation and control criminal activities. तो कौन सा यहाँ पर सत्यनिष्ठा ऐप है, कौन सी पुलिस द्वारा? तो हिमाचल प्रदेश की जो पुलिस है कांगड़ा पुलिस द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी आपको ध्यान रखने हैं। Okay, seventeenth question is which country has recently set a record for operating the longest passenger train? किस देश ने हाल ही में सबसे लंबी यात्री ट्रेन चलाने का रिकॉर्ड बनाया है? तो देखिए करेक्ट आंसर है स्विट्जरलैंड। ओके, तो स्विट्जरलैंड ने सबसे लंबी यात्री ट्रेन को बनाया है। तो देखिए सबसे लंबी यात्री ट्रेन है, ठीक है, तो ट्रेन जो है वो क्या कर रही है, कई सारे पैसेंजर्स को लेकर चल रही है, तो ऑब्वियसली उनका जर्नी को स्वीट बनाने के लिए ना ये लॉन्च किया गया है, तो स्वीट स्विट्जरलैंड, तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। ओके राइट, अब देखिए 100 coaches measures 1910 metres and consist of 4550 seats. बात हो रही है यहाँ पे स्विट्जरलैंड की, तो स्विट्जरलैंड की करेंसी है स्विस फ्रैंक, स्विट्जरलैंड की कैपिटल है बर्न एंड प्रेसिडेंट कौन है? तो इग्नाजियो कैसस। ओके, तो ये बात आपको याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, which state chief minister have recently launched the e Uphaar portal and CM dashboard? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में ई उपहार पोर्टल और सीएम डैशबोर्ड लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर है हरियाणा। ओके, ई उपहार पोर्टल एंड सीएम डैशबोर्ड। आप देखिए उपहार सबसे पहले उसी को मिलेगा ना जो बहुत फास्ट होगा, जो हरी होगा। सो हरी यानी कि हरियाणा, तो हरियाणा ने इसको लॉन्च किया है। ठीक है, क्या है ये? तो for real time data of all department and decision taken on major schemes. तो जो भी मेजर स्कीम्स हैं उस पर क्या काम चल रहा है, ओके, सारे डिपार्टमेंट्स में, ओके, तो इसी से रिलेटेड ये पूरी जानकारी इंफॉर्मेशन मिल सके तो मॉनिटर करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है। Okay, live monitoring of every department at the block, district and panchayat level. जितनी भी स्कीम्स हैं गवर्नमेंट की, ओके, तो जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उस स्टेट के, तो उन सारे जो स्कीम्स हैं उसको लाइव मॉनिटर करने के लिए, चाहे वो ब्लॉक लेवल पे हो, डिस्ट्रिक्ट पे हो, पंचायत लेवल पे हो, तो अच्छे से मॉनिटर करने के लिए ये e Uphaar portal and CM dashboard launch किया गया है, ठीक है। तो याद रखना है आपको। ओके, बात हो रही है यहाँ पे हरियाणा की, तो देखिए हरियाणा के जो अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो पब्लिक अफेयर इंडेक्स 2022 किसने लॉन्च किया है? हरियाणा ने इसमें टॉप किया है। Okay, state government has made registration of pet dogs mandatory recently. तो जिसने जो पेट डॉग्स हैं इनका मैंडेटरी किया है रजिस्ट्रेशन, किसने? हरियाणा ने। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि which state government has made registration of pet dogs mandatory recently. Okay, याद रखना है Haryana. Nineteenth question is who will lead the Indian delegation to COP 27 in Egypt recently. तो हाल ही में मिस्र में कॉप 27 में भारतीय प्रतिमंडल का नेतृत्व कौन करेगा? तो देखिए कौन करने वाला है? भूपेंद्र यादव, ठीक है। तो जो एनवायरमेंट मिनिस्टर है भूपेंद्र यादव, यही करने वाले हैं। तो twenty seventh session of conference of parties of the UNFCCC COP 27, ठीक है। तो देखिए कहाँ पे होने वाला है, कौन इसको होस्ट करने वाला है? तो शर्म एल शेख इजिप्ट इसको होस्ट करेगा from November 6 to 18। Okay, and India's primary focus किस चीज़ पे है? For a better definition of climate financing for developing nations के लिए। एनवायरमेंट मिनिस्टर कौन? भूपेंद्र यादव, तो यही यहाँ पर लीड करने वाले हैं इंडिया की तरफ से, ठीक है। तो देखिए कॉप 27 इजिप्ट में हो रहा है इस बार, तो कैसे आप याद रखेंगे? देखिए कॉप की बात हो रही है यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, और कॉप वगैरह ना किससे रिलेटेड होते हैं? तो क्लाइमेट से रिलेटेड होते हैं, और क्लाइमेट वगैरह को ना दोबारा से सही करना ईजी नहीं है, ठीक है। तो ईजी नहीं है तो ईजी यानी कि इजिप्ट, ठीक है। तो याद रखना है आपको कॉप 27 इस बार कहाँ पे हो रहा है, कौन इसको होस्ट कर रहा है? तो इजिप्ट कर रहा है। बात हो रही है देखिए कॉप 27 की, तो कॉप 27 आखिर है क्या? तो countries came together to take action towards achieving the world collective climate goals. तो जो भी क्लाइमेट से रिलेटेड गोल्स बनाए थे कंट्रीज, उसको अचीव करने के लिए ये मीटिंग होती है बार बार। Okay, as agreed under the Paris agreement and the convention. जो पेरिस एग्रीमेंट एंड कन्वेंशन हुआ था इसके थ्रू ही सारी जो कंट्रीज है डिफरेंट डिफरेंट वो इकट्ठा होती हैं और इसके ऊपर अपनी मीटिंग बैठाती है, ठीक है। पेरिस एग्रीमेंट क्या है? तो पेरिस एग्रीमेंट जो है अडॉप्ट हुआ था बाय 196 पार्टीज के द्वारा एट कॉप 21 जब सम्मेलन हुआ था, ठीक है। ये ट्वेंटी सेवेंथ सम्मेलन है। ओके, इस बार वाला पहले जब कॉप 21 सम्मेलन हुआ था पेरिस में, तो इसी से रिलेटेड क्लाइमेट से रिलेटेड ये एग्रीमेंट वगैरह बनाया गया था। ओके, 12 दिसंबर 2015 को। तो इसी से रिलेटेड सारे जो लोग हैं जिन्होंने इस पर साइन किया है वो इकट्ठा होते हैं और क्लाइमेट से रिलेटेड चीज़ों को बात करते हैं और अपना कंसर्न दिखाते हैं, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। ट्वेंटी क्वेश्चन देखिए, which Indian company has recently won the cloud native award at the twenty fourth world communication award. किस भारतीय कंपनी ने हाल ही में चौबीसवें विश्व संचार पुरस्कारों में क्लाउड नेटिव अवार्ड जीता है? तो करेक्ट आंसर है देखिए जियो ने जीता है, ठीक है। तो देखिए क्लाउड नेटिव अवार्ड की बात हो रही है, twenty fourth world communication award. तो देखिए इस टाइम कम्युनिकेशन में कौन सबसे ज़्यादा आगे है, कौन सबसे ज़्यादा ऑफर देता है? तो भाई जियो ही देता है ना कम्युनिकेशन अवार्ड में, तो आपको इस तरीके से याद रखना है, ठीक है। तो जियो को इस बार ये अवार्ड दिया गया है। बात हो रही है देखिए अवार्ड्स हम पढ़ रहे हैं, तो नवंबर के जो अवार्ड्स है इसे देख लेते हैं। तो केरला का ज्योति अवार्ड दिया गया है एम टी वासुदेवन नायर को। ओके, उत्तराखंड का गौरव सम्मान 2022 का दिया गया है अजीत डोभाल को, पोएट प्रसून जोशी को एंड लेट जनरल बिपिन रावत को। कुलदीप नायर पत्रकारिता सम्मान 2022 के लिए दिया गया है the Wire senior editor Arfa Khanum Sherwani को। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है और इसको हम अलग से पढ़ने भी वाले हैं ट्रिक से जब हम Awards पढ़ेंगे। Okay, twenty first question is which state chief minister has recently launch Lakhpati Didi Mela. हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लखपति दीदी मेला का शुभारंभ किया है? करेक्ट आंसर है उत्तराखंड। अब देखिए लखपति दीदी मेला की बात हो रही है तो लखपति है ना, तो जिसका पति भैया लखपति होगा तो उसकी बीवी तो बहुत इतराएगी ना, तो बस ऐसे याद रखना होगा जिसका पति भाई लखपति है वो दीदी तो बहुत ज़्यादा इतराएंगी ना मेले में। तो मेले वाला पूछ रहा है दीदी जी ये दे दूँ, तो आप बिल्कुल कड़क होकर उत्तर दे रही हो, हाँ दे दो भाई सब दे दो। उत्तर दे रही हो कैसे, दे दो भाई सब दे दो। ठीक है, तो जिसका पति लखपति है ना उसकी दीदी ना मेले में कैसे बोल रही है, हाँ भाई दे दो दे दो। उत्तर कैसे दे रही है, बिल्कुल कड़क वे में दे दो, उत्तर दे दो, है ना। तो उत्तराखंड, ऐसे आपको ध्यान रखना है। Okay okay, so at the survey of Indian maiden Haridwar Kila in Dehradun में ये हुआ है। The fair is a part of initiative undertaken by the BJP government to empower women in the state, right. Aim क्या है इसका? To make 1.25 lakh women from self help group Lakhpati by 2025। तो 2025 तक जो वुमेन है उनका खुद का सेल्फ हेल्प ग्रुप बना के, ओके, कम से कम एक लाख पच्चीस लाख वुमेन्स को क्या बनाना है, लखपति बनाना है। तो ये एम रखा गया है 1.25 लाख वुमेन। ओके, उत्तराखंड की बात हो रही है तो देखिए उत्तराखंड जो है वो ब्लड डोनेशन अमृत महोत्सव के टाइम पे सेकंड प्लेस पे रहा था। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, तो बात हो रही है यहाँ पर देखिए उत्तराखंड के स्कीम्स की एंड ऐप्स की। तो देखिए मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना जो है उत्तराखंड ने लॉन्च किया था। हंस जलधारा योजना ये भी उत्तराखंड की है। Integrated model agriculture village scheme, okay, एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना, सीएम उद्यमान खिलाड़ी योजना, हिम प्रहरी scheme, E F I R service, 1064 anti corruption application, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना। ठीक है, तो ये सारे जो ऐप्स हैं, जो योजनाएं हैं कहाँ की हैं, उत्तराखंड की, तो ये बातें आपको याद रखनी है। ओके, 22 क्वेश्चन देखिए, who has top the list of countries with the cheapest manufacturing cost in the world recently. हाल ही में दुनिया में सबसे सस्ती निर्माण लागत वाले देशों की सूची में कौन शीर्ष पर है? करेक्ट आंसर है देखिए India. Okay, so out of 25 nation India has back the 31st position in the overall best countries ranking. But when it comes to cheap manufacturing cost, India is on top ahead of China and Vietnam. तो देखिए चाइना एंड वियतनाम से भी आगे निकल चुका है इंडिया चीप मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट की अगर बात की जाए तो। ओवरऑल देखा जाए तो 85 में से 31 पोजीशन पे है। ठीक है, तो याद रखना है आपको चीपेस्ट मैन्युफैक्चरिंग। देखिए चीपेस्ट में ध्यान रखना है आपको कि इंडिया कुछ ना कुछ जुगाड़ तो ढूंढ ही लेती है। ठीक है, तो उसने चीपेस्ट मैन्युफैक्चरिंग में पहला स्थान प्राप्त कर लिया है। ओके, तो टॉप कर दिया है किसने cheapest manufacturing cost in the world में, कौन? इंडिया ने। ठीक है, याद रखना है आपको। ओके, बहुत अच्छे से। बट अगर ओवरऑल देखा जाए तो थर्टी फर्स्ट पोजीशन पे है अमंग 85 नेशन। ओके, बात हो रही है यहाँ पर देखिए रैंकिंग की, तो rank of India in global hunger index 2022 में कितनी रैंक है इंडिया की? 107 रैंक है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, ठीक है। तो आप याद रखिए, पहले देखिए 101 थी, ठीक है। तो ये है बीच में प्लेट और एक के सामने एक लोग जो है ना इस टेबल पे रख के खाना खाते हैं। बट अब क्या हो गया है ना कि भाई देखिए ये बीच में है एक टेबल, लेकिन इस एक के इंसान के सामने ना अब एक नहीं सात सात लोग बैठे हैं एक ही टेबल पे खाना खाने के लिए, तो हंगर बढ़ गया ना, तो 107, ठीक है। इस तरीके से सिलेक्ट करके हमने पहले भी इसको याद रखा था। Rank of India in commitment to reducing inequality index, तो रैंक क्या है इसमें इंडिया की, तो 161 में से ना 123 है, ठीक है। तो इंडिया ने कमिटमेंट क्या है कि रिड्यूस कर रहा है वो अपना इनइक्वालिटी, तो इस इंडेक्स में इंडिया की रैंक है 123, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। 23 क्वेश्चन देखिए, which state government has recently made 10 minute of yoga daily compulsory for school students. तो किस राज्य सरकार ने हाल ही में स्कूली छात्रों के लिए प्रतिदिन 10 मिनट योग अनिवार्य कर दिया है? करेक्ट आंसर है Karnataka. Okay, so to conduct meditation sessions every day for 10 minutes, the decision is taken to improve students stamina and concentration and reduce their mental stress. तो मेंटल स्ट्रेस को कम करने के लिए योगा वगैरह स्टार्ट करने की बात की गई है। तो देखिए 10 मिनट योगा करना जरूरी है, ओके, चाहे आप कौन सा भी नाटक करो, तो कोई सा भी नाटक करो भाई, लेकिन योगा करना जरूरी है। तो कोई सा भी नाटक, सो कर्नाटका, ठीक है। बात हो रही है देखिए कर्नाटका की, सो इंडिया इनोवेशन इंडेक्स जो नीति आयोग ने लॉन्च किया था, इसमें कर्नाटका टॉप पे था। आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में बेंगलुरु में मानव अंतरिक्ष उड़ान एक्सपो का उद्घाटन किया गया था, जिसमें ओके, बात की गई थी पहले मानव रहित मिशन गगनयान यानी कि फर्स्ट ह्यूमनॉइड मिशन की, एंड शुरुआत कर रहा है जो, और इसी में प्रदर्शनी हुआ था crew module GSLV mark third मानव रेटेड लॉन्च वाहन का, एंड क्रू एक्सपो सिस्टम प्रदर्शन किया गया था किसमें, जो बेंगलुरु में हुआ था, ओके, उड़ान एक्सपो, ठीक है। तो याद रखना है आपको। स्वामी विवेकानंद युवा शक्ति योजना भी लॉन्च किया था कर्नाटका ने, and Venturise global startup challenge भी कहाँ का है, कर्नाटका का, ठीक है। तो ये पॉइंट्स जो है आपको याद रखने हैं, ओके। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन देखिए, recently who has been appointed as the global ambassador of the education for all initiative by the leading edtech company Byju's. तो देखिए हाल ही में अग्रणी एडटेक कंपनी बायजूस द्वारा एजुकेशन फॉर ऑल पहल का वैश्विक राजदूत किससे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है देखिए लियोनेल मेसी। अब बायजूस जो है एजुकेशन से रिलेटेड है, ठीक है, तो ब्रांड एम्बेसडर उसको बनाए ना जब जब वो पढ़ाई करे तो भैया मेसी ना हो पढ़ाई वगैरह, है ना, तो मेसी यानी कि लियोनेल मेसी, ठीक है, तो याद रखना है आपको। ओके, तो देखिए रिसेंट जो अदर ब्रांड एम्बेसडर्स अपॉइंट किए गए हैं November में, तो देखिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है बाय स्केचर्स इंडिया का, तो कृति सेनन को, brand ambassador by Navi technologies M S Dhoni को, and Neeraj Chopra has become the friendship ambassador of Switzerland, ठीक है, तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। ओके, अगला देखिए, recently Russia has become the largest importer of pig iron of which country in financial year 2023। तो हाल ही में रूस फाइनेंशियल ईयर 2023 में किस देश का पिग आयरन का सबसे बड़ा आयातक बन गया है? तो करेक्ट आंसर है इंडिया। तो देखिए रशिया बहुत ज़्यादा आगे निकल रहा है इस टाइम, ओके, और इंडिया से रिलेटेड जो भी पॉइंट है ना तो इसमें फर्स्ट पोजीशन पे ही है। ओके, तो देखिए data from steel ministry and assessed by business line के द्वारा हमें पता लगा है कि फाइनेंशियल ईयर 2023 में nearly 31,700 tons of pig iron came into India, of which 26,600 tons Nearly 84% was from Russia. ठीक है, तो देखिए जितना भी इंडिया के पास आया उसमें से ये पता चला है कि 84% जो है वो रशिया से आया है। बात हो रही है देखिए रशिया की, तो Memorial Russian human right organisation को इस बार नोबेल प्राइज दिया गया था 2022 का, दो अदर लोगों के साथ। ठीक है, Russia become the seventh largest trading partner of India. Okay, तो आप देखिए अभी मैंने आपको बोला कि इंडिया से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं रशिया के ट्रेडिंग से रिलेटेड, तो इस टाइम फर्स्ट पोजीशन पे ही निकल के आ रहा है। ओके, एंड ये वाला पॉइंट भी कि Russia become the seventh largest trading partner of India. ठीक है, तो सातवां लार्जेस्ट बन गया है कौन, रशिया। ठीक है, ट्रेड करने में इंडिया के साथ। ओके, 26 क्वेश्चन देखिए, where has the annual joint military training between IAF and RSAF started recently? हाल ही में आईएएफ और आरएसएएफ के बीच वार्षिक संयुक्त सैन्य परीक्षण कहाँ शुरू किया गया है? तो देखिए सिंगापुर की जो एयरफोर्स है एंड इंडियन एयरफोर्स तो वेस्ट बंगाल में हुआ है। ठीक है, so the Republic of Singapore Air Force and the Indian Air Force are conducting the joint military training JMT at Kalaikunda Air Force Station in India from 3 November to 14 December 2022। तो 2022 तक में ये 14 दिसंबर तक चलेगा। After a 2 year hiatus due to COVID nineteen pandemic, दो साल बाद ये हो रहा है कोविड नाइन्टीन की वजह से। अदर मिलिट्री एक्सरसाइज देख लीजिए, तो देखिए थर्ड डस्लिक 2022 हुआ है इंडिया एंड उज्बेकिस्तान के बीच में। कृपाण शक्ति 2022 हुआ है conducted by Indian Army Tri Shakti Corps. Okay, Naseem Al Bahr जो है between the Navy of India and Oman के बीच में हुआ है। समन्वय 2022 इंडियन एयरफोर्स एक्सरसाइज हुआ है कहाँ पर, आगरा में। ठीक है, तो समन्वय 2022 इंडियन एयरफोर्स का एक एक्सरसाइज है, कहाँ पे हुआ है, आगरा में। बात हो रही है देखिए यहाँ पे एयरफोर्स के हेड की, तो कौन है, चीफ मार्शल विवेक राम चौधरी। ओके, याद रखना है आपको। अगला देखिए twenty seventh question and twenty seventh question है, who has recently set up the Radha Krishna Committee for Higher Education Institution? हाल ही में उच्च शिक्षा संस्थानों के लिए राधा कृष्ण समिति का गठन किसने किया है? करेक्ट आंसर है एजुकेशन मिनिस्ट्री ने। ओके, सो उच्च शिक्षण संस्थानों के मूल्यांकन और मान्यता को मजबूत करने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने एक उच्च स्तरीय पैनल का गठन किया है। क्या नाम है इसका? तो राधा कृष्ण कमेटी। ओके, तो देखिए ये जो राधा कृष्ण कमेटी है ना, ये नाम पे रखा गया है जो चेयरपर्सन है board of governor IT Kanpur के। ओके, आईआईटी कानपुर के, राइट। तो इन्हीं के नाम पर ये राधा कृष्ण कमेटी रखी गई है ताकि जो ऊंचे ऊंचे शिक्षण संस्थान है जैसे आईआईटी, एनआईटी, इनका जो मूल्यांकन है इसको सही से देख रेख की जा सके। ठीक है, और ये अंडर किसके आ गया? तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020। ओके, बात हो रही है यहाँ पर किसकी? एजुकेशन मिनिस्ट्री की। तो एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? सो धर्मेंद्र प्रधान है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर। ओके, तो ये बात आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। Next question is, where has IBP organise India's first floating financial literacy camp recently? IBP ने हाल ही में भारत का पहला तैरता हुआ वित्तीय साक्षरता शिविर कहाँ आयोजित किया है? करेक्ट आंसर है देखिए जम्मू कश्मीर। अब इंडिया का first floating financial literacy camp है। अब देखिए कोई चीज़ अगर फ्लोट कर रही है इस मीन्स कि वो जमी हुई नहीं है, है ना, एक जगह टिकी नहीं है, तो जमी यानी कि जमी जम्मू, सो जम्मू कश्मीर हो जाएगा। सो जम्मू कश्मीर में फ्लोटिंग फाइनेंशियल लिटरेसी कैंप जो है ऑर्गेनाइज किया गया है by India Post Payment Bank. Okay, and India का first floating financial literacy camp जो है कहाँ पर हुआ है? तो डल लेक में, विद एन इनिशिएटिव कॉल्ड निवेशक दीदी। तो निवेशक दीदी नाम है इस इनिशिएटिव का, जो promote financial literacy by the women for the women in Srinagar. Okay, तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है related to first floating financial literacy camp. बात हो रही है देखिए जम्मू की। So Chenab white water rafting festival recently celebrate किया गया है जम्मू में। हेली इंडिया समिट हुआ है 2022 का जम्मू में। Jammu and Kashmir lieutenant governor Manoj Sinha जो है इन्होंने इनॉग्रेट किया था वैली का first multiplex in Sonawar area of the city. ठीक है, तो ये पॉइंट्स आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Which team has recently won the Syed Mushtaq Ali Trophy 2022 for the first time? हाल ही में किस टीम ने पहली बार सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022 जीती है? करेक्ट आंसर है मुंबई। अब देखिए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी की बात हो रही है 2022 की, तो सैयद मुश्ताक अली है कोई इंसान, ठीक है, तो सैयद अली जो है, तो मुश्ताक से क्या समझ में आ रहा है? मुश्ताक यानी कि मुस्टैचेस, एंड मुस्टैचेस यानी कि मूछे। ओके, तो देखिए भाई जिसकी भी मूछे होंगी ना तो उसको सब क्या बोलेंगे? हे भाई, है ना, तो हे भाई करते नहीं, हे भाई। तो सैयद अली जो है उनकी क्या है, मूछे हैं, ऐसी रिलेट करना है आपको, मूछे हैं तो सब क्या कह रहे हैं, अरे भाई, तो वो भाई भाई बन गए, डॉन बन गए, सो मुंबई हो जाएगा। ठीक है, विनर कौन रहा? तो देखिए मुंबई ही रहा। इसको बीट किया तो हिमाचल प्रदेश को by 3 wickets at Eden Garden Kolkata में। ठीक है, हुआ कहाँ पे? तो देखिए कोलकाता में हुआ था। कौन सा edition? Fifteenth edition. Okay, organise by the board of control for cricket in India, BCCI ने इसको ऑर्गेनाइज किया था among the team for the Ranji trophy. Okay, तो देखिए फर्स्ट मैच हुआ था इन 2006-2007 में, and the trophy was won by Tamil Nadu under the captaincy of Dinesh Karthik and also Rohit Sharma scored the first ever T twenty century in the match. तो देखिए रोहित शर्मा की इसमें पहली बार टी सेंचुरी बनी थी। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, अगला देखिए, where have two books written on the achievement and legacy of prime minister Modi been release recently. तो हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी की उपलब्धियों और विरासत पर लिखी गई दो पुस्तकों का विमोचन कहाँ किया गया है? करेक्ट आंसर है देखिए दुबई में। सो, इसको रिलीज किया है by minister of state for skill development and entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar in Dubai. Books कौन सी है? तो Modi at the rate twenty dreams में delivery and heartfelt the legacy of faith. ठीक है, तो ये दोनों जो बुक्स हैं ये रिलीज की गई हैं दुबई में। ओके, अब देखिए अदर जो बुक्स हैं जो नवंबर में रिलीज जो है वो है winning the inner battle authored by Shane Watson, book nuclearisation of Asia Rainy Naba, the Corbett papers Akshay Shah and Stephen Alter की एक कंपाइल्ड बुक है। ओके, अब देखिए यहाँ पर विनिंग द इनर बैटल बात हो रही है तो शेन वॉटसन। ओके, तो कोई बैटल अगर जीत लिया तो दूसरी पार्टी की तो वॉट लग गई, तो वॉट यानी कि शेन वॉटसन। ओके, नेक्स्ट है book nuclearisation of Asia Rainy Naba. अब देखिए न्यूक्लियराइजेशन की बात हो रही है, अब एशिया में अगर सबके पास न्यूक्लियर आ गया तो भाई रहना बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो रहना Rainy Naba. Okay, the Corbett paper, okay, तो इसको किया है अक्षय शाह एंड स्टीफन अल्टर ने कंपाइल्ड, ये इनकी बुक है। ठीक है, याद रखिएगा। ओके, अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has recently become the president of International Hockey Federation, right? So हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो तैयब इकराम बने हैं।
अब इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की बात हो रही है, ठीक है। तो देखिए हॉकी वाले जो प्लेयर्स होते हैं ना, तो वो तब तक आराम से नहीं बैठते जब तक वो गोल ना कर दें, है ना। तो तब तक आराम से नहीं बैठते जब तक गोल ना कर दे, तो तब तक आराम नहीं करते, गोल ना कर दे, तो तब यानी कि तैयब, तो आराम यानी कि इकराम, तो तैयब इकराम जो है इनको अपॉइंट किया गया है इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का न्यू प्रेसिडेंट। ओके, बात हो रही है यहाँ पर देखिए हॉकी की, सो एशियन हॉकी फेडरेशन के सीईओ तैयब खान, इनको अपॉइंट किया गया, मकाओ के हैं ये। ओके, इन्होंने पीछे किया है, यानी कि किसको इन्होंने सक्सीड किया है, तो नरेंद्र बत्रा को, जो फुल टाइम चीफ थे, राइट। इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर है लुसेन स्विट्जरलैंड में, और इसके सीईओ कौन है, तो थेरी वाली। कब फाउंड हुआ था, तो सेवेंथ जनवरी 1924 में पेरिस फ्रांस में, राइट। फाउंडर कौन है इसके, तो पॉल ल्यूट्री हैं। एंड मोटो क्या है इसका, तो fair play friendship for ever, ठीक है। तो कौन है इसका मोटो, क्या है इसका मोटो, तो fair play friendship for ever. Okay, ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, which country president will be the chief guest at the seventeenth Pravasi Bharatiya Divas convention recently. तो हाल ही में सत्रहवीं प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन में किस देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे, तो देखिए गुयाना के होंगे, ठीक है। अब प्रवासी भारतीय दिवस यानी कि जो इंडियंस बाहर चले जाते हैं, इंडिया से बाहर चले जाते हैं, उनको प्रवासी कहा जाता है। ओके, तो देखिए बाहर जब इंसान जाता है ना दूसरी कंट्री में, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई खतरा लगा रहता है, है ना। तो बाहर कंट्रीज में जा रहे हैं, किसी को ज़्यादा जानते नहीं है, तो ऑब्वियसली जो भारतीय होंगे उनको थोड़ा खतरा लगेगा, तो खतरा सत्रह, ठीक है। तो सत्रह प्रवासी भारतीय दिवस, ओके, तो ठीक है, तो कौन इसके चीफ गेस्ट होने वाले हैं, तो गुयाना के जो चीफ गेस्ट हैं, क्या नाम है इनका, तो डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली ये होने वाले हैं, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखना है, प्रवासी भारतीय दिवस का एडिशन क्या है, सत्रह, तो सत्रह खतरा, ठीक है। तो देखिए ये कहाँ पे होगा, तो 2023 में होगा, held from eight to tenth January 2003 in Indore, Madhya Pradesh में। अब देखिए जब भारतीय प्रवासी लौट के आएंगे तो कहाँ जाएंगे, भारत के मध्य में जाएंगे, तो मध्य प्रदेश में होगा, ठीक है। थीम क्या है इस, इसकी, तो diaspora reliable partners of India progress in Amrit Kaal. Okay, member of parliament of Australia Donata Merchants will be the guest of honour at the youth Pravasi okay Divas which will be held from eighth January next year. तो 2023 में ये होने वाला है यूथ प्रवासी भारतीय दिवस। कैपिटल देखिए गुयाना की क्या है, तो George Town. George Town lies on the Atlantic Ocean at the mouth of Demerara river. Okay, तो डिमारा रिवर जो है एंड कहाँ पे ये लाई करता है, अटलांटिक ओशन में। कैपिटल क्या है इसकी गुयाना की, तो जॉर्ज टाउन। तो देखिए प्रवासी भारतीय दिवस ने किसको गेस्ट की तरह बुलाया, गुयाना को। कैसे याद रखेंगे, अब जो भारतीय दी है ना, तो उनके लिए फिर इंडिया क्या कहेगी, नहीं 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 अब तुमको यहाँ पे नहीं आना है, तो गुयाना नहीं आना, तुमको अब यहाँ पर लौट के नहीं आना, जो भारत छोड़ के चला गया तो नहीं आना गुयाना, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे आपको याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए thirty three, which state has recently won the central government award for best public transport service. किस राज्य ने हाल ही में सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक परिवहन सेवाओं के लिए केंद्र सरकार का पुरस्कार जीता है? करेक्ट आंसर है केरला। तो देखिए बेस्ट पब्लिक ट्रांसपोर्ट रेल, तो रेल केरल, ऐसे याद रखना है। ओके, क्या नाम है इसका, तो देखिए ग्राम वंडी एंड के एस आर टी सी यानी कि Kerala state road transport corporation. Okay, ध्यान रखिएगा।
थर्टी फोर्थ क्वेश्चन है, recently Uttar Pradesh has announce to make Mathura Vrindavan a carbon neutral tourist destination till well. तो हाल ही में उत्तर प्रदेश ने मथुरा वृंदावन को कब तक कार्बन न्यूट्रल पर्यटन स्थल बनाने की घोषणा की है? तो 2041 तक। कैसे याद रखेंगे? देखिए वृंदावन में कौन रहता है? तो कृष्ण जी रहते हैं ना। तो बस आपको याद रखना है किसके लिए होगा ये neutral free, carbon neutral free, तो फॉर वन, यानी कि किसके लिए? फॉर वन, सिर्फ एक इंसान के लिए, तो फॉर वन यानी कि फोर वन, सो 2041 तक, ऐसे आपको ध्यान रखना है। एम क्या है इसका? To become a net zero carbon emission tourist destination by 2041। Steps क्या लिए, लिए जा रहे हैं इसको क्लीन करने के लिए? So tourist vehicles will be banned from the entire Braj region which include famous pilgrim centres such as Vrindavan and Krishna Janmabhoomi. Okay, so जो टूरिस्ट व्हीकल्स हैं वो पूरी तरीके से बैन हो जाएंगे नियर ब्रज रीजन के पास में, ठीक है, एंड वृंदावन के पास में। सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का ही यूज किया जाएगा as a public transport. Okay, यही बस अलाउ होने वाले हैं, ठीक है, याद रखना है आपको। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, where will prime minister Jagdeep Dhankhar lead India in the Asian India commemorative summit recently? हाल ही में आसियान भारत स्मारक शिखर सम्मेलन में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ भारत का नेतृत्व कहाँ करेंगे? तो कंबोडिया में करेंगे, ठीक है। कौन से मीटिंग में? तो ASEAN India commemorative summit recently. Okay, तो देखिए लेड कौन कर रहा है? तो वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ भारत की तरफ से। कहाँ पे हो रहा है सेवनटीन्थ एशिया समिट? तो ये हो रहा है देखिए कंबोडिया में, Indian commemorative summit held in Cambodia from eleventh November to thirteen November तक ये हुआ था। ओके, 2022 को जो है ना इसको मार्क किया गया है thirtieth anniversary of Asian India relation. So जो एशिया और इंडिया का रिलेशन है इसके थर्टीथ एनिवर्सरी बनाई गई है 2022 में, तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। ओके, तो ASEAN India commemorative summit recently जो हुआ है कहाँ पे? कंबोडिया में। ओके, तो किसने इसमें पार्टिसिपेट किया है, यानी कि भारत को किसने रिप्रेजेंट किया है? तो वाइस प्रेसिडेंट ने किया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state government has launch toffee programme? Okay, हाल ही में किस राज्य सरकार ने टीओएफआई कार्यक्रम शुरू किया है? तो उसको शॉर्ट में टॉफी भी बोल सकते हैं। तो देखिए हरियाणा ने किया है। अब टॉफी उसी को सबसे ज़्यादा मिलेगी ना, जो भाई हरी होगा, जल्दी काम करेगा, तो हरियाणा हो जाएगा, ऐसे आप याद कर सकते हो। By the government of Haryana forest department and the US agency for international development. Okay, तो इन्होंने ये लॉन्च किया है। Okay, will bring together farmer, companies and other private institution to rapidly expand tree coverage outside of traditional forest in the state. Okay, तो देखिए जितने भी फार्मर्स हैं, कंपनीज हैं, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है, तो उनसे कहा जाएगा कि आप रैपिडली एक्सपेंड कीजिए ट्री के कवरेज को, यानी कि पेड़ों का जो कवरेज है ना उसको बढ़ाना है outside traditional forest in the state, right. States to receive up to 25 million from the US under the toffee programme. अब देखिए कुछ स्टेट्स हैं जिनको 25 मिलियन रुपए तक यूएस डॉलर मिल चुका है टॉफी प्रोग्राम के अंदर में, तो वो है आसाम, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, उड़ीसा, राजस्थान, तमिलनाडु एंड उत्तर प्रदेश। ओके, और कई सारी स्टेट्स अभी बन रही हैं धीरे धीरे। ओके, तो देखिए टॉफी का फुल फॉर्म क्या है? तो trees outside forest in India. तो फॉरेस्ट जो है भारत में ना, ओके, तो इसके बाहर भी आपको पेड़ लगाना है, तो ये है इसका मतलब। चीफ मिनिस्टर कौन है हरियाणा के? मनोहर लाल खट्टर। यूएसएआईडी के एक्टिंग मिशन के डायरेक्टर कौन है इंडिया में? तो कौन है देखिए इंडिया में? करेन क्लिमोस्विस्की। तो याद रखना है आपको क्या नाम है इनका, कैरेन क्लीमोस्विस्की। ओके, Thirty seventh question is who has become the new chairman of law commission recently. तो हाल ही में विधि आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए ऋतुराज अवस्थी बने। लॉ कमीशन की बात हो रही है तो देखिए भारत का लॉ कमीशन यानी कि विधि आयोग कैसा है, कानून कैसा है, है ना। तो कानून इंडिया का बहुत बढ़िया है, हर कोई इंसान राज कर सकता है चाहे वो किसी भी अवस्था में हो। तो चाहे वो किसी भी अवस्था में हो राज कर सकता है, है ना। तो राज यानी कि ऋतुराज, अवस्था यानी कि अवस्थी, सो ऋतुराज अवस्थी जो है इनको अपॉइंट किया गया है chairman of law commission recently. अब देखिए बात हो रही है यहाँ पर किसकी, लॉ कमीशन की। ओके, तो देखिए ट्वेंटी सेकेंड लॉ कमीशन की बात हो रही है। Okay, so twenty second law commission जो है इसको नोटिफाई किया गया था फरवरी 24 2020 में। Okay, law commission of India is neither a constitutional body nor a statutory body. यह तो ना ये कॉन्स्टिट्यूशनल है ना तो ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, तो भाई है क्या? तो देखिए its major function is to work for legal reform. तो इसका मेजर फंक्शन क्या है, आपको लीगल रिफॉर्म के लिए काम करना है। Under ministry of law and justice क्या आता है, the first law commission was establish by the charter act of 1833 during the British Raj. तो जब ब्रिटिश रूल चल रहा था तब चार्टर्ड एक्ट जो 1833 में आया था उसके थ्रू फर्स्ट लॉ कमीशन यानी कि पहला विधि आयोग की स्थापना की गई थी। ओके, तो देखिए in the year 1834 and was headed by Lord Macaulay, और लॉर्ड मैकाले ने इसको हेड किया था। ओके, फर्स्ट लॉ कमीशन जो, जो बना था इंडिपेंडेंट इंडिया का was established in the year 1955 for a tenure of 3 years. तो 3 सालों के लिए इसको बनाया गया था 1955 में। ओके, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has recently launched a platform called flood hub to forecast flood. तो देखिए करेक्ट आंसर है गूगल। ठीक है, तो गूगल ने ही लॉन्च किया है। तो देखिए an American technology giant Google has launch a platform that display flood forecast. ठीक है, नेम क्या है इसका? तो देखिए फ्लड हब इसका नाम रखा गया है। क्या नाम है इसका? फ्लड हब। बात हो रही है गूगल की, तो गूगल के सीईओ कौन है? तो सुंदर पिचाई है। कब फाउंड हुआ? 4 सितंबर 1988 को। हेडक्वार्टर है माउंटेन व्यू कैलिफोर्निया। फाउंडर कौन? लैरी पेज, सर्जे ब्रिन, है ना। और इसकी पेरेंट कंपनी कौन है? तो अल्फाबेट। ओके, तो ये बात आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। Thirty nine question is how many Indians have been included in Forbes list 20 Asian women entrepreneurship recently. तो हाल ही में फोर्ब्स की जो 20 एशियाई महिला उद्यमियों की सूची में कितने भारतीयों को शामिल किया गया है? तो देखिए 3 भारतीय हैं। कौन कौन सी? तो देखिए गजल अलगा, सोमा मंडल एंड नमिता थापर। ओके, तो देखिए कैसे याद रखना है, फोर्ब्स के लिस्ट 20 एशियन वुमेन्स में है। ठीक है, तो कौन है? ये 3 इंडिया की तरफ से है। ओके, तो देखिए कैसे याद रखना है, क्या नाम है? गजल अलगा। ओके, तो देखिए फोर्ब्स के लिस्ट में वही होगा ना जो भाई जिसने बिल्कुल कुछ अलग काम किया हो, एंटरप्रेन्योर की तरह है ना, कुछ अलग काम किया हो। ओके, पूरे मन से किया हो और भाई बात ऐसे करे अपने काम करने के बाद लगे कि भाई मीठी बात ही बोलता है, मीठा बोलता है ना, तो वही इंसान आगे बढ़ सकता है। तो देखिए कुछ अलग काम जो करे, पूरे मन से करे और दूसरे लोगों से ना मीठी भाषा में बात करे, बिल्कुल अकड़ ना दिखाए, मीठा बोले, तो मीठा नमिता, तो नमिता थापर हो जाएंगी। ठीक है, सोनमा मंडल जो स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो फर्स्ट इंडियन वुमेन है जिन्होंने स्टील यानी कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की चेयरपर्सन है सोमा मंडल, इनको मिला है। गजल सिंह, ओके, जो को फाउंडर है एंड चीफ इनोवेशन ऑफिसर है किसकी? कौन कंज्यूमर मामाज अर्थ थी। एंड नमिता थापर जो है इंडियन बिजनेस एमक्योर फार्मा की डायरेक्टर हैं। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखना है, एमक्योर फार्मा की इंडिया बिजनेस डायरेक्टर है Namita Thapar. Okay, next question देखिए 40, who will host the women's world boxing championship in 2023।
2023 में महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी कौन करेगा? करेक्ट आंसर है देखिए इंडिया। अब वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप की बात हो रही है 2023 में कौन करने वाला है? इंडिया करने वाला है, ठीक है। तो देखिए एक एमओयू साइन हुआ है between the International Boxing Association and the Boxing Federation of India के बीच में, राइट। अब देखिए बीएफआई प्रेसिडेंट कौन है प्रेसिडेंट में? तो अजय सिंह है। तो वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 कहाँ पे होगा? इंडिया में होगा, तो याद रखना है आपको, ठीक है। कहाँ पे होने वाला है? इंडिया में, राइट। अदर अपकमिंग वेन्यूज तो अभी इसको हमने पीछे भी पढ़ा था, तो ये इसे आप ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, which city has issued municipal bond for the first time recently? हाल ही में किस शहर में पहली बार म्यूनिसिपल बॉन्ड जारी किया गया है? करेक्ट आंसर है देखिए वडोदरा। अब Vadodara become the second city in India issue a municipal bond with assistance from the US Treasury Department Office technical assistance, right. Vadodara का फर्स्ट एवर म्यूनिसिपल बॉन्ड है ये। Pune was the first city to issue a bond in 2017। The bond will provide fund for infrastructure project in Vadodara. Gujarat के सीएम कौन है? भूपेंद्र पटेल। 2022 गुजरात लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शन हुआ है and Bharatiya Janata Party won a huge majority of 156 seats, ठीक है। तो फिर से यही बनने वाले हैं, ओके। तो देखिए पहली बार फर्स्ट सिटी जिसने म्यूनिसिपल बॉन्ड को इशू किया था वो है पुणे, सेकंड बन गया है देखिए वडोदरा, ठीक है। देखिए म्यूनिसिपल बॉन्ड की बात हो रही है तो वडोदरा यानी कि गुजरात, ओके। तो देखिए सबसे ज़्यादा जो मीटिंग वगैरह बिजनेसमैन कहाँ रहते हैं ना, तो गुजरात में ही रहते हैं, तो वही म्यूनिसिपल बॉन्ड भी फिर साइन करेंगे, ठीक है। तो म्यूनिसिपल बॉन्ड फिर क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर वडोदरा, ठीक है। तो वडोदरा गुजरात, तो ये बात आपको ध्यान रखना है, ओके। नेक्स्ट देखिए, where the PM Gati Shakti multi modal waterways summit held recently. तो हाल ही में प्रधानमंत्री गति शक्ति मल्टी मॉडल जलमार्ग शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? करेक्ट आंसर है देखिए Varanasi. PM Gati Shakti multi modal waterways summit जो है, ओके, कहाँ पे हुआ है? तो दीनदयाल हस्तकला संकुल trade centre and museum Varanasi में, ठीक है। तो देखिए पीएम की Gati Shakti multi modal waterways की बात हो रही है, ठीक है। तो देखिए वाटर के अगर कई सारे वेज होंगे ना, तो भाई वाटर का कई जगह यूज हो सकता है, एंड वाटर कई जगह होगा यानी कि वाटर एक्सेस अमाउंट में होगा तो भाई वनों को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, है ना। तो वाटरवेज समिट कहाँ पे हुआ है? वाराणसी में हुआ है। तो ऐसे याद रखना है आपको, वाटरवेज कई तरीके चाहिए पानी के, किसको? वन के, तो वन यानी कि वाराणसी हो जाएगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका? To bring together greater awareness about the PM Gati Shakti national master plan, right. तो देखिए पीएम गति शक्ति का जो एक मास्टर प्लान है इसको और तेज करने के लिए इसको लॉन्च किया गया है, ओके। तो देखिए PM Gati Shakti multi modal waterways summit आखिर ये है क्या, तो इसको देख लेते हैं। तो देखिए इसका एम क्या है? To ensure first and last mile connectivity to improve logistic efficiency and reducing logistic cost, ठीक है। तो देखिए जो भी ट्रेड वगैरह होता है तो इसमें जो कॉस्ट आती है उसको कम करने के लिए, okay, fast and last mile connectivity इसका एम रखा गया है, okay. So PM Gati Shakti multi modal जलमार्ग शिखर सम्मेलन रसद दक्षता के सुधार और रसद लागत को कम करने के लिए पहले और अंतिम मील कनेक्टिविटी सुनिश्चित करने के लिए एक परिवर्तनकारी दृष्टिकोण है, ओके। 101 प्रोजेक्ट्स जो है estimated to cost around 63,000 crore rupees, okay, under Gati Shakti aim to be compiled by 2024। तो 2024 तक इसको कंपाइल करने की बात की है।
पीएम गति शक्ति योजना को। ओके, 101 प्रोजेक्ट जो हैं, ओके, जो लगभग 63,000 करोड़ रुपए के हैं अंडर गति शक्ति। तो देखिए बाय पीएम, पीएम गति शक्ति को लॉन्च किया गया था 15 अगस्त 2021 में to boost Indian economic growth. Launch हुआ था ये 13 अक्टूबर 2021 को, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखना है, राइट। अब देखिए November में जो अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं इसको हम पढ़ने वाले हैं। So the Kuldip Nayar journalism award ये दिया गया है अजीत अंजुम एंड अरफा खानुम को, ठीक है। कुलदीप नायर की बात हो रही है तो कुलदीप नायर को रिलेट कर देना है कुल का दीपक। तो कहा जाता है ना बेटा तुम कुल के दीपक को हमेशा जीत हासिल करना, हर दफा जीत हासिल करना, तो हर दफा यानी कि अरफा जीत हासिल करना, so Ajit Anjum, okay, so Ajit Anjum and Arfa Khanum जो है, okay, they were awarded with Kuldip Nayar journalism award, right. Next is won 4 award at the MTV Europe music award 2022। किसने जीता है? तो टेलर स्विफ्ट ने जीता है, याद रखिएगा आपको, टेलर स्विफ्ट कहना है सिंगर है, ओके। नेक्स्ट है para sports person of the year award 2022 para Olympic medalist Avani Lekhara को दिया गया है। तो देखिए पैरा ओलंपिक में कौन फेमस है? तो अवनी लेखरा ही फेमस है, ठीक है। तो para sports person of the year award किसे दिया गया? पैरा ओलंपिक मेडलिस्ट अवनी लेखरा को, ओके। नेक्स्ट है मिस अर्थ 2022, ये दिया गया है अवार्ड साउथ कोरिया की मीना सुई चोई को। देखिए मिस अर्थ की बात हो रही है ना, तो अर्थ का अवार्ड किसको जीता होगा? तो मेनली जो वुमेन्स होती है ना, ओके, तो जो बहुत ब्यूटीफुल होती है तो उनके लिए क्या कहते हैं यार देखो बहुत छुई मुई सी है वो, तो छुई मुई यानी कि सुई चुई, ओके। तो साउथ कोरिया की मीना सुई चोई जो है, ओके, इनको अवार्ड दिया गया है मिस अर्थ 2022 का title, okay. Next is New York film critics circle award 2022 किसने जीता? तो फिल्म मेकर एस एस राजमौली जो है इन्होंने वॉन किया है, ओके, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड, ठीक है। तो देखिए बाहुबली आपने देखी होगी तो इन्होंने ही डायरेक्ट की थी, क्या नाम है इनका? एस एस राजामौली, ओके। तो New York film city circle award 2022 किसे दिया गया? तो राजामौली को, ओके। नेक्स्ट इज देखिए bankers bank of the year किसको मिला? केनरा बैंक को, ओके। तो देखिए जिसने नारा लगाया होगा ना बैंकों के बारे में कि भाई बैंक जिंदाबाद बैंक जिंदाबाद, तो नारा केनरा, ठीक है, तो ऐसे याद रखना है, उसी को फिर अवार्ड दिया गया bankers bank of the year award Canara bank. The JCB literacy award दिया गया है खालिद जावेद को। आप देखिए जेसीबी लिटरेसी अवार्ड की बात हो रही है, ओके। तो जेसीबी की देखिए जेसीबी से खुदाई होती है तो वो जमीन जहाँ पे खुदाई होती है वो खाली हो जाती है ना, तो खाली यानी कि खालिद, सो खालिद जावेद हो जाएंगे। So Khalid Javed is awarded with JCB literary award, literary यानी कि साहित्य के पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। अगला देखिए 43 question, recently Indian army has organise Walong fair in which state. तो हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में वलोंग मेले का आयोजन किया है? तो देखिए वेलोंग मेले की बात हो रही है, ओके, तो वलोंग यानी कि वो लोग, ओके, तो ऐसा कौन सा स्टेट है जिसमें लोगों से रिलेटेड कोई बात होती है? तो देखिए लोग यानी कि कौन? अरुण और आंचल, लोग है ना दोनों, तो अरुण और आंचल यानी कि अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए Arunachal Pradesh Indian army host fair to commemorate diamond jubilee celebration of battle of Walong, ठीक है। तो देखिए रिसेंट अदर जो फेयर्स या फेस्टिवल सेलिब्रेट किए गए इसको देख लेते हैं। सो इंटरनेशनल सूफी रंग फेस्टिवल राजस्थान में मनाया गया है, सारस आजीविका मेला न्यू दिल्ली में, ग्राउंड नट फेस्टिवल कदिल का पारिशी स्टार्ट हुआ है कर्नाटका में, एनुअल यूथ फेस्टिवल सोनजल 2022 जम्मू एंड कश्मीर में by lieutenant governor, forty first India international trade fair start हुआ है न्यू दिल्ली में, right. Seventeenth edition of armour falcon festival Been celebrated recently by Manipur. ठीक है, तो सातवां edition of Amur falcon festival ये भी किसने स्टार्ट किया है? मणिपुर में स्टार्ट किया है, तो ध्यान रखिएगा। 44th question is who has recently hosted the second meeting of BIMSTEC agriculture minister. तो हाल ही में बिम्स्टेक कृषि मंत्रियों की दूसरी बैठक की मेजबानी किसने की है? तो देखिए इंडिया ने की है दूसरी बैठक की मेजबानी। ओके, तो second meeting of BIMSTEC agriculture minister कहाँ पे हुआ है? तो देखिए इंडिया में हुआ है। Okay, Bay of Bengal initiative for multi sector technical and economic cooperation, ये है बिम्स्टेक की full form. BIMSTEC agriculture minister meeting दो हज़ार बाईस के, 2022 के इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, for strengthening BIMSTEC agriculture cooperation 2023 से लेकर 2027 तक इसका एम रखा गया है। MOU to promote fisheries sector, तो जितने भी फिशरीज सेक्टर है उसको प्रमोट करने के लिए। ओके, अबाउट द बिम्स्टेक, ये फाउंड हुआ है 1997 में to provide a unique link between South and South East Asia. तो एक प्रॉपर लिंक बनाने के लिए South and South East Asia के मध्य ये बिम्स्टेक जो है गठन किया गया है इसका। बिम्स्टेक के मेंबर देखिए कौन है, so a 7 member group which consist of countries, okay, so Bangkok, Bhutan, India, Nepal, Sri Lanka, South Asia and 2 countries Myanmar, Thailand from South East Asia. Okay, बात हो रही है देखिए बिम्स्टेक की, तो बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर है काठमांडू नेपाल में। बिम्स्टेक के न्यू सेक्रेटरी जनरल है तेंजिन लेकपेल एंड ऑब्जेक्टिव क्या होता है देखिए बिम्स्टेक का, to pursue mutual trade, connectivity and culture, technical and economic development in the region. Okay, BIMSTEC 2022 का समिट जो है ये कौन से नंबर का था? तो fifth BIMSTEC summit was hosted in virtual mode by Sri Lanka, the current chair of BIMSTEC. तो देखिए बिम्स्टेक की सिर्फ बात हो रही है तो वर्चुअली श्रीलंका ने लॉन्च किया, बट यहाँ पर बात हो रही है बिम्स्टेक एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की, ठीक है, तो इंडिया हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। बिम्स्टेक 2022 की थीम क्या है? The fifth BIMSTEC summit theme is towards a resilient region, okay, prosperous economy, healthy people. Okay, तो ये थीम भी आपको याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, who has won the India agriculture best state award recently. हाल ही में India agri business best state award किसने जीता है? करेक्ट आंसर है देखिए हरियाणा ने। So Indian agri business award 2022 by National Fisheries Development Board, Haryana has received in the best state category for their contribution in the areas of agriculture. ठीक है, तो एग्रीकल्चर के एरिया में अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए हरियाणा ने ये अवार्ड जीता है। अब देखिए एग्री बिजनेस बेस्ट स्टेट की बात हो रही है तो जितने भी एग्रीकल्चर करने वाले बिजनेस होते हैं ना, तो वो देखिए बहुत जल्दी जल्दी काम करते हैं, हरी हरी। या हम इसे ऐसे भी क्या याद कर सकते हैं, देखिए बिजनेस की बात हो रही है एग्रीकल्चर की, ठीक है, तो एग्री बिजनेस, तो एग्रीकल्चर में जितनी भी फसल होती है वो मेनली कैसी होती है, हरी हरी, तो हरी यानी कि हरियाणा, ठीक है, तो हरियाणा हो जाएगा। ओके, देखिए ई उपहार पोर्टल एंड सीएम डैशबोर्ड जो है अभी हमने इसी वीडियो में पढ़ा था, किसने लॉन्च किया था, तो हरियाणा ने ही इसको लॉन्च किया है, ठीक है, याद रखिएगा। ओके, और सो अगला क्वेश्चन देखिए, recently which of the World highest polling station has been built in Himachal Pradesh. तो हाल ही में हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा बनाया गया है? तो देखिए करेक्ट आंसर है ताशीगंग। ओके, सो ताशीगंग कहाँ है? तो देखिए ये है हिमाचल प्रदेश में। ओके, तो देखिए ताशीगंग जो हिमाचल प्रदेश में है ये सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन बन चुका है। ओके, तो 15,256 फीट का है एंड 52 रजिस्टर्ड वोटर जो है ये लोग आए थे यहाँ पर वोट देने के लिए। ओके, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। ओके, तो देखिए ताशीगंग लाहौल और स्पीति इसके पास है, ये कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में, तो ध्यान रखिएगा। ठीक है, बात हो रही है देखिए 47 क्वेश्चन की, who has recently launch the online portal for ESIC maternity benefit. तो हाल ही में किसने ESIC मातृत्व लाभ के लिए ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है? तो देखिए करेक्ट आंसर है भूपेंद्र यादव। ठीक है, एनवायरमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र यादव। ओके, तो देखिए इससे फायदा क्या होगा? So this facility will ease the process of claiming maternity benefit for insured women. तो जो भी इंश्योर्ड वुमेन है उनको मैटरनिटी जो बेनिफिट है वो आसान रहेगा। Okay, as the process has now been made online where the beneficiaries at their convenience can now claim the maternity benefit from anywhere. Okay, तो अब कहा जा रहा है कि ये जो प्रोसेस है ना ये और इजी बना दिया गया है, ऑनलाइन कर दिया गया है, तो कोई भी जो मैटरनिटी बेनिफिट लेना चाहता है ओके वो उसको क्लेम कर सकता है। Employees state insurance corporation online maternity benefit है इसका पूरा नाम ESIC का। ठीक है, during the commemoration of 100 birth anniversary of fifth Dattopant Thengadi, तो दादोपंत ठेंगड़ी की बर्थ एनिवर्सरी पे ओके ये मैटरनिटी बेनिफिट लाया गया है। At Vigyan Bhavan New Delhi, employees state insurance corporation established by ESI act is an autonomous corporation under ministry of labour and employment government of India. ठीक है, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर ये आता है, तो याद रखना है आपको। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, Which state government has recently celebrated November 10 as Bajra Diwas? तो किस राज्य ने हाल ही में 10 नवंबर को बाजरा दिवस के रूप में मनाया है? करेक्ट आंसर है देखिए उड़ीसा ने। अब बाजरा की बात हो रही है तो बाजरा की क्या बनेगी डिश? तो डिश उड़ीसा। ठीक है, so the state government of Odisha is observing tenth November 2022 as millet day. अब 10 नवंबर को माइलेट डे मनाने वाली है उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर। उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक। एंड उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल है। ठीक है, अब देखिए अब हम पढ़ने वाले हैं नवंबर के डेज। ओके, तो फर्स्ट नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था वर्ल्ड वेगन डे यानी कि विश्व शाकाहारी दिवस। ओके, फिफ्थ नवंबर को वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे। तो देखिए कैसे याद रखेंगे। अब देखिए फर्स्ट नवंबर यानी कि नवंबर से समझ में आ रहे हैं नॉन वेज। ओके, तो अगर एक भी इंसान नॉन वेज नहीं खाता है इट मीन्स वो क्या है, वेगन है, है ना, शाकाहारी खाता है। सो बस फर्स्ट नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है world vegan day, right. Next देखिए फिफ्थ नवंबर एंड फिफ्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था world tsunami awareness day. Okay, तो देखिए सुनामी की यहाँ पर बात हो रही है, तो जब सुनामी आई थी तो इतनी ज़्यादा वेव्स जो थी इतनी तेज़ थी कि लोग ना किनारे तक बिल्कुल पहुँच नहीं पा रहे थे, है ना, तो बिल्कुल किनारे तक पहुँचने में बिल्कुल नाकाम थे। तो पहुँच यानी कि पाँच और नहीं पहुँच पा रहे थे यानी कि नो। ओके, सो फाइव नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था world tsunami awareness day. Okay, next देखिए इलेवेंथ नवंबर एंड इलेवेंथ नवंबर को सेलिब्रेट किया गया नेशनल एजुकेशन डे। ओके, तो देखिए अगर आपको एजुकेशन में आगे बढ़ना है ना तो क्या करना पड़ेगा, आपको एक एक करके ना नोट्स बनाने पड़ेंगे अपने पढ़ाई से रिलेटेड हर टॉपिक का, है ना।
तो यही कहा जाता है ना कि अगर आपको एजुकेशन में अच्छा करना है तो भाई अपने नोट्स बनाओ एक एक करके, तो एक एक नोट्स, तो नो यानी कि नवंबर एक एक, सो इलेवन। ओके, सो इलेवन नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था नेशनल एजुकेशन डे, इस तरीके से रिलेट करके आप याद कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखिए ट्वेल्थ नवंबर, एंड ट्वेल्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था वर्ल्ड निमोनिया डे यानी कि विश्व निमोनिया दिवस। ओके, तो देखिए निमोनिया कब हो गया, निमोनिया यानी कि मोना, तो निमोनिया हो गया जब बाहर की कोई चीज़ खा ली, तो बाहर की चीज़ नहीं खाना है, बाहर की चीज़ को क्या बोलना है, नो बोलना है, ठीक है। तो बाहर यानी कि बारह, ओके, एंड नो यानी कि नवंबर, सो बारह नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था वर्ल्ड निमोनिया डे, ठीक है, याद रखिएगा। फोर्टीन नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था children's day in India and world diabetes day. तो देखिए चिल्ड्रंस डे फोर्टीन नवंबर का होता है, ये तो सभी लोग जानते हैं। इसी दिन डायबिटीज़ डे भी सेलिब्रेट किया गया था। तो देखिए चिल्ड्रंस डे के दिन बहुत ज़्यादा लड्डू वगैरह मिलते हैं, तो चिल्ड्रन को डायबिटीज़ होने का खतरा है, ठीक है। तो डायबिटीज़ से ही हमने चिल्ड्रंस डे को रिलेट कर दिया। ये भी कब सेलिब्रेट किया गया, फोर्टीन नवंबर को। ओके, सिक्सटीन नवंबर को देखिए नेशनल प्रेस डे, अब प्रेस डे सेलिब्रेट किया गया है सिक्सटीन नवंबर को। ओके, थीम क्या है इसकी, the media role in nation building. तो ध्यान रखना है आपको, यहाँ पर नेशनल प्रेस डे की बात हो रही है, कब सेलिब्रेट किया गया, तो सोलह नवंबर को, ठीक है। तो देखिए प्रेस वगैरह पहले काम आती थी कि चीज़ों को सुलझाने में, बट अब सुलझाने में नहीं उलझाने में काम आती है, ठीक है। सो सोलह नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है नेशनल प्रेस डे। नाइनटीन्थ नवंबर को सेलिब्रेट किया गया था world toilet day. Okay, twenty November को सेलिब्रेट किया गया था world children's day, right. Okay, तो देखिए हमने पढ़ा था अभी children's day in India fourteen November, इसके छः दिन बाद ना वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे भी सेलिब्रेट किया गया, तो ये भी आप याद रखिएगा। ट्वेंटी सिक्स नवंबर को सेलिब्रेट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन डे ऑफ इंडिया यानी कि भारत का संविधान दिवस, और इस दिन संविधान बनके तैयार हो गया था, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स नवंबर को, तो ये तो आप लोग जानते ही हैं। Twenty six November celebrated as constitution day of India. तो ये सारे इंपॉर्टेंट डेज ना आपको याद रखना है, right. Next question is, recently for the first time a conference is being organized between which ministries of India and ASEAN? हाल ही में पहली बार भारत और आसियान के किन मंत्रियों के बीच सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है? ओके, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे कि पहली बार ऐसा एक कॉन्फ्रेंस हुआ है जिसमें ministers of India and ASEAN की एक कॉन्फ्रेंस हुई है, तो कौन से मिनिस्टर्स के बीच में? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन है डिफेंस मिनिस्टर के बीच में। ओके, सो डिफेंस मिनिस्टर के बीच में पहली बार ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज हो रही है। कहाँ पे हो रहा है? तो देखिए कंबोडिया में हो रहा है, at Siem Reap Cambodia, to commemorate the thirtieth anniversary of India ASEAN relations in 2022। Okay, तो अभी हमने पीछे भी पढ़ा था कि दो हज़ार बाईस जो है आसियान और इंडिया का जो रिलेशन है उसको सेलिब्रेट कर रहा है, तीस साल हो चुके हैं, ठीक है। हेड कौन है इसका? तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह इसको हेड बने हुए हैं। दो हज़ार बाईस जो है declared as the ASEAN India friendship year. Okay, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि दो हज़ार बाईस को डिक्लेयर किया गया है आसियान इंडिया फ्रेंडशिप, और पहली बार कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज हो रहा है between defence ministers. Next question देखिए, recently America has remove which country from the currency monitoring list. तो हाल ही में अमेरिका ने किस देश को मुद्रा निगरानी सूची से हटा दिया है? करेक्ट आंसर है देखिए इंडिया। अब यहाँ पर बात हो रही है मुद्रा निगरानी सूची की, तो आखिर इसका मतलब क्या हुआ? तो देखिए अमेरिका मॉनिटरिंग करता है दूसरे देशों की करेंसी की, दूसरे कंट्री करेंसी को मैनिपुलेट तो नहीं कर रहे हैं, इस चीज़ को देखता है। तो करेंसी का वैल्यू कम तो नहीं दिखा रहे हैं दूसरी कंट्री। ओके, तो अपने को फायदा पहुंचाने के लिए ना जो दूसरी कंट्रीज होती हैं अपना जो करेंसी उसकी वैल्यू कम दिखाते हैं। ओके, तो इसी चीज़ को अमेरिका जो है मॉनिटरिंग करता है और इसी चीज़ से इंडिया को जो है हटा दिया है इस लिस्ट से कि इंडिया का जो करेंसी मॉनिटरिंग है अब करने की जरूरत नहीं है, इंडिया फेयर काम कर रहा है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से इंडिया को हटा दिया गया है अमेरिका ने। Okay, so US department of treasury removed India along with Italy, Mexico, Thailand and Vietnam from its currency monitoring list. और इंडिया के साथ साथ Italy, Mexico, Thailand and Vietnam का भी हटा दिया गया है। And China, Japan, Korea, Germany, Malaysia, Singapore and Taiwan जो है ये अभी भी पार्ट है करंट मॉनिटरिंग लिस्ट का। ओके, यूनाइटेड स्टेट्स के ट्रेजरी सेक्रेटरी जो है, क्या नाम है इनका, जेनेट येलेन। ओके, तो इनकी मीटिंग हुई थी किसके साथ, निर्मला सीतारमन के साथ। ओके, तो फाइनेंस मिनिस्टर जो है अभी प्रेजेंट में, राइट। सो इसमें इंडिया को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया गया है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently in which state R I L will develop India's first multi modal logistic park. तो कहाँ पर बनाने की बात हो रही है, तमिलनाडु में। तो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कौन बना रहा है, रिलायंस इंडस्ट्री बना रही है। Okay, so Reliance Industries Limited has been awarded the project to build India's first multi modal logistic park यानी कि M M L P in Chennai Tamil Nadu में। ओके, चेन्नई तमिलनाडु में बन रहा है। तो देखिए कैसे याद रखना है आपको कि इंडिया का first multi modal, multi modal यानी कई सारे मॉडल्स के लिए ये काम करेगा, ठीक है। कई सारे मॉडल्स का मतलब हो गया परिवहन पहुंच के विभिन्न तरीके, मशीनीकृत गोदाम बनाए जाएंगे, कोल्ड स्टोरेज से रिलेटेड भंडारण गृह बनाया जाएगा। ओके, मशीनीकृत सामग्री हैंडलिंग और इंटर मॉडल ट्रांसफर कंटेनर टर्मिनल के लिए ये सुविधाएं होंगी किसमें, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क में, ठीक है। कई सारे प्रोजेक्ट्स पे काम किया जाएगा। तो देखिए कई सारे प्रोजेक्ट्स पे काम किया जाएगा मल्टी मॉडल पे। ओके, तो एक तरीके से मील वगैरह बनाई जाएगी ना, तो मील यानी कि तमिल, मील तमिल, सो तमिलनाडु में बनाया जा रहा है, याद रखना है आपको। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो है इसको ये दिया गया है काम करने का। ओके, और ये किसके साथ मिलकर कर रहा है, तो देखिए it is one of the several flagship project announce under the Bharatmala project of M O R T H, यानी कि ministry of road transport and highway के अंडर जो भारतमाला प्रोजेक्ट है इसके अंदर ये काम दिया गया है रिलायंस को, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। बात हो रही है देखिए रिलायंस की, तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड जो है ये 8 मई 1973 को फाउंड हुआ था। ओके, तो आजकल जो पेपर में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है, तो फाउंडेशन डेट से भी क्वेश्चन पूछ लिया जा रहा है। ओके, फाउंडर कौन थे, तो धीरूभाई अंबानी थे। हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो मुंबई महाराष्ट्र में। सीएमडी कौन है प्रेजेंट में, तो मुकेश अंबानी, और इसकी डायरेक्टर कौन है, तो इनकी wife Nita Ambani. Okay, and देखिए Tamil Nadu become the only state to achieve the Jal Jeevan Mission target in 2022। Okay, तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है, प्रीवियस Current Affairs में हमने इसको पढ़ा था। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Reliance to develop India first multi modal logistic park in Chennai. Okay, next देखिए recently Greg Barclay was re elected as the president of ICC for how many years. हाल ही में ग्रेग बार्कले को कितने वर्षों के लिए आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में पुनः निर्वाचित किया गया है, तो करेक्ट आंसर है 2 ईयर्स। ओके, सो 2 साल के लिए जो प्रेसिडेंट है आईसीसी के ग्रेग बार्कले, इनको फिर से अपॉइंट किया गया है। ओके, तो देखिए कैसे हम याद रखेंगे, आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, तो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने ना बिल्कुल बारीकी से इनके काम को देखा और फिर इनको फिर से अपॉइंट कर दिया 2 साल के लिए। तो बारीकी यानी कि बारकई यानी कि Barclay. Okay, so Greg Barclay को अपॉइंट कर दिया गया है। फाउंड हुआ था आईसीसी 15 जून 1909 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका, तो दुबई यूनाइटेड अरब अमीरात में, ठीक है, याद रखना है आपको ये क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where has prime minister Modi unveiled the 108 feet tall statue of Kempegowda recently? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में केम्पगौड़ा की 108 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया है? करेक्ट आंसर है देखिए बेंगलुरु। ओके, सो देखिए केम्पगौड़ा जो है ये विजयनगर एम्पायर को बिलोंग करते हैं। ओके, और इन्हीं को माना जाता है फाउंडर ऑफ बेंगलुरु। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है कि फाउंडर ऑफ बेंगलुरु जो है उनका स्टैचू कहाँ पे बनवाया गया है, तो आपको याद रखना है 100 फीट का टॉल स्टैचू बनवाया गया है कहाँ पे, बेंगलुरु में। Okay, so 108 feet tall bronze statue of Shri Nadaraprabhu Kempegowda in Bengaluru, जिनको स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी भी कहा गया है। ठीक है, तो जो उनका स्टैचू है इसको क्या कहा गया है, तो स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी। ओके, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में कि स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी रिसेंटली किससे रिलेटेड है या कहाँ पे बनवाया गया है। ठीक है, is made to commemorate the contribution of Nadaraprabhu Kempegowda who is the founder of Bengaluru. Okay, इनको कैम्पगौड़ा भी कहा जाता है, विजयनगर एम्पायर से रिलेटेड है। The capital of Karnataka Bengaluru was fortified by Kempegowda in 1537, right. Kempegowda was one of the most well educated rulers of all time. तो इनको बहुत ही वेल एजुकेटेड रूलर भी माना जाता है। तो ये पॉइंट और क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। ओके, अगला देखिए, which medal has been won by Indian boxer Lovlina Borgohain in the Asian boxing championship 2002 recently? हाल ही में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारतीय मुक्केबाज लवलीन बोरगोहेन ने कौन सा पदक जीता है? करेक्ट आंसर है देखिए गोल्ड। ओके, तो जो लवलीना बोरगोहेन है ना, इन्होंने जीता है गोल्ड मेडल। कहाँ पे हुआ? तो अम्मान जॉर्डन में, इन द 75 केजी कैटेगरी। तो देखिए ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने ना अपना जो वेट कैटेगरी है इसको चेंज कर लिया है, और देखिए कितना चेंज कर लिया, 69 केजी से 75 केजी कर लिया, बहुत बड़ी बात है, है ना। तो इसमें इन्होंने प्रैक्टिस किया और देखिए गोल्ड भी ये जीत के आई हैं। ठीक है, सो लवलीन बोरगोहेन जो है एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2022 में इन्होंने जीता है मेडल। कौन सा गोल्ड जीता है, कौन सी कैटेगरी में, 75 केजी में, कहाँ पे हुआ? तो देखिए अम्मान जॉर्डन में हुआ, याद रखना है आपको बहुत अच्छे से। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए 55, who has got Bihari award recently? तो हाल ही में बिहारी पुरस्कार किससे मिला है? तो देखिए माधव हदा एंड मधु कंकारिया जो है, इन दोनों लोगों ने जीता है बिहारी अवार्ड। कौन सा एडिशन का दिया गया है? तो देखिए thirty first and thirty two. Okay, Madhu Kankaria जो है इनको दिया गया है थर्टी फर्स्ट एडिशन का, एंड डॉक्टर माधव जो है इनको दिया गया है थर्टी टू एडिशन का। ठीक है, मधु कंकारिया जो है इन्होंने दिया है फॉर हर 2018 नोवेल हम यहाँ थे, एंड माधव हदा जो है इनको दिया गया है 2015 के लिए लिटरेरी क्रिटिसिज्म बुक जो इनकी थी पांच रंग चोला पहर सखीरे। ओके, पांच रंग चोला पहर सखीरे, तो इस चीज़ के लिए इनको दिया गया है। कैसे याद रखेंगे कि बिहारी अवार्ड इन दोनों लोगों को मिला है? तो देखिए बिहारी, ओके, तो बिहारी किसको कहा जाता है? कृष्ण जी को कहा जाता है, यानी कि माधव, तो माधव हदा हो जाएंगे। ओके, और बिहारी कृष्ण जी को यानी कि कन्हैया जी को, तो कनकरिया। ओके, तो मधु कनकारिया, ऐसे ध्यान रखना है। ओके, तो देखिए ये जो बिहारी पुरस्कार है ना, is one of the three literary award instituted by K K Birla foundation in 1991। तो 1991 में के के बिरला फाउंडेशन ने इसको टॉप थ्री जो लिटरेरी Awards है उसमें इसका नाम आता है बिहारी पुरस्कार का। Okay, named after famous Hindi poet Bihari के ऊपर इसका नाम रखा गया है। Given every year for an outstanding work publish in the last ten years by a Rajasthani author in Hindi और राजस्थानी। तो देखिए दस सालों तक, पिछले दस सालों में जिसने बहुत अच्छा काम किया है, कोई भी राजस्थानी ऑथर हो जिसने हिंदी या राजस्थानी के लिए काम किया है तो उसमें यह अवार्ड दिया जाता है। कैश प्राइज मिलता है ढाई लाख रुपए का, ओके, एक पट्टिका और एक प्रशस्ति पत्र इसमें दिया जाता है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, which railway station has recently got the four star eat right station certificate. हाल ही में किस रेलवे स्टेशन को चार star eat right station certificate मिला है? करेक्ट आंसर है देखिए option C, Bhopal railway station. Okay, तो भोपाल रेलवे स्टेशन को दिया गया है। The food safety and standard association of India यानी कि FSSAI awarded Bhopal railway station a four star eat right station certification for providing high quality nutritious food to the passenger. ठीक है, अच्छा फूड इन्होंने प्रोवाइड किया, चार स्टार रेटिंग मिला। तो देखिए उसी को मिलेगा ना जो बिल्कुल भाई अच्छे न्यूट्रिशन के साथ जितने पैसेंजर्स हैं ना उनका पेट अच्छे से पाल पाए। ठीक है, ऐसे रिलेट करना है पाल तो यानी कि भोपाल, सो भोपाल रेलवे स्टेशन को दिया गया। ठीक है, बात हो रही है देखिए एफ एस एस आई, तो इसके चेयरपर्सन है राजेश भूषण, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? अरुण सिंघल। कब फाउंड हुआ? तो अगस्त 2011 में। हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका? तो न्यू दिल्ली में। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है, राइट। अगला क्वेश्चन देखिए, recently who will host the IBSA blind football women's Asian championship 2022। हाल ही में आईबीएसए ब्लाइंड फुटबॉल महिला एशियाई चैंपियनशिप 2022 की मेजबानी कौन करेगा? तो देखिए मेजबानी की है किसने? इंडिया ने मेजबानी की है किसकी? Blind football women's Asian championship की। ठीक है, ओके, तो देखिए ब्लाइंड फुटबॉल चैंपियनशिप हो रहा है। ओके, तो कौन इतना एक्सपर्ट है? इंडिया ही एक्सपर्ट है। तो आपको ऐसे याद रखना है, वुमेन की जो ब्लाइंड वुमेन्स है ना वो भी बहुत एक्सपर्ट है, तो इंडिया ने इसको होस्ट किया है। इनॉग्रेट किया है केरला के गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान ने। ओके, और ये फर्स्ट एडिशन था वुमेन्स एशिया या ओशियानिक चैंपियनशिप 2022 का ब्लाइंड फुटबॉल चैंपियनशिप। ठीक है, याद रखना है आपको कि ये पहला एडिशन है आईबीएसए यानी कि blind football women's Asian ocean championship 2022 का। कहाँ पे हुआ? कोची केरला में, इलेवेंथ November से लेके एटीन November 2022 तक। विनर कौन रहा देखिए वुमेन्स में? तो जापान वुमेन रही। ठीक है, जापान इसमें विनर रही, किसको डिफीट किया? तो इंडिया को ही हरा दिया। ठीक है, तो याद रखना है आपको होस्ट किसने किया पहली बार? इंडिया ने होस्ट किया पहली बार, ये वुमेन्स का हुआ है ब्लाइंड। ओके, जीता कौन? तो देखिए जापान जीता, हरा किसको दिया? तो इंडिया को हरा दिया। सो देखिए this is the first time in India that a para football event will have ten men's team and two women's team. तो पहली बार ऐसा हुआ कि पैरा फुटबॉल इवेंट में दस टीम मेंस की है एंड दो वुमेन्स की टीम थी। ठीक है, तो देखिए वुमेन्स का पहली बार हो रहा है। ओके, ध्यान रखना है आपको। और ये para football event is a qualifier to the world champion Birmingham 2022 and this Paris Paralympic 2024। Okay, तो देखिए ये जो पैरा फुटबॉल इवेंट होता है ये एक तरीके से ये क्वालिफाई होकर जाते हैं फिर इसमें जो वर्ल्ड चैंपियंस बर्मिंघम 2022 में जाते हैं। ओके, एंड पेरिस पैरालंपिक जो 2024 में होने वाला है, यहीं से क्वालिफाई होके जो टीम्स हैं वो जाएंगी। ओके, तो देखिए IBSA blind football women's Asia या ocean championship 2022 will be India's biggest para football event हुआ है इस बार का। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहली बार इंडिया में blind football women's Asian championship कहाँ पे हुई है, और ये याद रखना है आपको बिगेस्ट पैरा फुटबॉल इवेंट है कौन सा? IBSA blind football women's Asian championship. Okay, बहुत अच्छे से आपको ये क्वेश्चन याद रखना है, राइट।
Next question is which state has recently won the Responsible Tourism Global Award at the World Travel Mart? किस राज्य ने हाल ही में वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट में रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड जीता है? करेक्ट आंसर है केरला। अब देखिए रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड की बात हो रही है, ठीक है, तो रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म ग्लोबल अवार्ड कौन जीत पाएगा, है ना, जो जो टूरिस्ट है ना उनको अच्छे से हर जगह घुमाने लेके जा सके। ओके, तो हर जगह घुमाने लोग कैसे जाएंगे, ट्रेन से यानी कि रेल से, तो रेल यानी कि केरल, सो केरला हो जाएगा। Okay, so the Kerala tourism has bagged the prestigious responsible tourism global award at the World Travel Mart held in London. तो लंदन में ये हुआ था वर्ल्ड ट्रैवल मार्ट, इसमें केरला को यह अवार्ड दिया गया है। बात हो रही है देखिए केरला की, तो केरला के गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान, कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, चीफ मिनिस्टर कौन है तो पिनराई विजयन है, ठीक है, तो याद रखना है आपको। और केरला से रिलेटेड अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमने पीछे भी पढ़ा था, तो आप इसको फिर से रिवाइज कर सकते हैं। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, who has recently won the Doodle for Google 2022? हाल ही में गूगल 2022 के लिए डूडल किसने जीता है? करेक्ट आंसर है श्लोक मुखर्जी। ओके, तो देखिए लोग गूगल पे डूडल आपने देखा होगा, और ये वाला डूडल तो आपने जरूर देखा होगा फोन पे, तो कैसे आपको ध्यान रखना है ना, गूगल पे डूडल करते हैं लोग तो 22 यानी कि भाई, है ना, तो कहते हैं ना अरे भाई कुछ भी क्वेश्चन का आंसर देखना है गूगल कर लो, तो भाई गूगल कर लो, तो लोगों का आंसर बताता है ना गूगल, तो लोग यानी कि लोग श्लोक। ओके, तो श्लोक मुखर्जी जो है इन्होंने जीता है डूडल फॉर गूगल 2022 का। Okay, and I N R five thousand hundred college scholarship या फिर कॉलेज या जिस स्कूल में भी पढ़ाई कर रहे हैं उनको स्कॉलरशिप दी जाएगी। याद रखना है आपको, क्या नाम है इनका, श्लोक मुखर्जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state foundation day has been celebrated recently on fifteenth November? हाल ही में पंद्रह November को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो देखिए किस राज्य का, झारखंड का मनाया गया है। ओके, तो कैसे हमें याद रखना है पंद्रह November, तो देखिए झारखंड, झारखंड यानी कि झाड़ू, है ना, तो भाई देखो झाड़ू से पिटाई लगेगी अगर नंबर कम आएंगे, है ना, तो याद रखना है नंबर कम आए तो झाड़ू से पिटाई हुई, क्यों? क्योंकि भैया बस आधे ही नंबर लेके आया है। तो जैसे कहते हैं ना तैंतीस नंबर पासिंग होता है, तो तैंतीस का आप तीस रिलेट कर लीजिए कि बस पंद्रह ही नंबर आए हैं, फिर झाड़ू से भाई पिटाई लग रही है। तो पंद्रह November झाड़ू यानी कि झारखंड। ओके, सो पंद्रह November को सेलिब्रेट किया गया है रिसेंटली झारखंड का फाउंडेशन डे। ओके, तो देखिए Jharkhand was earlier a part of Bihar, Bihar का पार्ट था पहले ये, precisely it was then South Bihar, तो पहले बिहार का पार्ट था, साउथ बिहार का। ओके, अब बात हो रही है देखिए झारखंड की, तो रिसेंटली वर्स्ट पोजीशन आई है झारखंड की चाइल्ड मैरिज में, यानी कि चाइल्ड मैरिज सबसे ज़्यादा झारखंड में होती है। And Jharkhand become the third state with food security atlas, तो फूड सिक्योरिटी एटलस लॉन्च करने वाला झारखंड जो है थर्ड स्टेट बन चुका है। बात हो रही है झारखंड की, तो झारखंड की कैपिटल है रांची, झारखंड के चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन। ओके, एंड देखिए झारखंड की जो गवर्नर है वो कौन है, रमेश बायस। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए sixty one, who has Ghattamaneni Krishnan who passed away recently? तो घट्टामनेनी कृष्णन कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? करेक्ट आंसर है एक्टर थे, ठीक है। तो देखिए घट्टामनेनी लिखा है ना, तो घट्टामनेनी, ओके, तो देखिए घटा यानी कि बादल, तो बादल को देख देख के ना मन मन में कौन गाने गाते हैं, देखिए मन में कौन गाना गाता है, एक्टर वगैरह एक्टिंग करते हैं। बादल, बारिश हो रही है, घटा चल रही है, बढ़िया बढ़िया मौसम है, तो उन सारी चीज़ों को देख के मन में कौन गाना गाता है, तो एक्टर वगैरह ही एक्टिंग करते हैं, गाना गाते हैं, तो ये क्या थे, एक्टर थे, ठीक है। ऐसे आपको ध्यान रखना है, घट्टामनेनी कृष्णन जो थे एक्टर थे। ओके, अब देखिए रिसेंटली आर एल कश्यप जो है इनका भी निधन हुआ है, जो एक मैथमेटिशियंस थे। ओके, अब्बास मुंतासिर जो है इनकी भी डेथ हुई है, जो एक बास्केटबॉल प्लेयर थे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान रखना है आपको। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, which state government has recently imposed a complete ban on the display of weapons in song. हाल ही में किस राज्य सरकार ने गीतों में शस्त्रों के प्रदर्शन पर पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया है? करेक्ट आंसर है पंजाब, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। तो आपने पंजाबी सॉन्ग्स में देखा होगा कि गन्स का बहुत ज़्यादा यूज होता है, तो पंजाब ने इस पर बैन कर दिया, ठीक है, बढ़िया जॉब किया है, गन्स पे बैन कर दिया, ठीक है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, where has the fifty fifth national library week been celebrated recently. हाल ही में पचपनवा राष्ट्रीय पुस्तकालय सप्ताह कहाँ मनाया गया है? तो देखिए आंध्र प्रदेश में मनाया गया है, पचपनवा यानी कि fifty fifth national library week. तो देखिए लाइब्रेरी में क्या होता है, सब लोग शांति से अंदर बैठ के पढ़ाई करते हैं ना, तो अंदर आंध्र प्रदेश, अंदर आंध्र प्रदेश, ठीक है, सो आंध्र प्रदेश ने मनाया है। ओके, तो देखिए fifty fifth national library week जो है will be celebrated in all libraries of Andhra Pradesh from fourteen November 2022। Okay, तो देखिए इनॉग्रेट किया है तुम्मिलापल्ली काला क्षेत्रम ने by state minister Taneti Vanitha, Botcha Satyanarayanan and Jogi Ramesh ने। ओके, तो देखिए बात हो रही है तेलंगाना की, यानी कि तेलंगाना आंध्र प्रदेश की। ओके, तो देखिए central government has approved India first suspension bridge बना रही है, कौन से रिवर पे? कृष्णा रिवर पे, जो कनेक्ट करेगी तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश को, ठीक है। आंध्र प्रदेश की जो डांस है क्लासिकल वो कौन सा है? कुचिपुड़ी। तो ये बहुत क्वेश्चन पूछा जा रहा है आजकल एग्जाम में, तो याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who will given the Satyajit Ray life time award recently. हाल ही में Satyajit Ray life time award किसे दिया जाएगा? तो देखिए कार्लोस सोरा को दिया गया है Satyajit Ray life time award, ठीक है। तो देखिए सत्य की हमेशा जीत होती है और जो सत्य से हमेशा अपना लाइफ में पूरे अच्छे से काम करेगा, है ना, चाहे वो डायरेक्शन ही क्यों ना करे, है ना, तो डायरेक्शन करने के लिए ये बार बार क्या बोलते होंगे, कर लो भाई काम कर लो, है ना, सबको मोटिवेट भी करते होंगे और लाइफ टाइम इन्होंने बढ़िया काम किया, कर लो काम कर लो। सो कार्लोस सोरा, ओके, ऐसे आपको याद रखना है। ओके, तो देखिए ये एक स्पेनिश फिल्म मेकर है, ठीक है, तो इनको अवार्ड दिया जाएगा आई एफ एफ आई यानी कि international film festival of India, okay, यहाँ पर दिया जाएगा। कहाँ पे हो रहा है इस बार? तो गोवा में ही हो रहा है, नवंबर 20 से लेकर नवंबर 28 तक, ठीक है। तो ये हो चुका है और इनको ये अवार्ड भी मिल चुका है, ध्यान रखना है आपको। सिक्सटी फिफ्थ देखिए, who has top the recently release climate change performance index 2023। हाल ही में जारी जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में कितने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? करेक्ट आंसर है डेनमार्क, ठीक है। तो डेनमार्क ने शीर्ष स्थान इसमें प्राप्त किया है क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में। तो देखिए शीर्ष स्थान प्राप्त किया है लेकिन टॉप तो किया है लेकिन फर्स्ट नहीं आया है। तो देखिए क्लाइमेट आजकल बहुत ज़्यादा बिगड़ा हुआ है, तो किसी भी कंट्री ने टॉप नहीं किया क्योंकि किसी का भी क्लाइमेट इतना अच्छा नहीं है। Okay, so Denmark was ranked the best country and was ranked fourth, followed by Sweden जो फिफ्थ है, चिली जो है सिक्स्थ है, मोरक्को जो है सेवेंथ है और इंडिया की पोजीशन है इसमें एट्थ, ठीक है, 63 कंट्रीज में से। अब देखिए published by three environmental non governmental organisation, Green Watch, New Climate Institute and the Climate Action Network International. तो इन तीनों लोगों ने मिलकर, ठीक है, ये तीन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसने मिलकर ये क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स को रिलीज किया है। इंडिया की है देखिए 8 यानी कि हाथ, ठीक है। तो देखिए क्लाइमेट चेंज करने में यानी कि क्लाइमेट के परफॉर्मेंस को सही करना ना इंडिया के बस की बात नहीं है, है ना। तो इंडिया के हाथ में नहीं है कि वो क्लाइमेट को चेंज कर सके आप, तो हाथ में नहीं है हाथ आठ, तो कौन सी पोजीशन है इंडिया की? एट्थ पोजीशन है। इंडिया की पोजीशन आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और मेनली देखिए जितने भी इस टाइप के इंडेक्सेस होते हैं ना, तो डेनमार्क या स्विट्जरलैंड ही टॉप करता है। तो देखिए डेनमार्क ने इसमें टॉप किया है, फर्स्ट नहीं आया है लेकिन फोर्थ पोजीशन पे है, ठीक है, याद रखना है आपको। सिक्सटी सिक्स देखिए, who has recently inaugurated the Bengaluru tech summit. तो हाल ही में बेंगलुरु टेक समिट का उद्घाटन किसने किया है? तो देखिए नरेंद्र मोदी ने किया है बेंगलुरु टेक समिट का, ठीक है। So inaugurated by the prime minister Narendra Modi to silver jubilee edition of the Bengaluru tech summit 2022 virtually. तो वर्चुअली इसको संबोधित किया है समिट को। Okay, the inaugural function will also be attended by Naveen Tiwari, founded CEO of InMobi, India's first unicorn. तो इंडिया का जो फर्स्ट यूनिकॉर्न कंपनी है, ओके, इनमोबी, इसके जो सीईओ है यानी कि इसके जो फाउंडर हैं और सीईओ है नवीन तिवारी, इन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया है। Okay, for the first time startup belonging to states of the country are also participating in the Bengaluru tech summit. यानी कि सोलह स्टेट्स जो है वो भी इस बेंगलुरु टेक समिट में पार्टिसिपेट कर रही हैं। ओके, तो ये क्वेश्चन आपको याद रखना है। बेंगलुरु टेक समिट नरेंद्र मोदी ने इसको इनॉग्रेट किया है। कहाँ पे हो रहा है? तो देखिए बेंगलुरु में ही हो रहा है। कई सारी स्टेट्स ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया है। थीम क्या इस बार रखी गई है? तो टेक फॉर नेक्स्ट जनरेशन, ठीक है। तो नेक्स्ट जनरेशन के लिए जो टेक्नोलॉजी है उसके ऊपर बात की गई है, तो याद रखना है आपको बेंगलुरु टेक समिट। थीम क्या है इसकी? तो tech for next generation. Okay, 67 question is which state government has recently implemented the PESA act. हाल ही में किस राज्य ने पैसा अधिनियम लागू किया है? किसने? तो देखिए मध्य प्रदेश ने किया है। पैसा अधिनियम देखिए आखिर है क्या? So provision of PESA act article 244(1 के तहत ट्राइबल पॉलिसी है इंडिया की, यानी कि panchayat extension to schedule areas act 1996। तो देखिए पैसा अधिनियम का उद्देश्य क्या होता है कि देश में जो अनुसूचित क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए पारंपरिक ग्राम सभाओं के माध्यम से स्वशासन सुनिश्चित करना है, यानी कि to ensure self governance view the traditional Gram Sabha for people living in schedule areas in the country, right. PESA अधिनियम जो है देखिए जो अब मध्य प्रदेश में लागू किया जा रहा है, वन्य क्षेत्रों में सभी प्राकृतिक संसाधन के संबंध में नियमों और विनियमों पर निर्णय लेने के लिए ग्राम सभाओं को सशक्त करेगा ये एक्ट, ठीक है। So the PESA act which is now been implemented in Madhya Pradesh also will empower Gram Sabha to decide on rules and regulations regarding all natural resources in forest area, ठीक है। सो फॉरेस्ट एरिया में जितनी भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं, ओके, तो उससे रिलेटेड कुछ कदम उठाए जाएंगे, तो ग्राम सभाओं को भी इसमें इंक्लूड किया गया है पैसा एक्ट के थ्रू, ठीक है। तो अब कौन इसको लागू करने जा रहा है? तो मध्य प्रदेश भी लागू करने जा रहा है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, recently the India head of WhatsApp has resign, what is his name. तो देखिए भारत के जो व्हाट्सएप के प्रमुख थे उन्होंने रिजाइन कर दिया है। क्या नाम था इनका? अभिजीत बोस था, ठीक है। तो देखिए व्हाट्सएप आजकल लोग यही समझते हैं ना कि व्हाट्सएप बिल्कुल हमारा बॉस हो गया है ना, तो व्हाट्सएप आप लोगों से देखिए बॉस की तरह काम करवाता है, मैसेज करना है ना, तो एक तरीके से व्हाट्सएप आप पे बॉस की तरह काम कर रहा है, तो बॉस यानी कि अभिजीत बोस, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। सिक्सटी नाइन देखिए, which state has recently launch the world first drone mediated livestock vaccination service. किस राज्य ने हाल ही में दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थ वाली पशुधन टीकाकरण सेवा शुरू की है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए दुनिया की पहली यानी कि ड्रोन से, ड्रोन का यूज करके टीकाकरण किया जा रहा है, किसका? एनिमल्स का। किसने स्टार्ट किया? तो देखिए अरुणाचल प्रदेश ने, ठीक है। तो देखिए ड्रोन कौन चलाएगा? तो देखिए कोई इंसान ही चलाएगा, तो कोई इंसान यानी कि अरुणाचल, तो कौन सा स्टेट हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए नोएडा का एक स्टार्टअप टेक ईगल है, becomes world first to deliver vaccine for animal via drone in Arunachal Pradesh. तो देखिए अरुणाचल प्रदेश में जो नोएडा का एक टेक ईगल है, स्टार्टअप है, इसने वैक्सीन प्रोवाइड किया है ड्रोन के थ्रू अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो बात याद रखनी है आपकी, नोएडा का टेक स्टार्टअप है और कौन से स्टेट में पहला? तो अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश ब्रिगेडियर है B D Mishra, okay, has been given the additional charge of governor of Meghalaya. तो आपको ये भी बात रखनी है, अरुणाचल प्रदेश के जो गवर्नर है कौन? ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा, इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है governor of Meghalaya, okay. Next question देखिए, recently who has been appointed as the full time member of NITI Aayog. हाल ही में किसे नीति आयोग का पूर्णकालिक सदस्य नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है अरविंद विरमानी। अब देखिए फुल टाइम मेंबर की बात हो रही है, ओके। तो देखिए नीति आयोग में ना कई सारे लोग जो है फुल टाइम मेंबर पे हैं। तो देखिए जैसे कि V K Saraswat, Ramesh Chandra and V R Paul, okay. तो देखिए नीति आयोग किसकी जगह पे आया था? तो नीति आयोग आया था प्लानिंग कमीशन की जगह पे, ठीक है। चेयरमैन कौन है? देखिए तो पीएम नरेंद्र मोदी इसके चेयरमैन होते हैं। नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन है? तो सुमन बेरी है। एंड नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो परमेश्वरन अय्यर है, ठीक है। तो देखिए full time member of NITI Aayog किसको बनाया गया रिसेंटली? तो अरविंद विरमानी, और इनके साथ साथ V K Saraswat, Ramesh Chand and V K Paul भी हैं, ठीक है। और ये अपॉइंटमेंट्स नीति आयोग के वाइस चेयरमैन एंड नीति आयोग के सीईओ, ये भी आपको ध्यान रखना है, परमेश्वरन अय्यर, ठीक है। तो देखिए इसकी ट्रिक हम पढ़ चुके हैं, जिसकी ट्रिक हम पढ़ चुके हैं उसको हम बार बार नहीं पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो देखिए बहुत लंबी होने वाली है, क्योंकि आज हम एक ही वीडियो में Current affairs को कंप्लीट करने वाले हैं, ओके। तो ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, where has the Uttarakhand high court been shifted from Nainital recently? तो हाल ही में उत्तराखंड उच्च न्यायालय के नैनीताल से कहाँ स्थानांतरित कर दिया गया है? तो देखिए उत्तराखंड हाई कोर्ट का, ओके, इसको स्थानांतरित यानी कि शिफ्ट कर दिया गया है हल्द्वानी में, तो उत्तराखंड में ही है दोनों, ओके, नैनीताल और हल्द्वानी। तो देखिए उत्तराखंड ने क्यों शिफ्ट किया होगा? क्योंकि उसने सोचा होगा यार जल्दी से काम नहीं हो पा रहा है, हमें हल्दी हल्दी काम करना है, जल्दी जल्दी काम करना है, इसलिए हाई कोर्ट के डिसीजन जल्दी हो हल्दी हो, तो हल्द्वानी जल्दी सेलेक्ट कर दिया हमने हल्दी को, ठीक है। बात हो रही है देखिए उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड के जज कौन है इस टाइम प्रेजेंट में? उत्तराखंड हाई कोर्ट के इस टाइम चीफ जस्टिस कौन है? तो ऑनरेबल जस्टिस विपिन संघाई, ओके। उत्तराखंड के गवर्नर है गुरमीत सिंह, उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर है पुष्कर सिंह धामी, ओके। और उत्तराखंड की पॉपुलेशन है 1.01 करोड़ 2022 तक, ओके। उत्तराखंड की कैपिटल है देखिए देहरादून विंटर में एंड गैरीसेन है समर में, तो ये कैपिटल भी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, राइट। अब बात हो रही है देखिए उत्तराखंड की, तो रिसेंटली उत्तराखंड की जो स्कीम्स है इसे हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो देखिए मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना उत्तराखंड, हंस जल धारा योजना Uttarakhand, integrated model agriculture village scheme यानी कि एकीकृत आदर्श कृषि ग्राम योजना उत्तराखंड, सीएम उद्यमान खिलाड़ी उन्नयन योजना, हिम प्रहरी scheme, E F I R service, 1064 anti corruption application, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना उत्तराखंड सेकंड प्लेस पे आया है इन ब्लड डोनेशन अमृत महोत्सव में, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखना है। Next question is who has recently become the first Indian to be elected in the athlete commission of I T T F.
यानी कि इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन में किसको पहला इंडियन कौन है जिसको इलेक्ट किया गया है एथलीट कमीशन में? तो याद रखना है आपको शरद कमल। ओके, तो देखिए शरद कमल जो है ये first Indian to win table tennis gold at Commonwealth Games. तो ये पहले प्लेयर भी बने थे जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में यानी कि टेबल टेनिस में गोल्ड जीता था। क्या नाम है इनका? अचंता शरद कमल। ओके, तो इनको इलेक्ट किया गया है athlete commission of international table tennis federation में। बात हो रही है देखिए इंटरनेशनल टेबल टेनिस फेडरेशन की। So it is the governing body of table tennis in the world which was set up in 1926, right. It is responsible for the organisation of international table tennis including world cup, right. तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको याद रखना है। किसको बनाया गया है? तो देखिए शरद कमल को, क्योंकि ये टेनिस से रिलेटेड है। ओके, सो पहला इंडियन किसको अपॉइंट किया गया? शरद कमल को ही अपॉइंट किया गया, ठीक है। तो देखिए शरद कमल, तो देखिए इन्होंने कमाल का खेला इसलिए टेबल टेनिस का इनको ही अपॉइंट किया गया, तो शरद कमल, तो ध्यान रखना है आपको। ओके, 73 क्वेश्चन देखिए, which country has recently become the second largest producer of crude steel? कौन सा देश हाल ही में क्रूड स्टील का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है? करेक्ट आंसर है इंडिया। तो देखिए क्रूड ऑयल की बात हो रही है, क्रूड स्टील की बात हो रही है, ठीक है। तो कौन बन गया है इसका उत्पादक? इंडिया ही बन गया है, ठीक है, क्रूड स्टील। अब देखिए स्टील वगैरह कौन सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहा है इस टाइम? तो इंडिया कर रहा है, क्योंकि नए नए डेवलपमेंट हो रहे हैं ना इंडिया में, नई नई फैक्ट्रीज बन रही है, मल्टी मॉडल बन रहा है, तो स्टील यानी कि इंडिया ही इसमें सेकंड पोजीशन पे आ गया, ठीक है। इसको पीछे करके तो देखिए जापान को पीछे कर दिया है। ओके, तो देखिए टॉप पे है चाइना, सेकंड पे है इंडिया, जापान को पीछे कर दिया है, याद रखना है आपको। ओके, और थर्ड पे आ गया जापान, फोर्थ पे यूएसए एंड फिफ्थ पे साउथ कोरिया, राइट। नेक्स्ट देखिए 74 question, which state chief minister has recently announce 6 hitech city? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में 6 हाईटेक शहरों की घोषणा की है? करेक्ट आंसर है देखिए कर्नाटका। ओके, तो देखिए कर्नाटका ने कहा है कि वो 6 हाईटेक सिटीज बनाने जा रहा है। तो अभी हमने पीछे ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन पढ़ा था ना बेंगलुरु टेक समिट का, जिसको नरेंद्र मोदी ने वर्चुअली इनॉग्रेट किया था, ठीक है। तो देखिए इसी समिट में बात की गई है कि 6 हाईटेक सिटीज बनाई जाएगी कालाबुरगई, मैसूरू, मंगलुरु, हुबली, धारवाड़ एंड बेंगलुरु रीजन्स में, ठीक है। और देखिए इसलिए बनाने की और बात की जा रही क्योंकि बेंगलुरु का जो नाम है इंडिया का सिलिकॉन वैली, ओके, तो इसको और तरीके से निखारने के लिए ये 6 हाईटेक सिटीज बनाने की बात की गई है इस समिट में। ओके, कौन बनाएगा? कर्नाटका, बेंगलुरु। सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, where has the second edition of North East Olympic Games conducted recently? अब देखिए नॉर्थ ईस्ट का सेकंड एडिशन कहाँ पे हुआ है? तो शिलोंग में हुआ है, ठीक है, याद रखना है आपको। फर्स्ट एडिशन देखिए हुआ था मणिपुर में 2018 में एंड सेकंड एडिशन हो रहा है देखिए नॉर्थ ईस्ट का शिलोंग में। तो कैसे आप याद रखोगे? तो देखिए नॉर्थ ईस्ट अगर आपको जाना है गेम्स खेलने, ओके, तो दो ही आपके पास रास्ते हैं, वो भी कैसे हैं? लॉन्ग रास्ते हैं, यानी कि सो लॉन्ग रास्ते हैं। नॉर्थ ईस्ट अगर आपको जाना है ओलंपिक का गेम खेलने तो दो लॉन्ग रास्ते हैं, यानी कि सो लॉन्ग सो शिलोंग, ठीक है। तो शिलोंग यानी कि मेघालय में इस बार कंडक्ट किया गया है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। विनर कौन रहा? तो देखिए मणिपुर रहा, emerged as the overall team champion with a total of 240 medals, ठीक है। सेकंड पे कौन रहा? आसाम 203 मेडल्स के साथ। थर्ड पे कौन रहा? अरुणाचल प्रदेश 112 मेडल्स के साथ, ठीक है।
याद रखना है आपको। और थर्ड एडिशन देखिए कहाँ पे होने वाला है, तो ये नागालैंड में होगा, तो बहुत अच्छे से याद रखिए। देखिए मणिपुर में हुआ, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट की बात हो रही है, मणिपुर में हुआ था पहला, दूसरा हुआ कहाँ पे देखिए मेघालय में, एम एम में, और देखिए थर्ड कहाँ पे होने वाला है तो एन में होने वाला है, तो एम एन, तो आप एम एन से याद रखिए, एम दो बार एम में हो चुका, और तीसरा कहाँ पे होने वाला है तो एन में होने वाला है, यानी कि नागालैंड में, ठीक है, याद रखना है आपको। 76 देखिए, at which place in the world first Vedic clock be installed recently, हाल ही में विश्व की प्रथम वैदिक घड़ी किस स्थान पर स्थापित की गई है? तो देखिए वैदिक घड़ी की बात हो रही है तो स्थापित की गई है देखिए उज्जैन में, है ना। तो देखिए वैदिक घड़ी यानी कि वेद, और वेद वगैरह ना बहुत पहले हमें जानकारी प्रोवाइड करते थे, यानी कि वेदों से बहुत जानकारी मिलती है, बहुत जान, तो बहुत जान यानी कि जैन उज्जैन, ओके। तो उज्जैन में इसको स्थापित किया गया है, इनॉग्रेट किया है मध्य प्रदेश के एजुकेशन मिनिस्टर मोहन यादव ने, ओके। कहाँ पे इसका फाउंडेशन डाला गया है तो वर्ल्ड का first Vedic clock at 300 year old Jivaji observatory in Ujjain Madhya Pradesh में, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको, मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है भोपाल, और इसके सीएम कौन है तो शिवराज सिंह चौहान, ओके। 77 क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as the chairman of the national pension system trust recently, हाल ही में राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर है सूरज भान, ठीक है। नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट की बात हो रही है, ओके। तो देखिए पेंशन ना अब सबको तो मिल नहीं रही है, है ना, तो कई जगह स्टेट्स में जो है पेंशन को बंद कर दी गई है। तो बस कैसे आपको याद रखना है ना कि अगर पेंशन मिलेगा सही टाइम पे, है ना, तो बुढ़ापे में अगर पेंशन मिलेगा तो ज़िंदगी अच्छे से गुजर जाएगी ना। तो देखिए ज़िंदगी अच्छे से गुजर जाएगी, है ना, और इंसान जो है बुढ़ापे में भी राज कर पाएगा। तो राज सूरज, ऐसे ही आपको याद रखना है, राज सूरज। तो सूरज भान जो है इनको अपॉइंट किया गया है नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट का न्यू चेयरमैन, ओके। तो और इसको किसने अपॉइंट किया है तो देखिए पीआरडीए यानी कि pension fund regulatory and development authority की तरफ से इनको अपॉइंट किया गया है, ठीक है। बात हो रही है देखिए pension fund regulatory authority of India, तो ये फाउंड हुआ था 23 अगस्त 2003 को, राइट। हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। इसके चेयरपर्सन कौन है तो बन गए हैं अब सूरज भान, ठीक है। तो इसी की तरफ से इनको अपॉइंट किया गया है, कौन बन गए हैं सूरज भान, तो याद रखना है आपको, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए, recently doctor C V Anand Bose has been appointed as the governor of which state, हाल ही में सी वी आनंद बोस को किस राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया गया है तो वेस्ट बंगाल का, ठीक है। अब देखिए गवर्नर ही अपॉइंट किया जाएगा क्योंकि सीएम तो कौन है ममता बनर्जी है, ठीक है। तो देखिए आनंद बोस लिखा है ना यहाँ पे, तो देखिए सी वी आनंद बोस। तो आप देखिए कहीं जॉब पे जा रहे हो ना, या आप कहीं जॉब कर रहे हो तो आपका बॉस क्या कह रहा है, देखो तुम्हें फिर से अपना सीवी देना पड़ेगा। तो आप अपना बॉस को सीवी देने के लिए बिल्कुल बेस्ट सीवी बना के लाओगे ना, तो सीवी बना के लाओगे करिकुलम वीटा, तो बेस्ट यानी कि West Bengal, okay. So West Bengal जो है सीवी आनंद बोस को अपॉइंट किया गया है वेस्ट बंगाल का न्यू गवर्नर, याद रखना है आपको, इंपॉर्टेंट है, ओके। अब देखिए प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने इनको अपॉइंट किया गया है। चीफ मिनिस्टर कौन है ममता बनर्जी है। चीफ जस्टिस कौन है कलकत्ता हाई कोर्ट के, तो देखिए प्रकाश श्रीवास्तव है, ठीक है।
एंड देखिए West Bengal and Andaman and Nicobar island come under its jurisdiction. Okay, so Paschim Bengal और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है इसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको बहुत अच्छे से याद रखना है, ठीक है। बात हो रही है देखिए किसकी, वेस्ट बंगाल कोलकाता की। तो रिसेंटली इंडिया का first under water metro inaugurate किया गया था कोलकाता में, राइट। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो की मेजबानी कोलकाता ने की थी। पश्चिम बंगाल में विश्वविद्यालय के कुलपति के रूप में अब मुख्यमंत्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया गया था। West Bengal won Skoch award in field of education. Skoch award मिला था किसको रिसेंटली, किसे, वेस्ट बंगाल को एजुकेशन के फील्ड में। ढोल उत्सव बनाया गया था वेस्ट बंगाल में। वर्ल्ड का लार्जेस्ट रिलीजियस मॉन्यूमेंट वैदिक प्लानिटेरियम जो है, जो एक टेम्पल है, इसको वेस्ट बंगाल में इनॉग्रेट किया जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where has the eighth Norway India joint working group maritime meeting been held recently. हाल ही में आठवीं नॉर्वे भारत संयुक्त कार्य समुद्र बैठक कहाँ आयोजित की गई है? तो देखिए आठवीं नॉर्वे इंडिया की वर्किंग एक मीटिंग है, किससे रिलेटेड, समुद्र से रिलेटेड। ओके, तो ये ऑर्गेनाइज किया गया है देखिए मुंबई में। अब देखिए आठ आठ रास्ते हैं, नॉर्वे लिखा है तो नॉर्वे यानी कि वे, ओके, आठ आठ रास्ते हैं कहाँ पर, मुंबई में। क्यों भाई? क्योंकि मुंबई है बहुत बड़ा, तो यहीं पे आठ आठ रास्ते हैं और इंसान कंफ्यूज हो जाता है, ठीक है। तो आठ वे यानी कि नॉर्वे कहाँ पे हुआ है, मुंबई में। ओके, तो ध्यान रखना है आपको मुंबई में, राइट। एडिशन हुआ है एट्थ, कहाँ पर, मुंबई में। Discussion was held on the use of alternative fuels like green ammonia and hydrogen for futuristic shipping, ठीक है। तो अमोनिया एंड जो ग्रीन अमोनिया हाइड्रोजन है इससे रिलेटेड इस पर डिस्कशन किया गया है। ओके, एंड on Norway India cooperation a green maritime future, और नॉर्वे और इंडिया का जो फ्यूचर है ग्रीन मैरीटाइम पे वो बढ़िया हो, तो इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिस्कशन किए गए हैं, ठीक है। The seventh J W G on maritime was held in Oslo Norway in November 2019। Seventh जो हुआ था वो नॉर्वे में हुआ था, ओके, तो याद रखना है आपको। और एट्थ कहाँ पे हुआ, तो मुंबई में हुआ, नॉर्वे के साथ ही, ठीक है। कैपिटल है नॉर्वे की ऑस्लो, करेंसी है नॉर्वेजियन क्रोन। प्राइम मिनिस्टर कौन है प्रेजेंस में, तो जोनस गहर स्टोर है नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, from where ISRO has successfully launch the first private rocket recently. तो इसरो ने पहला प्राइवेट रॉकेट कहाँ से लॉन्च किया है, तो देखिए श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से ही लॉन्च होता है, वहीं से किया है। तो देखिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, क्योंकि इसरो का फर्स्ट प्राइवेट रॉकेट है, प्राइवेट रॉकेट है तो किसी प्राइवेट कंपनी ने बनाया होगा, ठीक है। ओके, तो नाम क्या है इसका, विक्रम एस रॉकेट है। ओके, श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया है, डेवलप किया है हैदराबाद की based startup Skyroot Aerospace private limited ने। ओके, पीक एल्टीट्यूड है इसका 89.5 kilometres. Vikram S rocket splash into the Bay of Bengal. The mission was title Prarambh, और इस मिशन का नाम क्या रखा गया है, प्रारंभ नाम रखा गया है, यानी कि पहली प्राइवेट रॉकेट जो है जिसको श्री हरिकोटा से लॉन्च किया गया है, इसका टेस्ट किया गया है, और ये जाके कहाँ पे गिरी है, ठीक है, कहाँ पे ये टेस्ट होने के बाद गिरी, बे ऑफ बंगाल में गिरी। क्या नाम रखा गया इसका, ओके, इसके स्टार्ट होने का प्रारंभ नाम रखा गया है। बात हो रही है देखिए इसरो की, तो इसरो कब फाउंड हुआ था, 15 अगस्त 1969 को। हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका, बेंगलुरु में। इसरो का ओल्ड नेम क्या था, तो इनको स्पार, ठीक है, तो इनको स्पार, तो इस पार भेजता है ना, उस पार भेजता है, इस पार से उस पार भेजता है, तो इनको स्पार था पहले इसरो का नाम। चेयरमैन कौन है प्रेजेंट में, तो श्री एस सोमनाथ है, ठीक है। सोम को रॉकेट लॉन्च करते हैं तो श्री एस सोमनाथ, राइट।
81 question is who among the following has been elected in IEO athlete commission. तो हाल ही में किसे आईईओ के एथलीट आयोग में चुना गया है? तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखिए Mary Kom is the correct answer. तो देखिए Olympic medalist MC Mary Kom, PV Sindhu, Mirabai Chanu, Gagan Narang were among 10 eminent sports person जो है इनको इलेक्ट किया गया है member of Indian Olympic Association के एथलीट कमीशन के मेंबर्स में, ठीक है। बात हो रही है देखिए इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन में, तो ये 1927 में फाउंड हुआ था, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। अब देखिए यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है, ठीक है, कि November में अभी अपॉइंट किया गया है पीटी उषा को as a first women president of Indian Olympic Association, ठीक है। तो ये देखिए एक एशियन गेम्स गोल्ड मेडलिस्ट थी और 1984 ओलंपिक 400 मीटर के हर्डल्स के फाइनल में इन्होंने फोर्थ प्लेस में फिनिश किया था, ठीक है। तो इनको बनाया गया है first women president of Indian Olympic Association का। कमीशन में तो इन लोगों को अपॉइंट किया गया है, बट प्रेसिडेंट बनाया गया है पीटी उषा को, ठीक है। So first women president of Indian Olympic Association is PT Usha. तो ये बात आपको याद रखनी है ओलंपिक एसोसिएशन में, ओके। तो उषा, तो देखिए इन्होंने जब ओलंपिक में पार्टिसिपेट किया होगा तो सबको इनसे बहुत आस होगी ना, तो आशा उषा, ओके। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है, इनको ही अपॉइंट किया गया है। 82 क्वेश्चन देखिए, which state forest department has recently introduced India's first elephant death audit framework. किस राज्य ने वन विभाग में हाल ही में भारत का पहला एलिफेंट और डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया है? तो देखिए बहुत सारे एलिफेंट है ना, आजकल इनकी डेथ हो जा रही है, तो इनके आसपास वनों के आसपास अगर कोई रोड है तो रोड पे आ जाते हैं या तो इनका शिकार कर दिया जाता है, ठीक है। तो आजकल एलिफेंट से मिलना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है, तो मिलना से ही आपको याद रखना है मिल यानी कि तमिल। सो तमिलनाडु ने इसको स्टार्ट किया गया है, तमिलनाडु ने स्टार्ट किया है इंडिया का first elephant death audit framework, ठीक है। सो ये पूरी कंट्री का फर्स्ट इनिशिएटिव है। एम क्या है इसका? To collect mortality assessment data with high quality and credibility through a transparent process. बिल्कुल पारदर्शिता के साथ कितनी डेथ हो रही है, क्या मॉर्टेलिटी रेट है, इसको नोट करना, ओके, इसका एक डाटा तैयार करना किसने स्टार्ट किया है, तो तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने इसको स्टार्ट किया है। बात हो रही है देखिए तमिलनाडु की, तो हमने इसको अभी पढ़ा था कि जल जीवन मिशन टारगेट में, ओके, ये पहला स्टेट है जिसने जल जीवन मिशन टारगेट को अचीव किया है। कौन सा स्टेट? तमिलनाडु ने, ओके। अब हम पढ़ने जा रहे हैं कुछ बुक्स के बारे में। तो Nalanda until we met again, Gautam Bora ने इसको ऑथराइज किया है। तो देखिए नालंदा यानी कि नालंदा यूनिवर्सिटी, तो नालंदा यूनिवर्सिटी में अगर पढ़ने जाएंगे तो क्या हो जाएंगे भाई, बोर हो जाएंगे। तो Gautam Bora, okay. Winning the inner battle, इसको ऑथर किया है शेन वॉटसन ने, इसको हमने पीछे भी पढ़ा था। बुक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया, तो रेनी नाबा, इसे भी हमने पढ़ा था। The Corbett papers, Akshay Shah and Stephen Alter compile and edited a new book, इसे भी हमने पढ़ा था। Modi at the rate 20, dreams met delivery and heartfelt the legacy of faith, इसको रिलीज किया है minister of state for skill development and entrepreneurship Rajeev Chandrasekhar Dubai में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ये जो बुक्स हैं November की इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना है, राइट। अगला देखिए 83 question, recently the tenure of ED directorate S K Mishra has been extended for how many years. तो हाल ही में ईडी निदेशक एस के मिश्रा जो है इनका कार्यकाल कितने साल तक बढ़ा दिया गया है, तो एक साल तक बढ़ा दिया गया है, ठीक है। तो देखिए ईडी आपने बहुत सुना होगा न्यूज़ में, इस एक्टर को बुलाया है ईडी ने, इसकी जांच करेगी, ठीक है। तो देखिए ईडी का काम क्या होता है, यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, तो मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती है ना, तो इसका इन्वेस्टिगेशन किया जाता है, ओके।
बात हो रही है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की, तो देखिए इसका ओरिजिन होता है फर्स्ट मई 1956 को, when an enforcement unit was formed in the department of economic affair for handling exchange control laws violation under foreign exchange regulation act FERA 1947 के तहत, ठीक है। The directorate of enforcement is a multi disciplinary organisation mandated with investigation of offences of money laundering and violation of foreign exchange laws, ठीक है। तो फॉरेन एक्सचेंज लॉ से रिलेटेड या मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड अगर कोई दिक्कत होती है तो ईडी इसकी जांच पड़ताल करता है, ठीक है। It function under the department of revenue of ministry of finance. तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के रेवेन्यू डिपार्टमेंट में के तहत ये काम करता है ईडी। तो कौन है इसके, देखिए कौन है इसके अध्यक्ष जिनको अपॉइंट कर दिया गया है फिर से एक साल तक, तो क्या नाम है इनका, एस के मिश्रा, ओके। तो एस के मिश्रा जो है ईडी के निदेशक। तो कैसे आप याद रखेंगे कि डायरेक्टर कौन है ईडी के, तो देखिए एस के मिश्रा, ठीक है। तो देखिए कोई भी जो मिलावट वगैरह होती है मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड, है ना, तो मिलावट यानी कि मिश्र, सो इसकी ये जांच पड़ताल करते हैं, तो एस के मिश्रा, ऐसे आपको ध्यान रखना है, enforcement directorate, okay. Next question is which state government has recently relaunch the Kanti Velugu Yojana. किस राज्य सरकार ने हाल ही में कांति वेलुगु योजना को फिर से शुरू किया है? करेक्ट आंसर है देखिए तेलंगाना, ओके। कांति वेलुगु योजना देखिए आखिर है क्या, तो ये रिलेटेड है किससे, फ्री आई चेकअप से, सर्जरी से आंखों की, ठीक है, आंखों की सर्जरी से, स्पेक्टिकल्स प्रोवाइड करने से रिलेटेड है, ओके। तो जितनी भी ज़रूरतमंद जो लोग हैं अगर उनको आंखों की कोई प्रॉब्लम होती है तो उससे रिलेटेड ये योजना है जिसको फिर से रीलॉन्च कर दिया गया है, कांति वेलुगु योजना तेलंगाना। अब देखिए यहाँ पे कांति लिखा है, कांति यानी कि कांताबाई, और कांताबाई भाई क्या करती है, खाना बनाती है किसमें, तेल में, तो तेलंगाना, ओके। अब ये जो स्कीम है ना देखिए ये पहली बार अगस्त 15 2018 में लॉन्च की गई थी, जिसमें बेनिफिटेड हुए थे कितने लोग, तो 23.43 लाख पीपल जो है वो इससे बेनिफिटेड हुए थे। कितना कॉस्ट पड़ा था, तो 200 करोड़ इसकी कॉस्ट लगी थी, ठीक है। बात हो रही है देखिए तेलंगाना की, तो तेलंगाना जो है वो 28 स्टेट बना था जब ये आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था, ठीक है। और Hyderabad will be made the joint capital of Telangana and Andhra Pradesh for 10 years. 2 जून 2014 को तेलंगाना का गठन हुआ था, ठीक है। और हैदराबाद जो है ये बोथ आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना की कैपिटल रहने वाली है 10 सालों तक, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। अगला देखिए, which state chief minister has recently launch Amar Sarkar portal. हाल ही में किस राज्य सरकार ने, मुख्यमंत्री ने अमर सरकार पोर्टल लॉन्च किया है? तो देखिए त्रिपुरा ने लॉन्च किया है अमर सरकार, ठीक है। तो देखिए आजकल सरकार यही चाहती है ना कि हम अमर हो जाएं, बाकी जनता जाए तेल लेने, है ना। तो जो गवर्नमेंट है वो यही चाहती है कि हम पूरी तरीके से भाई अमर हो जाए, बाद में हम देखेंगे जनता और उनकी प्रॉब्लम्स। तो पूरा यानी कि त्रिपुरा, ठीक है, तो त्रिपुरा हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका अमर सरकार पोर्टल का, तो देखिए to ensure all central and state sponsored scheme reach every door step and law. तो जितनी भी central and state sponsored scheme है वो हर एक इंसान तक पहुंच पाए, इसलिए ये स्कीम जो है इसको लॉन्च किया गया, ये जो पोर्टल है, okay. To act as a bridge between people and the government, तो गवर्नमेंट एंड पीपल के बीच में एज अ ब्रिज ये काम करने वाला है। बात हो रही है त्रिपुरा की, कैपिटल है अगरतला, चीफ मिनिस्टर है मनिक सरकार, गवर्नर कौन है सत्यदेव नारायण आर्य, ठीक है। चीफ मिनिस्टर जो है त्रिपुरा के and doctor Manik Saha along with education minister Ratan Lal Nath, okay, इन्होंने इनॉग्रेट किया था first government English medium college in Tripura, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि त्रिपुरा में पहला गवर्नमेंट इंग्लिश मीडियम लॉन्च हुआ था कहाँ पर, त्रिपुरा में, ओके। तो त्रिपुरा की जो गवर्नमेंट है इसने पहला कॉलेज लॉन्च किया है कहाँ पे? त्रिपुरा में। किसकी मदद से? एजुकेशन मिनिस्टर के साथ, ठीक है। ध्यान रखना है आपको ये पॉइंट, ओके। इसको हमने प्रीवियस Current Affairs में पढ़ा था। अगला क्वेश्चन देखिए, who has recently become the youngest ATP player in the world. हाल ही में विश्व का सबसे कम उम्र का एटीपी खिलाड़ी कौन बने हैं, यानी कि एसोसिएशन ऑफ टेनिस प्रोफेशनल। तो देखिए कार्लोस अल्काराज़ को आपने पढ़ा भी होगा, यूएस ओपन जो हुआ था 2022 में, इसके ये विनर थे, ठीक है। कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्पेन को बिलोंग करते हैं। Become the youngest year and ATP world number one player बन गए हैं। टीनेजर है, अभी सिर्फ ये 19 साल के हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपको क्या नाम है इनका, तो कार्लोस अल्काराज़, ठीक है, Carlos Alcaraz, right. Next question is where will be the thirty fourth sub junior under thirteen national badminton championship 2020 be held recently. हाल ही में चौंतीसवीं सब जूनियर अंडर 19 राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 कहाँ आयोजित की जाएगी? तो देखिए कहाँ आयोजित की गई, तो लखनऊ में, ठीक है। याद रखना है आपको क्या है, thirty fourth sub junior under thirteen national badminton championship. तो नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप है अंडर 13 बच्चों की, कहाँ पर? लखनऊ में। तो अंडर 13 में वही अच्छा खेल पाएगा ना जो बचपन से भाई प्रैक्टिस कर रहा होगा, लक बढ़िया होगा, तो लक यानी कि लखनऊ। तो अंडर 13 नेशनल बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 कहाँ पे हुआ है? तो लखनऊ में हुआ है, याद रखना है आपको। और वो भी कहाँ पे? तो बाबू बनारसी दास यूपी बैडमिंटन एकेडमी में। बहुत अच्छे से आपको ये पॉइंट भी याद रखना है, राइट। 88 क्वेश्चन देखिए, where has the twenty second FIFA football world cup held. हाल ही में 22वां फीफा फुटबॉल विश्व कप कहाँ शुरू हुआ है? तो देखिए अभी तक ये चल रहा है विश्व कप, कहाँ पे शुरू हुआ है? तो दोहा कतर में, ओके। तो will be held in Qatar, यानी कि कतर में चल रहा है। फ्रॉम 20 नवंबर टू 18 दिसंबर तक अभी ये चलेगा। It is the first time that an Arab country will host the tournament. It is the second world cup to be held in Asia and after the 2002 world cup which was jointly hosted by Japan and South Korea, ठीक है। तो ये सेकंड वर्ल्ड कप है जो किसी एशिया में हो रहा है 2002 के बाद। इससे पहले ज्वाइंटली होस्ट किया था इसको जापान और साउथ कोरिया ने, ठीक है। 20 नवंबर से 18 दिसंबर तक चल रहा है ये, अभी 18 दिसंबर तक ये चलेगा। फीफा की बात हो रही है तो फीफा के प्रेसिडेंट कौन है? देखिए गियानी इन्फेंटिनो। फीफा कब फाउंड हुआ था? तो 21 मई 1904 को। हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका? तो स्विट्जरलैंड में है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, ठीक है। फर्स्ट फीफा गेम जो है मैन का वो हुआ था 1993 में। तो बहुत आजकल ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पहली बार फीफा या पहली बार ये गेम कब हुआ, ठीक है। अभी एसएससी के एग्जाम में यहाँ से बहुत क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो अब हर गेम से रिलेटेड हम इसको भी देखने वाले हैं क्योंकि फीफा है इंपॉर्टेंट। तो पहली बार खेला गया था इसको 1993 में, ठीक है, याद रखना है आपको ये पॉइंट, राइट। अब देखिए इंपॉर्टेंट फीफा से रिलेटेड जो टूर्नामेंट हुए हैं या आगे होने वाले हैं इसे हम देख लेते हैं। तो देखिए फीफा वर्ल्ड कप 2022 कतर में चल रहा है 32 टीम्स के साथ। 2000 जब 26 में होगा तो 48 टीम्स पार्टिसिपेट करेंगी। होस्ट करेगा इसको कनाडा, मैक्सिको एंड यूएसए मिलके, okay. Under 20 women's world cup 2022 Costa Rica में हुआ। अंडर 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप 2022 ये इंडिया में हुआ है, ठीक है। अंडर 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 ये होगा ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड में, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है बहुत अच्छे से। नेक्स्ट है देखिए, who has top the recently release network readiness index 2022। हाल ही में जारी नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022 में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? करेक्ट आंसर है देखिए America, okay. So network readiness index 2022 में इंडिया की रैंक है देखिए सिक्सटी फर्स्ट, टॉप पे है कौन? अमेरिका, ठीक है। तो एनआरआई 2022 के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यूएस बेस्ड पोर्टुलेंस इंस्टीट्यूट ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। यूनाइटेड स्टेट है फर्स्ट पे, सेकंड पे है सिंगापुर, स्वीडन है देखिए थर्ड पोजीशन पे, ठीक है। Based on their performance in four areas, technology, people, governance and impact, तो इसके बेसिस पे ये रैंकिंग दी जाती है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स 2022, ठीक है। तो देखिए रेडीनेस लिखा है तो सबसे ज़्यादा रेडी होने में कौन टाइम लगाते हैं, तो भैया जो अमीर लोग होते हैं वो टाइम लगाते हैं, मस्त तैयार व्यार होकर कहीं भी जाते हैं ना, तो अमीर अमेरिका, ठीक है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। इंडिया की रैंक है देखिए कौन सी इसमें, तो इंडिया की है सिक्सटी फर्स्ट पोजीशन, ठीक है, ध्यान रखना है आपको इंडिया की पोजीशन कितनी है, सिक्सटी फर्स्ट, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखिएगा इकसठ, यानी कि एक साथ अगर कई सारे काम दे दिए ना इंडिया को करने के लिए कि जल्दी से रेडी करो, तो भाई जल्दी तो नहीं कर पाएगी, है ना। तो ऐसे आपको बस ध्यान रखना है याद करने के लिए कि जल्दी नहीं कर पाएगी अगर एक साथ काम दे दिए तो, एक साथ इकसठ, ओके, तो इकसठ पोजीशन मिली है इंडिया को। 90 क्वेश्चन देखिए, where was the first Unani medicine regional centre of North East inaugurated recently. हाल ही में उत्तर पूर्व के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है, तो देखिए सिलचर असम में किया गया है। यूनानी मेडिसिन की बात हो रही है तो देखिए यूनानी मेडिसिन रीजनल सेंटर बनाया गया ताकि सबका उपचार हो सके, तो उपचार सिलचर, तो सिलचर आसाम में, ठीक है, याद रखना है आपको। तो देखिए in the North East region of India inaugurated Silchar town of Assam, inaugurated by union AYUSH minister Sarbananda Sonowal ने इसको इनॉग्रेट किया है। देखिए यूनानी मेडिसिन जो है इसको यूनानी टिब या अरेबियन मेडिसिन या इस्लामिक मेडिसिन भी कहा जाता है। एक ट्रेडिशनल सिस्टम है healing and health maintenance observed in South Asia का, ठीक है, याद रखना है आपको। बात हो रही है देखिए आसाम की, तो आसाम राज्य सरकार ने विद्यारथ स्कूल ऑफ व्हील्स परियोजना शुरू की थी। पवन कुमार बोरठाकुर असम के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं। मुख्यमंत्री ने 1000 मॉडल आंगनवाड़ी केंद्रों का शुभारंभ किया था। दूसरा वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय रेंजर पुरस्कार 2022 औरंग नेशनल पार्क को दिया गया था। औरंग नेशनल पार्क कहाँ है, तो असम में है, ठीक है, याद रखना है आपको ये सारे इनिशिएटिव असम के। 91 question is which state chief minister has recently launched the chief minister education award scheme. हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना शुरू की है? करेक्ट आंसर है देखिए उड़ीसा, ओके। तो to encourage healthy competition between the state schools and also recognise excellence in education, ये अवार्ड दिया गया है 50,000 स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो chief minister education award scheme Orissa, ठीक है। तो देखिए एजुकेशन में अवार्ड दिए जाते हैं ताकि बच्चे मोटिवेट हो और सही दिशा में काम कर सके, तो सही दिशा यानी कि उड़ीसा। बात हो रही है देखिए उड़ीसा की, तो उड़ीसा से रिलेटेड अदर हम पॉइंट्स देखते हैं। तो देखिए समुद्री तट की सुरक्षा के लिए उड़ीसा सरकार ने न्यूयॉर्क के साथ समझौता किया था। उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने लॉकडाउन लिरिक्स नामक एक बुक का विमोचन किया। नवीन पटनायक ने कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण उड़ीसा में किया गया। राष्ट्रीय एमएसएमई प्राइज 2022 में उड़ीसा ने वॉन किया है फर्स्ट प्राइज, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। 92 क्वेश्चन देखिए, recently W H O has change the name of monkey pox to what. हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या रख दिया है, तो देखिए मंकी पॉक्स का नाम बदल के क्या कर दिया, एम पॉक्स कर दिया, ठीक है। मंकी पॉक्स का शॉर्ट फॉर्म कर दिया, क्या कर दिया, एम कर दिया, तो एम पॉक्स, ठीक है। फर्स्ट मंकी पॉक्स जो केस कंट्री में देखा गया भारत में, वो कहाँ पर, केरला में। तो केरला में ना पहला मंकी पॉक्स देखा गया, तो मंकी करेला तोड़ लेते हैं तो केरला, ठीक है, ये याद रखना है आपको। 93 क्वेश्चन देखिए, which state cricket deaf team has recently won the T twenty national championship 2022 trophy. तो देखिए कौन सा स्टेट जिसने क्रिकेट डेफ टीम में टी ट्वेंटी नेशनल चैंपियनशिप में फर्स्ट प्राइज जीता है? तो देखिए हरियाणा ने जीता है। ओके, तो देखिए sixth I D C A T twenty national cricket championship 2022 हुआ डेफ से रिलेटेड। ओके, 17 स्टेट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया। कहाँ पे ये ऑर्गेनाइज हुआ? तो एकलव्य स्टेडियम आगरा में इसको ऑर्गेनाइज किया गया। ठीक है, वीनू पूनावाला फाउंडेशन के तहत कौन विनर रहा? तो हरियाणा इसमें विनर रहा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, हरियाणा। तो देखिए क्रिकेट टीम डेफ लोगों का हो रहा है, ठीक है, तो डेफ लोगों को ना जल्दी सुनने में प्रॉब्लम होती है, तो हरी सुनने में प्रॉब्लम होती है, तो हरी यानी कि हरियाणा। तो हरियाणा ने ना टी ट्वेंटी नेशनल चैंपियनशिप तो 2022 की ट्रॉफी जीती है, ऐसे आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, which district of Rajasthan has been on top in Pradhanmantri Gramin Awas Yojana. तो ग्रामीण आवास योजना में किसने टॉप किया है? तो देखिए राजस्थान का जो झुंझुनू जिला है ना, इसने टॉप किया है। ठीक है, तो देखिए प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में वर्ष 2019 के सर्वे के अनुसार जिले में जरूरतमंद लोगों के लिए 328 पक्के मकान बनाने का लक्ष्य रखा था। ठीक है, और इसके मुकाबले जो झुंझुनू है ना, अब तक 82.32% टारगेट इसने हासिल कर लिया है, जो राजस्थान में अव्वल पे है, फर्स्ट पे है। ठीक है, तो देखिए प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास की बात हो रही है, तो देखिए ग्रामीण वगैरह में जब आवास बनाने की बात होती है ना, तो लोग आपस में लड़ाई झगड़ा बहुत करने लगते हैं। ग्रामीण लोग लड़ते झगड़ते बहुत हैं, शहर में किसी को किसी से मतलब नहीं होता। तो बस इसी तरीके से हमें ध्यान रखना है कि ग्रामीण में जब आवास योजना बनाई जा रही है तो लोग झंझन झंझन बहुत करें, बहुत झुनझुन झुनझुन करें कि नहीं मुझे यहाँ चाहिए वहाँ चाहिए, तो झुनझुन यानी कि झुनझुना। ओके, सो झुंझुनू डिस्ट्रिक्ट जो है राजस्थान का, इसने टॉप किया है, याद रखिएगा। बात हो रही है देखिए राजस्थान की, तो आईपीएस ऑफिसर उमेश मिश्रा जो है रिसेंटली इनको डीजीपी बनाया गया है राजस्थान का। राजस्थान के गवर्नर है कलराज मिश्र, राजस्थान की कैपिटल है जयपुर और सीएम कौन है? अशोक गहलोत है, तो ध्यान रखिएगा। ओके, नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन है, who has recently taken charge as the CEO of Khadi and Village Industry Commission. तो देखिए Khadi and Village Industry Commission का न्यू सीईओ किसको अपॉइंट किया गया? तो देखिए विनीत कुमार को। अब खादी एंड विलेज इंडस्ट्री की बात हो रही है, ठीक है, तो देखिए विलेज में जो खादी के कपड़े बनते हैं वो कैसे बनते हैं? बहुत सुंदर नीट बनते हैं बिल्कुल, तो नीट विनीत, सो विनीत कुम-, विनीत कुमार हो जाएंगे। ओके, देखिए विनीत कुमार जो है इन्होंने चार्ज लिया है केवीआईसी सेंट्रल ऑफिस मुंबई का। Okay, under the ministry of micro small and medium enterprises में आता है ये। ठीक है, अब देखिए जो Khadi and Village Industry Commission है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो अप्रैल 1957 में फॉर्म हुई थी by the government of India under act of parliament Khadi and Village Industry Commission Act 1956। 1956 act के थ्रू अप्रैल 1957 में इसको बनाया गया था, कमीशन किया गया था। हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका? तो देखिए मुंबई में है इसका हेडक्वार्टर। ठीक है, याद रखिएगा। 96 क्वेश्चन देखिए, which state has the highest installed grid interactive renewable energy capacity in the country recently. तो देखिए हाईएस्ट इंस्टॉल्ड ग्रिड इंटरैक्टिव यानी कि ग्रिड इंटरैक्टिव नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता सबसे ज़्यादा कहाँ पर स्थापित किए गए हैं? तो देखिए कर्नाटका में। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखना है, highest installed grid interactive renewable energy. ठीक है, कर्नाटक की बात हो रही है तो कर्नाटक देखिए इसमें टॉप पोजीशन पे है। ठीक है, 15,463 मेगावाट के साथ। ओके, तमिलनाडु जो है देखिए सेकंड पोजीशन पे, थर्ड पे गुजरात एंड फोर्थ में महाराष्ट्र। तो याद रखना है आपको रिन्यूएबल एनर्जी में सबसे ज़्यादा किसने इंस्टॉल की है इंटरैक्टिव रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी वाले ग्रिड, तो याद रखना है आपको कर्नाटका ने। ठीक है, कर्नाटका ने। ओके, तो लोग देखिए यहाँ पे ज़्यादा नाटक करते हैं तो ज़्यादा एनर्जी चाहिए तो कर्नाटका हो जाएगा। ठीक है, तो आपको याद रखना है इस तरीके से। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, who has recently been awarded the Indian film personality of the year 2022। हाल ही में Indian film personality of the year 2022 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो देखिए 2022 का पुरस्कार दिया गया है चिरंजीवी को, ठीक है। तो इंडियन फिल्म का पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर तो जिसको भी दिया गया होगा ना, तो उसको क्या बोला गया होगा? चिरंजीवी भवा बेटा, चिरंजीवी भवा, तो चिरंजीवी को दिया गया है, ठीक है। तो गोवा में ये फेस्टिवल ऑर्गेनाइज हुआ है इस बार, fifty third international film festival, ठीक है। तो चिरंजीवी को दिया गया है, जो एक साउथ के एक्टर है, आपने देखा होगा कई सारी मूवीज में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently the Supreme Court of which country had decided to vote at the age of 16। हाल ही में किस देश के सर्वोच्च न्यायालय ने 16 वर्ष की आयु में मतदान करने का निर्णय लिया है, यानी कि मतदान कराने का निर्णय लिया है? तो न्यूजीलैंड। तो देखिए अभी तो ये इस पर कॉन्ट्रोवर्सी टाइप चल रही है कि क्योंकि कुछ लोग इस पर अप्रूव कर रहे हैं कि हाँ अब 18 साल से हटाकर 16 साल कर दिया जाए, ठीक है, बट कुछ लोग जो है इसके खिलाफ भी हैं, वो बोल रहे हैं नहीं 18 साल ही होना चा-, होना चाहिए। तो देखिए इसमें जो जेसिंडा अर्डर्न है वहाँ की न्यूजीलैंड की प्राइम मिनिस्टर, ओके, तो इन्होंने बोला है कि 16 साल कर देना चाहिए, क्योंकि जब बच्चे 16 साल में ड्राइव कर सकते हैं, हर एक काम कर सकते हैं, तो उनको अधिकार होना चाहिए 16 साल में वोट देने का भी। तो अभी इस पर बात चल रही है, ठीक है, जहाँ तक ये 16 साल हो जाएगा तो न्यूजीलैंड है फर्स्ट कंट्री, तो आपको ये बहुत अच्छे से ध्यान रखना है जो 16 साल करने जा रहा है वोटिंग की एज, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए 99, where was the Shatrunash Abhyas organise by the South Western Command of Indian Army recently. हाल ही में भारतीय सेना की दक्षिण पश्चिमी कमान द्वारा शत्रुनाश अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया है? तो देखिए राजस्थान में किया गया है। अब शत्रुनाश अभ्यास की बात हो रही है तो शत्रु का नाश कौन करते थे? राजा, तो राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। और ये कहाँ पे हो रहा है? तो देखिए राजस्थान में ही हो रहा है। He also commended exploitation of capability of indigenous platform inducted as a part of Atmanirbhar Bharat और मेक इंडिया इनिशिएटिव। तो मेक इंडिया इनिशिएटिव के थ्रू ये हो रहा है। South Western Command of Indian Army इस अभ्यास को कर रही है। क्या नाम है इसका? शत्रुनाश अभ्यास, ठीक है। बात हो रही है देखिए इंडियन आर्मी के कमांड्स की, तो इंडियन आर्मी के कितने कमांड्स हैं? तो देखिए वेस्टर्न कमांड है चंडी मंदिर में, ईस्टर्न कमांड कोलकाता में, नॉर्थ कमांड उधमपुर में, साउथर्न कमांड पुणे में, सेंट्रल कमांड लखनऊ में, आर्मी ट्रेनिंग कमांड शिमला में एंड साउथ वेस्टर्न कमांड राजस्थान में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। Next question is which state team has recently won the gold medal in 48 national junior volleyball championship. हाल ही में किस राज्य की टीम ने 48वीं राष्ट्रीय जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? तो देखिए हरियाणा एंड राजस्थान के बीच में ये लास्ट टूर्नामेंट हुआ था, ठीक है, जिसमें हरियाणा जीत गया एंड राजस्थान को डिफीट कर दिया हरियाणा ने। 14 टू 19 नवंबर तक ये हुआ। कौन सा tournament? 48th national junior volleyball championship, ठीक है। कहाँ पर हुआ? तो देखिए मौलाना आज़ाद स्टेडियम जम्मू में हुआ है ये, ओके। तो देखिए हरियाणा बहुत सारे जो इवेंट्स हुए हैं नवंबर में इसका विनर रहा है। तो अभी हमने पीछे डेफ टी ट्वेंटी चैंपियनशिप भी पढ़ा क्रिकेट का, उसमें भी हरियाणा ने जीता, ओके। और इसमें भी किसने जीता है वॉलीबॉल में? तो हरियाणा ने ही जीता है। तो हरियाणा गेम्स में बहुत आगे जा रहा है, तो आपको ये पॉइंट भी ध्यान रखना है, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 101, which countries parliament has recently passed the free trade agreement with India? तो हाल ही में किस देश की संसद ने भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौता पारित किया है? तो देखिए ऑस्ट्रेलिया ने किया है। ओके, तो देखिए ऑस्ट्रेलिया यानी कि ऑस यानी कि और, ठीक है, तो इंडिया के साथ ना इसने ट्रेड को फ्री कर दिया क्योंकि इसका औरों के साथ भी ट्रेड चल रहा था, तो वहां से भी इसको फायदा हो जाएगा। तो इंडिया के साथ ना इसने कुछ चीज़ों में ट्रेड को फ्री कर दिया है, तो और ऑस, ओके, ऐसे ध्यान रखना है आपको ऑस्ट्रेलिया के साथ, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो एंथनी अल्बेंसे है, राइट। अब देखिए free access to the Australian market for over sixty thousand for over 6,000 broad sectors of India, including textile, leather, furniture, jewelry and machinery. Okay, तो देखिए पीटीआई के रिपोर्ट के अनुसार लेदर, टेक्सटाइल, फर्नीचर, ज्वेलरी वगैरह में फ्री ट्रेड होगा। ओके, अंडर द पैक्ट, इस पैक्ट के according Australia is offering zero duty access to India for about 96.4% of export by value from day one से ही, ठीक है। This cover many products that currently attract 4 to 5% custom duty in Australia, जो अट्रैक्ट करेगा 4 से 5% कस्टम ड्यूटी ऑस्ट्रेलिया में। ओके, तो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया है इंडिया ने किसके साथ? ऑस्ट्रेलिया के साथ। तो ये आपको पॉइंट याद रखना है। Next question is who has recently become the first Indian to win gold in karate 1 series A? तो कराटे 1 इन सीरीज में किसने पहली बार गोल्ड जीता है? तो देखिए प्रणय शर्मा ने जीता है। ओके, तो याद रखना है आपको कराटे फर्स्ट सीरीज में किसने गोल्ड मेडल जीता है? प्रणय शर्मा ने। ओके, किसको हरा के? तो यूक्रेन के डेविड येनोवेस्की को हरा के मैन 67 केजी में कौन सा मेडल जीता है? तो गोल्ड जीता है। कहाँ पे हुआ है ये? तो इंडोनेशिया जकार्ता, ठीक है। तो प्र-, अ, कराटे करते हैं तो कराटे में क्या करते हैं ना, एक दूसरे को अपने टेक्निकों के थ्रू हराते हैं, है ना, जैसे कि बॉक्सिंग होता है उसी तरीके से कराटे भी होते हैं, ठीक है। तो प्रणय शर्मा ने इसमें जीता है गोल्ड मेडल पहली बार इंडिया ने, तो याद रखना है आपको। 103 क्वेश्चन देखिए, what is the rank of India in the recently release climate change performance index? तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया की रैंक क्या है? तो देखिए इसको अभी हमने पीछे भी पढ़ा था। ओके, तो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया की पोजीशन है 8th, ठीक है, और डेनमार्क इसमें जो है 4th पोजीशन पे है, टॉप नहीं किया है, लेकिन ये कौन सी पोजीशन पे है? 4th पोजीशन पे रहा है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Qatar has signed the world longest gas supply deal with which country? किसके साथ पूरी दुनिया का longest gas supply deal launch किया है, यानी कि साइन किया है किसने? चाइना के साथ साइन किया है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है, कतर एनर्जी विथ चाइना। तो देखिए announce the 27 year natural gas supply deal calling it the longest ever seen. तो अभी तक का सबसे लंबा इसको कहा जा रहा है। The state energy company will send 4 million tons of liquefied natural gas manually from its new North Field East project to China Petroleum and Chemical Corporation. Okay, बात हो रही है देखिए कतार की, तो कतर की कैपिटल है दोहा, कतर की करेंसी है कतारियन रियाल। मिनिस्टर कौन से, कौन है इसके प्राइम मिनिस्टर? तो शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज अल थानी, ठीक है, तो ये इसके प्राइम मिनिस्टर है। तो याद रखना है आपको, कतर ने एक longest gas supply deal sign की है किसके साथ? चाइना के साथ। Next question is which state government will provide shelter to 270 tribals of Chin Kuki community who fled from Bangladesh recently? तो देखिए चिन कुकी समुदाय है जो बांग्लादेश से भाग के आई है, ओके, तो कौन सी गवर्नमेंट ने शेल्टर प्रोवाइड किया है? तो देखिए मिजोरम की गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो के ने, जिसको कुकी चिन नेशनल फंड भी कहा जाता है, ओके, तो ये एक उग्रवादी संगठन है, तो इसको उग्रवादी कहा गया क्योंकि ये अपने हितों के लिए काम करती है। ओके, जो आदिवासियों के लिए संप्रभुता की मांग कर रही है। तो क्या नाम है इसका? चिन कुकी समुदाय, जो बांग्लादेश से आई है, मिजोरम ने इसको आश्रय दिया है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, recently which state has been declared as a country sponsor of terrorism by the European Parliament. तो हाल ही में यूरोपीय संसद द्वारा किस देश को आतंकवाद का प्रायोजक देश घोषित किया गया है? तो देखिए आतंकवाद का प्रायोजक देश घोषित किया है किसको? तो रशिया को कर दिया गया है, ठीक है। तो देखिए यूक्रेन के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर जेलेंस्की, ओके, इन्होंने बाकी जो यूनाइटेड स्टेट्स एंड अदर कंट्रीज के साथ ओके ये गुजारिश की है कि रशिया को एक स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म घोषित कर दिया जाए, ठीक है। वैसे तो रशिया ने इसको अपोज किया, बट रशिया को घोषित करने की बात की गई और रशिया को ये घोषित भी कर दिया गया है, ठीक है। तो कंट्री स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म तो ऐसा क्यों किया गया? जो यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है इसी वजह से, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently Arittapatti and Meenakshipuram become the first biodiversity heritage site of which site. तो हाल ही में अरिटापट्टी एंड मीनाक्षीपुरम किस राज्य का पहला जैव विविधता विरासत स्थल बन गया है? करेक्ट आंसर है देखिए तमिलनाडु, ठीक है। तो देखिए मीनाक्षी मंदिर कहाँ पे? तमिलनाडु में ही है। तो मीनाक्षीपुरम एंड अरिटापट्टी दोनों को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया है। First biodiversity heritage site of कौन से स्टेट? तमिलनाडु का, ठीक है। तो देखिए बायोडाइवर्सिटी साइट्स कहाँ होती है? जहाँ पे एक ऐसा एरिया होता है जहाँ पे कुछ रेयर एंड थ्रेटेंड स्पीसीज पाई जाती है, कुछ फ्रेजाइल इकोसिस्टम होता है वहाँ का, ठीक है। तो मदुरई के पास के ये विलेजेस है अरिटापट्टी एंड मीनाक्षीपुरम, ओके। तो इन्हीं को घोषित किया गया है। तो देखिए कौन से एक्ट के थ्रू? तो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 के थ्रू, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has successfully launch the R S two hundred sounding rocket recently, ठीक है। तो साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया है इसरो ने ही रिसेंटली, ओके। तो आर एस टू हंड्रेड एक वर्सेटाइल साउंडिंग रॉकेट है, registered its two hundred consecutive successful launch from the shores of Thumba Thiruvananthapuram, okay. और ये एक बहुत बड़ा हिस्टोरिक मोमेंट था इसरो के लिए। It was witness by former president Ramnath Kovind and ISRO के चेयरमैन एस सोमनाथ, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि R S two hundred sounding rocket जो है, ओके, तो इसको लॉन्च किया है इसरो ने। तो देखिए साउंडिंग रॉकेट है, बहुत शोर भी करेगा, तो शोर इसरो, शोर इसरो एक जैसा लग रहा है ना, तो इसरो हो जाएगा, ओके। अब देखिए Rohini sounding rocket R S R series have been forerunner for ISRO heavier and more complex launch vehicle. अब देखिए रोशनी साउंडिंग रॉकेट जो है ना, ये भी लॉन्च किया गया है इसरो की तरफ से, ये भी आपको याद रखना है, ओके। अगला देखिए 109 question, which bank has recently launched the first sticker based debit card first app. तो किस बैंक ने हाल ही में पहला स्टिकर आधारित डेबिट कार्ड फर्स्ट ऐप को लॉन्च किया है? तो देखिए स्टिकर को ही टच करके आप पेमेंट कर सकते हो, तो पहला है तो पहला है तो पहले ही बैंक ने किया, तो I D F C first bank ने, ठीक है। बात हो रही है यहाँ पर किसकी? देखिए I D F C first bank की, ओके। तो ये फाउंड हुआ था एक अक्टूबर 2015 में, हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका? मुंबई में है, ठीक है। तो देखिए एक तरह का ये कॉन्टैक्टलेस एक ऐप हो जाएगा जिसके थ्रू आप इजीली पे कर सकते हो, ठीक है। तो किसने इसको लॉन्च किया है? बिल्कुल स्टिकर के थ्रू, तो I D F C first bank ने, ओके। याद रखना है आपको, नाम क्या है इसका? देखिए फर्स्ट ऐप नाम है, ओके।
अगला देखिए, where has India successfully test Agni third missile. तो अग्नि थर्ड मिसाइल का सक्सेसफुली कहाँ पे टेस्ट किया है? तो देखिए उड़ीसा में किया है। ओके, तो अग्नि मिसाइल का उड़ीसा में किया जाता है, तो उड़ीसा में ही किया गया है। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। From APJ Abdul Kalam island Orissa. Okay, the missile strike range is between 1000 kilometre and 2000 kilometre इसकी रेंज है। देखिए पहला टेस्ट इसका करा गया था जुलाई 9 2006 में। ओके, दूसरा किया गया 2007 में, थर्ड किया गया 2008 में और अभी फिर से किया गया है उड़ीसा में 2022 में। ठीक है, तो ये पॉइंट्स आपको याद रखना है। ओके, अगला देखिए question, recently in which state Sangai Mahotsav 2022 has started. Sangai Mahotsav तो मणिपुर में स्टार्ट हुआ है। ठीक है, बात हो रही है मणिपुर की, तो सीएम है एन बीरेन सिंह, ओके, गवर्नर है ला गणेशन। ठीक है, तो देखिए ये संघाई फेस्टिवल जो है मणिपुर का लार्जेस्ट टूरिज्म फेस्टिवल है। संघाई लिखा है तो संघ, तो अगर आपके पास मनी है ना तो संघ में आपके बहुत सारे लोग रहेंगे, तो संघ यानी कि संघाई, सो मणिपुर हो जाएगा। ठीक है, मनी है तो संघ में सब लोग रहेंगे, राइट। अगला क्वेश्चन देखिए, ओके, तो which union minister has recently launch the 53 hour challenge. तो किस केंद्रीय मंत्री ने हाल ही में तिरपन आवर चैलेंज लॉन्च किया है? तो देखिए 53 आवर चैलेंज तो किसने लॉन्च किया है? देखिए अनुराग ठाकुर ने किया है। ठीक है, तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री में भी आते हैं तो अनुराग ठाकुर। एडिशन कौन सा? तो सेकंड एडिशन है इस बार का ये। तो 75 क्रिएटिव माइंड ऑफ टुमारो जो है इसका एक तरीके से थीम रखा गया है। तो इस तरीके में आपको क्या करना है, शॉर्ट्स वीडियोस बनानी, जैसे कि आजकल शॉर्ट्स का जमाना है, और अपना टैलेंट दिखाना है। ओके, तो ये किस तरीके का अपॉर्चुनिटी है for creative minds to show their creativity in a short time. Okay, बात हो रही है यहाँ पर किसकी, नेशनल फिल्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन की, इसके थ्रू ही ये चैलेंज कराया जा रहा है। ओके, कब फाउंड हुआ था ये? तो 1975 में। Okay, and national film development corporation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। तो इसको आपको ध्यान रखना है। ठीक है, इसी के अंडर में साथ में रह के ये जो क्रिएटिव है, ओके, ये जो चैलेंज है इसको ऑर्गेनाइज किया गया है। अगला क्वेश्चन है, recently which footballer has become the first player to score goals in 5 world cup. तो 5 वर्ल्ड कप में जिसने स्कोर किया है, ओके, तो याद रखना है आपको क्रिस्टियानो रोनाल्डो, इनका बहुत ज़्यादा नाम है। ओके, फुटबॉल के प्लेयर है, पुर्तगाल को ये बिलोंग करते हैं, राइट। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो 118th गोल है इनका अपनी कंट्री के लिए। ओके, और फीफा के 14 टूर्नामेंट से अभी इनको हमने पढ़ा भी था, तो आपको याद रखना है ये फर्स्ट मेल प्लेयर बन गए हैं to score in 5 world cup. क्या नाम है? Cristiano Ronaldo. Okay, next question is who has recently been honoured with the life time achievement award by FICCI। तो हाल ही में FICCI द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे दिया गया है? तो देखिए राजेंद्र पवार को दिया गया है। ओके, ठीक है, तो देखिए eighth FICCI higher education excellent award ceremony में इनको ये अवार्ड दिया गया है। क्या नाम है? राजेंद्र सिंह पवार। ठीक है, जो चेयरमैन है एंड फाउंडर है NIIT यानी कि national institute of information technology के, राइट। बात हो रही है FICCI, तो ये एस्टेब्लिश हुआ था 1927 में, जो largest and oldest apex business organisation है इंडिया का। ठीक है, तो देखिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको मिलेगा? ठीक है, जिसके अंदर बहुत पावरफुल कुछ शक्तियाँ होंगी, जिसने NIT को फाउंड कर दिया है ना, national institute of information technology को फाउंड कर दिया, पावर है तो राजेंद्र पावर, ओके, राजेंद्र पवार, तो इनको ही दिया गया है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, Which city has recently become the first South Asian city to top the CDP climate action list? ठीक है, तो देखिए कौन सा शहर हाल ही में CDP की जलवायु कार्रवाई सूची में शीर्ष पर पहुंचने वाला पहला दक्षिण एशियाई शहर बना है? तो पहला दक्षिण एशियाई शहर बना है देखिए मुंबई। ओके, South Asian city climate action list में, ठीक है, जिसने क्लाइमेट के लिए कुछ अच्छे काम किए हैं। ओके, तो देखिए फिफ्थ एनुअल रिपोर्ट जारी हुई है बाय सीडीपी, जो एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, ओके, जो रन करता है वर्ल्ड के एनवायरमेंटल से रिलेटेड इंडेक्सेस को। एक गैर लाभकारी संगठन है जो कंपनी, शहरों, राज्यों और क्षेत्रों के लिए दुनिया की पर्यावरण प्रकटीकरण प्रणाली चलाता है। ओके, एंड जो क्लाइमेट चेंज को कम करने और अपनाने के लिए साहसिक कार्रवाई करने में जो शहर अपनी भूमिका निभाते हैं, जो अपना योगदान देते हैं, उनको रैंकिंग करता है। तो मुंबई ने अपनी भूमिका निभाई है तो इसको रैंक किया गया है, ठीक है। तो फर्स्ट साउथ एशियन सिटी में किसने टॉप किया है? मुंबई में, राइट, ध्यान रखना है आपको। ओके, तो देखिए fourteen edition of World Spice Congress recently अभी हुआ था मुंबई में। इंडियन रेलवे ने इंस्टॉल किया था मेघदूत मशीन रिसेंटली अभी, तो इसको हमने प्रीवियस Current Affairs में पढ़ा था, तो आपको ये पॉइंट याद रखने हैं। Fourteen edition of World Spice Congress हुआ था मुंबई में एंड मेघदूत मशीन को रिसेंटली इंस्टॉल किया गया था इंडियन रेलवे के थ्रू मुंबई में। ओके, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, राइट। 116 क्वेश्चन देखिए, recently in which state the proposal to include 60 villages in 3 districts has been approved. तो कौन से स्टेट में ये प्रपोजल जो एक है जिसमें 60 विलेजेस एंड 3 डिस्ट्रिक्ट्स में इंक्लूड किया जाएगा, अप्रूव हो गया है? तो देखिए तमिलनाडु में। कौन से वो 3 डिस्ट्रिक्ट्स हैं? तो देखिए चेंगलारूपट्टू, तिरुजुकांद्रम एंड तिरुपोरियूर। ओके, तो ये तमिलनाडु के डिस्ट्रिक्ट्स हैं, इसमें 60 विलेजेस इंक्लूड किए जाएंगे। की पॉइंट क्या है इसका कि इन सभी को जोड़ के एक न्यू टाउन डेवलप किया जाएगा। ओके, देखिए बात हो रही है तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु एक साउथर्न इंडिया का स्टेट है। Okay, 10th largest Indian state है by area and the 6th largest by population. Okay, Tamil Nadu जो है सेकंड लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है इंडिया का। Okay, the second largest mangrove forest पाया जाता है पूरे वर्ल्ड का, कहाँ पर? तमिलनाडु में। भरतनाट्यम जो है वो क्लासिकल डांस है तमिलनाडु का। ओके, कैपिटल क्या है? चेन्नई। लैंग्वेज है तमिल। गवर्नर कौन है? आर एन रवि। और चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। तो ये पॉइंट्स आपको तमिलनाडु से रिलेटेड याद रखने हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंडिया का first anti poaching dog has passed away recently, what is his name? तो देखिए हाल ही में भारत के पहले शिकारी विरोधी कुत्ते का निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? तो देखिए नाम क्या है इसका? जोरबा। तो देखिए शिकारी विरोधी कुत्ता तो जोरदार होगा तो जोरबा हो जाएगा, ठीक है। के नाइन के अंडर ही आता था, के नाइन स्क्वायर, बारह साल का ये था। तो देखिए के नाइन में इंक्लूड होता है 6 Belgian Malinois dog and their handlers has been actively assisting forest and police officials in Kaziranga and Manas National Park as well as other rhino inhabited areas in Assam. तो वहाँ पे ये के नाइन स्क्वायर होता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है क्या नाम था, जोरबा नाम था। अगला क्वेश्चन है, who will host the G twenty Sherpa meeting in India recently? Sherpa meeting यानी कि शेर है ना, तो शेरपा मीटिंग कौन ऑर्गेनाइज करने वाला है? तो जयपुर का उदयपुर, ठीक है। तो फर्स्ट जी ट्वेंटी शेरपा मीटिंग हो रही है इंडिया में। इंडिया इसका मेंबर बना था सिंस 1999, फ्रॉम 4 टू 7 दिसंबर तक ये होगा। हेल्थ कहाँ पे हुआ? उदयपुर में। एम क्या है इसका कि at fostering growth and building bonds among the member nation. तो मेंबर नेशन के साथ मिलकर फास्टर ग्रोथ करना है। शेरपा कौन रहे इंडिया की तरफ से?
अमिताभ कांत रहे, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। देखिए उदयपुर की बात हो रही है तो उदयपुर जो है वो फाउंड हुआ था 1559 में बाय उदय सिंह सेकेंड, ओके, जो सिसोदिया राजपूत को बिलोंग करते थे। और उदयपुर है जिसे कहा जाता है सिटी ऑफ लेक्स, ठीक है। तो it has seven lakes surrounding the city, तो सात लेक है यहाँ पर जो पूरे सिटी को घेर के रखती हैं, ठीक है। बात हो रही है यहाँ पर देखिए किसकी, जी ट्वेंटी की। तो जी ट्वेंटी जो है फॉर्म्ड हुआ था backdrop of the financial crisis of the late nineteen ninety nine, okay. तो फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से जी ट्वेंटी जो है इसको गठन किया गया था, ओके। एम क्या है होता है इसका, is to secure global financial stability by including middle income countries. जो मिडिल इनकम कंट्रीज होती हैं, ओके, तो उनको जो ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी प्रोवाइड करना इसका एम होता है। जी ट्वेंटी समूह में देखिए अर्जेंटीना आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है, ब्राजील, कनाडा, चीन, European Union, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, ओके, कोरिया गणराज्य, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका जो है जी ट्वेंटी में आते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently in which country the president has been invited as the chief guest for the Republic Day 2023। तो देखिए नेक्स्ट ईयर किसको अपॉइंट किया गया रिपब्लिक डे में, तो इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट हैं अब्दुल फताह अल सीसी, इनको अपॉइंट किया गया है, ठीक है। तो देखिए कैसे ध्यान रखना है हमें, दो तीन, दो तीन यानी कि तेईस, ठीक है। तो रिपब्लिक डे में ना सिर्फ दो तीन ही परफॉर्मेंस होती है ना जो ईजी होती है, बाकी तो आप देखते हो कितने टफ टफ करतब दिखाते हैं ना, तो दो तीन ही प्रोग्राम ईजी यानी कि इजिप्ट। तो इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट है अब्देल फताह अल सीसी, इनको इनवाइट किया गया है, ठीक है, याद रखना है आपको, chief guest for the Republic Day in 2023, okay. अगला क्वेश्चन देखिए, where is the twenty fifth conference on e governance started. तो ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्फ्रेंस स्टार्ट हुई है ई गवर्नेंस की कहाँ पे, तो देखिए जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो देखिए ट्वेंटी फिफ्थ जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है ई गवर्नेंस की, ये कटरा जम्मू एंड कश्मीर में स्टार्ट किया गया है। एक एनुअल कॉन्फ्रेंस होता है, इनॉग्रेट किया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने, जो यूनियन मिनिस्टर है स्टेट एंड इंडिपेंडेंट चार्ज मिला है इनको minister of science and technology का, ओके। थीम क्या है इस बार इसकी, तो bringing citizens, industry and government closer. तो जो सिटीजन्स है ना इनको गवर्नमेंट की तरफ और लेके आना इसका एम है, थीम है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, तो सिविल सेवकों और उद्योग प्रमुखों को एंड टू एंड सेवा वितरण में सुधार के लिए ई गवर्नेंस में उनके सफल हस्तक्षेप को प्रदर्शित करने पर जोर दिया गया है इस पे, ठीक है। तो याद रखना है आपको twenty fifth national conference e governance का कहाँ पे स्टार्ट हुआ है, तो जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे नेशनल कॉन्फ्रेंस की बात हो रही है, ओके। तो कॉन्फ्रेंस इस बार कहाँ कराया जा रहा है, जम्मू कश्मीर में, क्यों, ताकि जो पच्चीस साल के भी बच्चे हैं ना वो एक ही जगह जमे ना रहे, एक जगह जमे ना रहे, कुछ काम करें, है ना, और ई गवर्नेंस जो है यानी कि गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज है उससे जुड़ सके, है ना, और अपने आप को और बढ़िया बना सके, जमे ना रह सके। तो जम जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो 25 साल के जो बच्चे हैं वो जमे ना रहे, इसलिए ई गवर्नेंस जो कॉन्फ्रेंस है जम्मू कश्मीर में हुई है, ताकि गवर्नमेंट्स की जो स्कीम है इससे ईजिली जुड़ सके। तो ऐसे आपको रिलेट करके ध्यान रखना है, okay. Next question is who has recently been honoured with Asia's inspirational leader 2022 award. हाल ही में एशिया के प्रेरणादायक नेता 2022 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है देखिए प्रशांत वाघ, ओके। यहाँ पर बात हो रही है देखिए एशिया के इंस्पिरेशनल लीडर, ओके। तो एक्यूरा जो है इसके ये लीडर है प्रशांत वाघ, ओके। तो इन्हीं को ही ये एशियाज इंस्पिरेशनल लीडर अवार्ड दिया गया है। क्या नाम है इनका, प्रशांत वाघ। तो देखिए एशिया में इंस्पायर किया है इन्होंने सबको, तो ऑब्वियसली ये कैसे होंगे, बहुत शांत स्वभाव के होंगे, है ना, तभी तो सब इनसे इंस्पायर होते होंगे। तो शांत प्रशांत, सो प्रशांत वाघ हो जाएंगे, ठीक है। अब देखिए अगला जो अवार्ड है, देखिए इसमें Economic Times inspiring leader award दिया गया है। तो ये दिया गया है देखिए एपी श्रीधर को, ओके। और किसने इसको प्रोवाइड किया है, तो एक्ट्रेस जो है मृणाल ठाकुर ने इनको प्रोवाइड किया है। ये है इकोनॉमिक टाइम्स इंस्पायरिंग लीडर। सिर्फ एशिया की इंस्पायरेशनल लीडर की बात होगी तो प्रशांत वाघ, इकोनॉमिक टाइम्स में होगी तो एपी श्रीधर, ठीक है। दिल्ली में ये दिया गया है, याद रखना है आपको दोनों ही पॉइंट, ओके। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो अगला क्वेश्चन है देखिए, From where ISRO has recently launched PSLV C-54 rocket to carry with observation satellite. तो हाल ही में इसरो ने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह को ले जाने के लिए PSLV C-54 rocket कहाँ से लॉन्च किया है? तो देखिए श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश की है, मेनली यहीं से लॉन्च किया जाता है। तो याद रखना है आपको PSLV यानी कि polar satellite launch vehicle C-54, okay, जो कैरी कर रहा है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, जिसको ओशन सेट 3 भी कहा जाता है, right. Satellite 6 and 8 nano satellites कहाँ से इसको किया गया है लॉन्च? तो Satish Dhawan space centre at Sriharikota Andhra Pradesh. बात हो रही है इसरो की, तो देखिए अभी हमने रिसेंटली पढ़ा था कि इसरो ने सक्सेसफुली लॉन्च किया है R H two hundred sounding rocket को, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Sultanpur village of which state has been renamed as Rahul Nagar recently. तो हाल ही में किस राज्य के सुल्तानपुर गांव का नाम बदलकर राहुल नगर कर दिया गया है? तो देखिए महाराष्ट्र का, ओके। तो देखिए राहुल नगर क्या है, महाराष्ट्र का एक जगह है सुल्तानपुर विलेज का, ठीक है। तो जो सुल्तान होते हैं ना, महाराष्ट्र का अगर कोई सुल्तान है, ओके, तो कोई हल्ला हुल्ला करेगा ना तो सुन नहीं सकता। तो भाई सुल्तान के सामने, वो भी महाराष्ट्र के सुल्तान के सामने कोई भी हल्ला नहीं मचा सकता, तो हल्ला हुल्ला, सो राहुल नगर, ओके, तो राहुल नगर नाम रख दिया गया है, ऐसे आपको ध्यान रखना है। तो देखिए राहुल जो है ये मार्टियर हो गए थे, शहीद हो गए थे 26/11 के मुंबई अटैक जो 2008 में हुआ था, तो इन्हीं के नाम पे सुल्तानपुर विलेज जो है इसका नाम कर दिया है राहुल नगर, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as the Nikshay Mitra ambassador by the central government recently. हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा निक्षय मित्र एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है देखिए दीपा मलिक को, ठीक है। तो देखिए दीपा मलिक जो है ये क्या है, प्लेयर है, है ना, पैरा प्लेयर है, तो इनको अपॉइंट किया गया है। तो देखिए निक्षय मित्र है क्या ये? तो देखिए प्रधानमंत्री का एक टीबी मुक्त भारत अभियान है, ठीक है, जो न्यू दिल्ली से स्टार्ट हुआ। कब? फोर्टी एवे यानी कि फोर्टी फर्स्ट भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला यानी कि इंडिया ट्रेड मेला, इंडिया इंटरनेशनल ट्रेड मेले के टाइम पे इसको अनाउंस किया गया था, प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान, ओके। एंड द्रौपदी मुर्मू ने इसको लॉन्च किया था, प्रधानमंत्री टीबी मुक्त अभियान, और इसमें टारगेट रखा गया है कि 2025 तक टीबी को बिल्कुल खत्म कर देना है। तो इसी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया, इसी का एम्बेसडर बनाई गई है निक्षय मित्र की, इसको दीपा मलिक को, ठीक है। तो आपको याद रखना है निश्चय यानी कि निश्चय कर दिया कि टीबी को तो अब भाई खत्म ही करना है 2025 तक, ठीक है। तो 2025 तक टीबी को खत्म करना है, तो ये एक अभियान भी है और इसी अभियान का जो एम्बेसडर बनाया गया है जिसका नाम पड़ गया निक्षय मित्र, ठीक है, इसको दीपा मलिक को। तो आपको दो सारे पॉइंट्स को रिलेट करके याद रखना है, राइट। अगला देखिए, who has recently been selected for the Sangeet Natak Akademi Award from Karnataka. तो कर्नाटका की संगीत नाटक अकादमी की तरफ से किसको अवार्ड दिया गया है? तो वसुंधरा दोरास्वामी। देखिए बहुत क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं आजकल एग्जाम में डांसर से रिलेटेड, तो ये बात आपको याद रखनी है। संगीत नाटक अकादमी जो कर्नाटका की है उसने अवार्ड दिया है रिसेंटली वसुंधरा दोरास्वामी को, ठीक है। अब देखिए कर्नाटका में कोई भी डांस परफॉर्मेंस जब होता है, कोई भी नाटक वगैरह जब होता है, वो भी संगीत नाटक अकादमी, तो बहुत सुंदर सुंदर तैयार होना पड़ता है ना, सुंदर तरीके से तैयार होना पड़ता है। तो सुंदर यानी कि वसुंधरा, तो वसुंधरा दोरास्वामी को दिया गया है। तो देखिए इनके साथ साथ आठ लोगों को दिया गया है। तो देखिए भरतनाट्यम डांसर वसुंधरा दोरास्वामी इनको मिला है, कार्नेटिक वोकलिस्ट आर के पद्मनाभा इनको भी दिया गया है, एंड जनपदा कंपोजर गार्तिकेय राघाना इनको भी मिला है। एंड देखिए from Karnataka Ustad Bismillah Khan youth award दिया गया है बी बी आर अरुण कुमार को म्यूजिक में, ठीक है। अमित ए नादिक जो है इनको फ्लूट में दिया गया है, वसंत किरण जो है कुचिपुड़ी डांस से रिलेटेड है, इनको भी ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। तो इनमें से एक है वसुंधरा दोरास्वामी जो भरतनाट्यम डांसर है, ठीक है, याद रखना है आपको। संगीत नाटक अकादमी जो है देखिए ये 1953 में एस्टैब्लिश हुआ था और इसका मेन हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दिल्ली में। अब तो कई सारी जगह पे बन चुका है। तो ये जो अवार्ड दिया गया है संगीत नाटक अकादमी अवार्ड कर्नाटक की तरफ से, ठीक है, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, Who has recently become the vice chairman of the International Electrotechnical Commission? Electrotechnical Commission का वाइस चेयरपर्सन किसको अपॉइंट किया गया? तो देखिए इंडिया को अपॉइंट किया गया है, तो यानी कि इंडिया को सेलेक्ट किया गया है, ठीक है, 2023-25 टर्म के लिए। और किसको? तो इंडिया की तरफ से श्री विमल महेंद्रू जो है, तो इनको सेलेक्ट किया गया है इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन का, ठीक है, बहुत अच्छे से आपको याद रखना है। ओके, तो देखिए जो इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल कमीशन है ना, ये आखिर है क्या? तो एक non profit and non governmental international standard organisation है, ओके, और जो डेवलप करती है एंड पब्लिश करती है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड, जैसे कि इलेक्ट्रिकल की कोई चीज़ हो गई, इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ हो गई, ओके, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई भी चीज़ हो गई, ओके, तो इन्हीं सारी जो चीज़ों को ये स्टैंडर्ड प्रोवाइड करता है, जिसको इलेक्ट्रिक टेक्नोलॉजी या इलेक्ट्रो टेक्नोलॉजी भी कहा जाता है। तो एंड इंडिया को इस कमीशन के लिए सेलेक्ट भी किया गया है, तो इंडिया के श्री विमल महेंद्रू। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट ना आपको याद रखना है, ओके। चलते हैं आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Recently in which state in the matter of cleanliness a draft sanitation system will be prepared on the lines of Indore. तो देखिए जिस तरीके से इंदौर हर साल सफाई में आगे रहता है ना, फर्स्ट पोजीशन पे आता है, इसी की तर्ज पे जो उत्तर प्रदेश है इसने सोचा कि हम भी कुछ ऐसा ड्राफ्ट बनाए सैनिटेशन सिस्टम से रिलेटेड कि उत्तर प्रदेश को भी क्लीन किया जा सके। तो यही आपसे क्वेश्चन पूछा है कि कौन से स्टेट ने एक ड्राफ्ट तैयार किया है, सैनिटेशन सिस्टम प्रिपेयर किया है on the lines of Indore. तो याद रखना है आपको उत्तर प्रदेश, ठीक है। तो देखिए बात हो रही है उत्तर प्रदेश की, राइट। सो देखिए इंडिया का first night safari and biodiversity park जो है स्टैब्लिश होने जा रहा है लखनऊ में। एंटी नारकोटिक फोर्स जो है फॉर ड्रग एंड अल्कोहल, ठीक है, किसने शुरू किया? उत्तर प्रदेश ने। पंचामृत स्कीम उत्तर प्रदेश की है। बनारस में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का उद्घाटन हुआ था रिसेंटली, तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country Stephanie Frappart has recently become the first woman to officiate in the men's FIFA World Cup. किस देश की स्टेफनी फ्रापर्ट हाल ही में पुरुषों के फीफा विश्व कप में अंपायरिंग करने वाली पहली महिला बनी है? तो देखिए पहली महिला बनी है कौन? स्टीफा फ्रेपार्ट। कहाँ की है? फ्रांस में, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है। देखिए अब ये जो मैन है इनके साथ स्टेप से स्टेप मिला के ये भी अंपायरिंग करेंगी, तो स्टेप से स्टेप, तो स्टेफनी फ्रेपार्ट, ऐसे आपको याद रखना है। फीफा के प्रेसिडेंट कौन है? जियानी इन्फेंटिनो है, ठीक है। अभी अभी हमने इसको पीछे भी रिवाइज किया था, तो ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है कि फर्स्ट कौन सी कंट्री की स्टीफन फ्रेपार्ट है जिनको मौका मिला है, जो फर्स्ट वुमेन बनी है, ताकि जो फीफा वर्ल्ड कप चल रहा है इसमें ये एम्पायरिंग कर पाएंगी, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, recently which South Indian actress has won the title of most popular female star. तो मोस्ट पॉपुलर फीमेल स्टार इस टाइम कौन है? तो समांथा प्रभु हैं, जो एक साउथ की एक्ट्रेस है, तो आपको ध्यान रखना है, इनको ही अवार्ड दिया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, which state has recently become the first to create the role of director general of audit. तो कौन सा ऐसा पहला स्टेट बन गया है जिसने क्रिएट किया है role of director general of audit, ठीक है, डायरेक्टर जनरल ऑफ ऑडिट का रोल। तो देखिए तमिलनाडु ने इसको क्रिएट किया है। So Tamil Nadu become the first state to create the role of director general of audit, okay, जो हायर करने वाला है thirty officers from the Indian audit and account service on deputation for this, ठीक है। तो याद रखना है आपको, थर्टी ऑफिसर्स को ये सिलेक्ट करेगा, ओके। अब बात हो रही है यहाँ पर क्योंकि ऑडिट की, तो देखिए कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कौन है प्रेजेंट में, यानी कि कैग कौन है इंडिया के, तो श्री गिरीश चंद्र मुर्मू है फोर्टीन्थ नंबर के, ओके। कैग जो है कौन से आर्टिकल में आता है, तो article 148 of the constitution of India CAG की बात करता है। तो ये आपको क्वेश्चन जो है ध्यान रखना है, ठीक है, कि कौन सा ऐसा पहला स्टेट बन गया है जो क्रिएट करने जा रहा है role of director general of audit state में, तो तमिलनाडु, ठीक है। तीस लोगों को ये हायर करने वाला है। बात हो रही है देखिए तमिलनाडु की, तो रिसेंटली तमिलनाडु गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था पुदुमई पेन स्कीम, किसके लिए? गर्ल्स स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। Which country has recently launch operation turtle shield? तो हाल ही में किस देश ने ऑपरेशन टर्टल शील्ड लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर है देखिए इंडिया। तो इंडिया ने ऑपरेशन टर्टल स्टार्ट किया है, ओके, तो देखिए इंडिया में बहुत सारे लोग ना एनिमल से प्यार करते हैं, टर्टल को भी सेव करते हैं, टर्टल की भी पूजा की जाती है, इसलिए ऑपरेशन टर्टल किसने स्टार्ट किया? इंडिया ने स्टार्ट किया, तो आपको ऐसे याद रखना है। तो देखिए नाइनटीन्थ मीटिंग हुई थी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज COP 19, यानी कि convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora, ठीक है। तो देखिए इसी में ये बात की गई है, इंडिया ने प्रपोजल रखा है for induction of fresh water turtle Batagur कछुआ, ठीक है। तो इसी में ये जो ऑपरेशन टर्टल शील्ड है ये लॉन्च किया है इंडिया ने। कहाँ पे हुआ था देखिए ये जो नाइनटीन मीटिंग है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की, तो पनामा सिटी में, ठीक है। एम क्या है देखिए इस पूरे कॉन्फ्रेंस का, to eliminate poaching and illegal trade of fresh water turtles, ठीक है। जो फ्रेश वाटर टर्टल्स हैं उनके जो इलीगल ट्रेड होता है इसको रोकना, ठीक है। और जो टर्टल है बटागुर जिसको कछुआ बोला जाता है, इसकी जो स्पीसीज है इसको और बढ़ाना है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, ओके, कि लॉन्च किया है ऑपरेशन टर्टल शील्ड किसने? इंडिया ने, बहुत अच्छे से, ओके। अगला क्वेश्चन देखिए, who have recently been honoured with the doctor Mangalam Swaminathan national award 2022 for excellence in journalism. तो हाल ही में किसे डॉक्टर पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए मंगलम स्वामीनाथन राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो देखिए विष्णु त्रिपाठी।
मंगलम स्वामीनाथन। ओके, तो मंगलम स्वामीनाथन कौन है भाई? विष्णु जी हैं, तो विष्णु त्रिपाठी हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए विष्णु त्रिपाठी जो है दैनिक जागरण दैनिक के राष्ट्रीय संपादक हैं, तो इनको ही ये अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, recently the Indian Navy has launch the new survey ship. New survey ship launch किया है इंडियन नेवी ने, क्या नाम है इसका? इक्षक, ठीक है। तो सर्वे शिप लॉन्च किया है, तो जैसी इच्छा होगी वैसा सर्वे करेंगे, तो इच्छक इक्षक ऐसे ध्यान रखना है, ठीक है। इक्षक जो है ये थर्ड सीरीज है four vessels built under the survey vessel large, यानी कि एस वी एल प्रोजेक्ट के थ्रू ये तीसरा सीरीज है किसका? सर्वे शिप का। लॉन्च हुआ है ये 26 नवंबर 2022 में एट कतापुल्ली चेन्नई में। ओके, और इसको ज्वाइंटली बिल्ड किया गया है Indian ship builder Garden Reach ship holders and engineers and L and T के थ्रू। द फर्स्ट शिप जो है वो बिल्ड हुई थी जी आर एस आई कोलकाता में। हेल्प क्या करेगा ये? तो मॉनिटरिंग मैरीटाइम सिक्योरिटी, तो ये हेल्प करने वाला है सर्वे शिप की मैरीटाइम जो है यानी कि समुद्र की जो सिक्योरिटी है इसको ये मॉनिटर करेगा बहुत अच्छे से, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, who has recently launch Har Ghar Ganga Jal project. तो हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट जो है देखिए नीतीश कुमार जो है बिहार के सीएम, इन्होंने लॉन्च किया है। तो देखिए हर घर गंगा जल जब हो जाएगा ना तो किसी को कोई टेंशन नहीं होगी, है ना। तो हर घर गंगा जल होगा तो लोग हार नहीं मानेंगे अपनी लाइफ से, और पानी को रिलेट करके पानी के गंगा को लेके कुछ इनिशिएटिव स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप-, आपको ऐसे ही याद रखना है, हर घर गंगा जल पहुँच जाएगा तो बिहार में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि लोग वहाँ पे ज़्यादा उनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती है ना, नौकरी कम है, तो लोग हार नहीं मानेंगे, तो हार बिहार, तो नीतीश कुमार ने इसको लॉन्च किया है हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट, ठीक है। So by Bihar chief minister Nitish Kumar launch हुआ था ये 27 नवंबर को। एम क्या है इसका? तो initiative to make Ganga water available through taps in dry areas of the state, ठीक है। सो जहाँ पर ड्राई इस एरिया है स्टेट का, तो वहाँ तक पानी पहुँचाने के लिए इसको स्टार्ट किया गया है। हेल्प करेगा ये to harvest the excess water of the Ganga during the monsoon season. तो मानसून सीजन में जो अधिक पानी आ जाता है गंगा का, तो आपने देखा होगा बिहार में भी बहुत बाढ़ आ जाती है, तो इसी चीज़ को सेव करने के लिए हर घर गंगा जल प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो आपको याद रखना है। बात हो रही है देखिए बिहार की, ओके, तो बिहार ने इनॉग्रेट किया था फर्स्ट इथेनॉल प्लांट तो पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में, ओके, एंड मुख्यमंत्री वृद्धा वन पेंशन योजना भी स्टार्ट की थी किसने? बिहार गवर्नमेंट ने, तो ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has recently given away the award to the winners of Hindi Pakhwada. तो हिंदी पखवाड़ा पे किसने अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट किया है? तो देखिए ओम बिरला ने किया है, ठीक है। तो लोकसभा स्पीकर है ओम बिरला। बात हो रही है यहाँ पे हिंदी के भाषा की, तो देखिए आर्टिकल 343 जो है ये बताता है कि हिंदी हमारी ऑफिशियल लैंग्वेज होनी चाहिए। किसी भी जो यूनियन में काम हो रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो हिंदी जो है वो मेन भाषा होगी जो देवनागरी स्क्रिप्ट में होगी, ठीक है। So article 343 is the official language of the union should Hindi in Devanagari script, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखिए, which campaign has been launch by the central government against gender violence recently. तो जेंडर वायलेंस से रिलेटेड ओके, कौन सा कैंपेन लॉन्च किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू? तो देखिए क्या नाम है, नई चेतना, ठीक है। तो जो जेंडर वायलेंस होता है ना, तो इस चीज़ को कम करने के लिए नई चेतना, यानी कि अपने दिमाग में नई चेतना लेके आओ, है ना, और आवाज़ उठाओ, ठीक है। तो नई चेतना लॉन्च की है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो देखिए एम क्या है इसका, to make women and girls aware against gender violence, ठीक है। एक मंथ तक ये चलने वाला है। स्टार्ट किया है देखिए केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह ने। अदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, देखिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, ओके, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा निधि, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, national digital health mission, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना एंड इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 3.0। तो ये है सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम जो ध्यान रखना है आपको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रिसेंटली हरिमो शक्ति अभ्यास has started between India and which country. तो देखिए हाल ही में भारत और किस देश के बीच हरिमो शक्ति अभ्यास शुरू हुआ है? तो देखिए मलेशिया एंड इंडिया के बीच में, ठीक है। हरिमो, तो देखिए हरि, ओके, तो हरि के लिए ही माला जपते हैं, तो माला मलेशिया, ऐसे आपको ध्यान रखना है। ओके, कहाँ पे हुआ है? तो पुलाई कुलंग मलेशिया में एनुअल ट्रेनिंग होती है ये exercise between India and the Malaysian army. Other military exercise देखिए, तो देखिए थर्ड दस्तलिक 2022, अभी हमने इसको पीछे भी पढ़ा था, फिर से जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। इंडिया एंड उज्बेकिस्तान के बीच में कृपाण शक्ति 2022 conducted by Indian army tri Shakti corps. Naseem Al Bahar तो between navy and of India and Oman. Samanvay 2022 Indian air force की एक एक्सरसाइज है जो अभी रिसेंटली आगरा में हुई है, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। ओके, तो देखिए अब हम क्वेश्चंस पढ़ने जा रहे हैं वन लाइनर के फॉर्म में फटाफट से। तो देखिए which company has recently become the first Indian company to set up in the European work council. तो कौन सी कंपनी हाल ही में यूरोपियन कार्य परिषद की स्थापना करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है? तो देखिए विप्रो बन गई है, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। तो देखिए यूरो विप्रो, यूरो विप्रो, तो विप्रो हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following has been made the word of the year 2022 by Cambridge dictionary recently. तो कैम्ब्रिज डिक्शनरी रिसेंटली के अकॉर्डिंग कौन सा वर्ड बनाया गया है वर्ड ऑफ द ईयर? तो होमर, ठीक है। तो देखिए कैम्ब्रिज लिखा है, ठीक है। तो देखिए ब्रिज बना रहता है घर से बाहर जाने के लिए, है ना। तो ब्रिज क्या होता है? हमारे घर से बाहर जाने के लिए एक रास्ता होता है ना, ब्रिज वगैरह। तो ब्रिज होता है होम के लिए, घर के लिए, सो होमर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है which has recently become the first women sky diver of Indian army. तो पहली वुमेन कौन बनी है जो स्काई ड्राइवर है इंडियन आर्मी की? तो देखिए लेंस नायक मंजू, ठीक है। तो देखिए स्काई में ड्राइव कर रही है तो मन झूम गया, सो मंजू, ठीक है। नेक्स्ट है recently Bandaru Williams Babu has been appointed as the ambassador of India to which country. Okay, तो कौन सी कंट्री में बंडारू विलियम्स बाबू जो है इनको अपॉइंट किया गया है? तो कॉमरोस में, ठीक है, याद रखना है आपको कॉमरोस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है which has become the first Indian state to get Jio five G services in all districts recently. तो सभी डिस्ट्रिक्ट्स में प्रोवाइड करने वाला जियो का सर्विसेज कौन सा स्टेट बन गया है? तो देखिए गुजरात। तो गुजरात के जितने भी स्टेट्स हैं, ओके, वहां पे जियो की फाइव जी सर्विसेज पहुंच चुकी है, तो याद रखना है आपको गुजरात। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए, where will be the biennial air show Aero India 2023 be held recently. तो देखिए द्विवार्षिक एयर शो हो रहा है कहाँ पर? 2023 में बेंगलुरु में, ठीक है। तो याद रखना है आपको बेंगलुरु एयर शो बेंगलुरु, ओके, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है देखिए, which state government has recently announce to make the state slum free by 2023। तो 2023 का थ्री तक स्लम फ्री बना देना है, तो किसने ये एम रखा है? उड़ीसा ने। तो देखिए उड़ीसा ने रखा है ताकि जो सिटी है ना, स्टेट है, वह बिल्कुल तहस नहस ना हो जाए गंदगी की वजह से। तो तहस यानी कि तेईस, तो सफाई की दिशा में काम करेंगे, सो उड़ीसा। ओके, नेक्स्ट है देखिए, who has recently been chosen as the Collins dictionary word of the year. Collins dictionary word of the year चुना गया, देखिए परमा क्राइसिस, ठीक है। तो याद रखना है आपको कॉलिंस यानी कि कॉलिंस होता है ना, इस पे जिससे सफाई करते हैं उससे क्या भगा रहे हैं, तो देखिए उससे क्राइसिस को भगा रहे हैं, तो क्राइसिस परमा क्राइसिस, ठीक है, ऐसे आपको याद रखना है। ओके, अगला देखिए, who is hosting the eighth day prestigious Pushkar fair recently. तो प्रेस्टीजियस पुष्कर फेयर जो है किसने स्टार्ट किया है, तो देखिए राजस्थान में स्टार्ट किया गया, राजस्थान के अजमेर पुष्कर में, तो याद रखना है आपको। Okay, recently who will host the kabaddi world cup 2025। Kabaddi world cup को कौन होस्ट करने वाला है, तो देखिए ब्रिटेन होस्ट करने वाला है कबड्डी, ठीक है। तो देखिए कबड्डी में ना सांस लेना बहुत जरूरी होता है, ब्रीथ करना होता है, तो ब्रीथ ब्रिटेन। ओके, ऐसे आपको ध्यान रखना है। इंटरनेशनल गीता महोत्सव जो है ऑर्गेनाइज हुआ है रिसेंटली, देखिए कुरुक्षेत्र में, ठीक है। तो गीता महोत्सव कहाँ पर, कुरुक्षेत्र में। ओके, तो देखिए गीता, तो गीता यानी कि महाभारत, और महाभारत यानी कि कुरुक्षेत्र। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which has recently become the first listed company in the world to lose one trillion dollar, जिसने वन ट्रिलियन डॉलर को लूज कर दिया है, करेक्ट आंसर है अमेजॉन, ठीक है। तो देखिए अमेजॉन की डिलीवरी हो गई है बकवास, तो वन ट्रिलियन डॉलर इसने लूज कर दिया क्योंकि सही से काम नहीं कर रही। ओके, ऐसे ध्यान रखना है। Which state has topped in the opening new companies recently after corona. तो देखिए कोरोना के बाद किसने नई कंपनी को स्टार्ट करने के लिए, ओके, नई कंपनीज बनाने के लिए टॉप कर दिया है, ठीक है, नई कंपनी बनाने में टॉप कर दिया है, सो महाराष्ट्र हो जाएगा, ठीक है। तो नए रास्ते खोल दिए लोगों के लिए, तो महाराष्ट्र। लास्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as the chairman of the national pension system trust recently. तो नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट का किसको अपॉइंट किया गया है, तो सूरज भान। एंड आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, सूरज भान जो है इनको नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट का न्यू चेयरमैन अपॉइंट किया गया है। ओके, तो ये पॉइंट भी आपको, ये क्वेश्चन भी ध्यान रखना है, राइट। सो देखिए November में जितने भी इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन है उसे आज हमने एक वीडियो में कंप्लीट कर लिया है। वीडियो लंबी हो सकती है तो आप इसको थोड़ा थोड़ा करके देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए और स्पेशल आपके एसएससी मेंस के एग्जाम के लिए, right. Most of the questions को हमने ट्रिक से कवर किया है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो जरूर लाइक करिएगा, कमेंट करके बताइएगा। तो मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.